जय हिंद, जय भारत। हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं सब लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया हूं। हमारा नवंबर 23 और मई 24 के लिए बैच अवेलेबल हो चुका है, रिकॉर्डिंग बैच। यह है एग्जाम ओरिएंटेड बैच जिसकी डिटेल मैं आपको देने वाला हूं, जिसका डेमो आज आप देखने वाले हैं। यहां पर ये डेमो देखने के बाद आप लेक्चर खरीदने के इच्छुक होंगे, बट कई बार ऐसा होता है कि आपने किसी और प्रोफेसर का लेक्चर खरीद लिया और आपने गलती से ये लेक्चर देखा और आपको बहुत अच्छा लग रहा है ये लेक्चर, बट आप परचेज नहीं कर पा रहे। उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपना कमेंट या अपना सजेशन जरूर हमारे को दे, ताकि हमको मोटिवेशन मिल सके। ना ये जो लेक्चर है डेमो लेक्चर, इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, कौन सा मटेरियल यूज करने वाले हैं, जरा मैं आपको बता देता हूं। ये लेक्चर अभी 6999 में अवेलेबल है। नेक्स्ट वीक में इसके प्राइस बढ़ जाएंगे। 110 आवर्स का लेक्चर है। आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स ये सोच रहे हैं, सर हम फर्स्ट टाइम IDT पढ़ रहे हैं, फर्स्ट टाइम के लिए सही रहेगा क्या? मोर देन सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट, क्योंकि हर एक चीज को जीरो से शुरू किया है मैंने, जीरो से हमने पढ़ना शुरू किया है। कॉन्सेप्ट समझने के लिए डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन लिए हमने, चार्ट भी हमने यूज किए हैं यहां पर। आपको ये लेक्चर देख करके पढ़ने में बहुत मजा आने वाला है, आप एंजॉय करने वाले हैं, आपको बिल्कुल भी बोरियत महसूस नहीं होगी इस लेक्चर में। आप डेमो देखेंगे तो आपको खुद को पता लग जाएगा ये चीज। नाउ 110 आवर्स के लेक्चर है जिसमें हम मटेरियल भी आपको अवेलेबल करवाएंगे, बट मटेरियल में कौन कौन सी बुक अवेलेबल होगी वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। C A C S E lectures dot com हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे जाकर के आप मटेरियल या वीडियो लेक्चर ऑर्डर कर सकते हैं। Eight four five nine two five six seven five six ये कॉन्टैक्ट नंबर है। अभी वेबसाइट अंडर मेंटेनेंस है, तब तक अगर आपको वीडियो खरीदना हो तो आप इस नंबर पर कॉन्टेक्ट करके डिटेल ले सकते हैं यहाँ से। ओके ना, ये एक और नंबर भी आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। अब आते हैं सबसे पहली चीज, हम यहाँ पे IDT सार बुक, ये कमर्शियल पब्लिकेशन की बुक है, इसको यूज करेंगे। ये बुक जो है आपके आईसीआई के मॉड्यूल का रेप्लिका है एक तरह से, बट किस तरह का रेप्लिका मैं बता देता हूं। आईसीआई के मॉड्यूल में जो चीज एक पेज में लिखी हुई है, इसमें पांच लाइन में लिखी हुई है, क्योंकि एग्जाम में आपको वही पांच लाइन लिखनी होती है, ना कि पूरा एक पेज लिखना होता है, क्योंकि नहीं तो पेपर कंप्लीट ही नहीं होगा। तो ये जो है IDT सार आपके आईसीआई के मॉड्यूल का सार है, सार निचोड़ है जो आपको एग्जाम में लिखना है। ये 420 पेज के अप्रोक्स 420 430 पेज की बुक है, मोर देन सफिशिएंट है, आपके सारे कॉन्सेप्ट कवर कर लिए हमने इसके अंदर। ये वाली बुक हम यूज करेंगे पढ़ने के लिए। ये बुक जब वीडियो लेक्चर आप परचेज करेंगे उस टाइम पर आपको अवेलेबल करवाई जाएगी ये। ओके नाउ ये पूरी पूरी अपडेटेड है आपके अप्रैल 2000 थर्टीएथ अप्रैल 2023 तक के अमेंडमेंट आते हैं, सारे अमेंडमेंट इसमें कवर है। इसके अलावा पास्ट एग्जाम्स आरटीपी एमटीपी के क्वेश्चंस हम सोल्व करेंगे, पास्ट एग्जाम्स के क्वेश्चन, आरटीपी के क्वेश्चंस, एमटीपी के क्वेश्चंस और एडिशनल कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। और आईसीएआई का पूरा मटेरियल वो सब इस बुक में, इनडायरेक्ट टैक्स लॉ जो क्रैकर है हमारा टैक्समैन में आता है, इस क्रैकर में सब कुछ कवर है इसमें, वो हम यहां से डिस्कस करेंगे। ये बुक अभी मार्केट में आई नहीं है, ये कवर पुराना वाला कवर है, ये बुक मार्केट में आने वाली है बहुत ही जल्द, तो ये बुक हम यूज करेंगे। दोनों बुक्स आपको वीडियो लेक्चर के साथ प्रोवाइड की जाएगी। अब बारी आती है इनके अलावा सर और क्या है, IDT एमसीक्यू बुक। ये IDT की एमसीक्यू बुक आपको परचेज करनी होगी, ये वीडियो लेक्चर के साथ में नहीं आएगी। इसमें आपके आईसीएआई के MCQs, additional MCQs, tricky MCQs, case study based MCQs, सारे एमसीक्यूज कवर हैं, वो भी अमेंडमेंट के साथ में। अब इसके बाद में एक और हम जो लेकर के आ रहे हैं आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज। टेस्ट सीरीज जो रहेगी, जो भी ये वीडियो लेक्चर परचेज करेंगे उनको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी। वो टेस्ट सीरीज जो है फ्री है और वो चैप्टर वाइज है। वो कैसे होगा मैं बताता हूं आपको। वीडियो लेक्चर जैसे जैसे अवेलेबल करवाए जाएंगे, गूगल ड्राइव का लिंक जैसे जैसे दिया जाएगा, उसी फोल्डर के अंदर एक टेस्ट का फोल्डर होगा और वहां पर जैसे जैसे आपके चैप्टर कंप्लीट होंगे उसमें टेस्ट पेपर रहेंगे, वो पेपर आपको घर पे बैठ करके सॉल्व करने हैं। तो आप अपने टेस्ट की प्रैक्टिस भी साथ के साथ करते जाएंगे वहां पर। ओके, उसके अलावा एक वर्कबुक है, वर्कबुक आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। ये वर्कबुक जो आपको परचेज करना होगा बेटा, वर्कबुक वर्कबुक क्या होती है, इसमें कुछ क्वेश्चंस होंगे और नीचे जगह छोड़ी हुई रहेगी। जैसे मान लीजिए कि एक क्वेश्चन है, उसके नीचे दस लाइन छोड़ी है, वो क्यों छोड़ी है, उस क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना है और वो दस लाइन में ही लिखना है आपको। उससे ज्यादा लिखा या कम लिखा तो मार्क्स कट जाएंगे, ज्यादा लिखा तो आपका टाइम जो है उस टाइम पर पेपर कंप्लीट नहीं होगा, कम लिखा तो मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। तो उन्हीं लाइन के अंदर आपको अपना आंसर कंप्लीट करना है। वैसे एक वर्कबुक भी है, वो वर्कबुक जो आपको प्रैक्टिस करने के काम में आएगी, ताकि एग्जाम के अंदर जो हमारा पेपर कंप्लीट नहीं होता है या लिखने की प्रैक्टिस नहीं होती, उसके लिए ये वर्कबुक बनाई गई है। अब आप इस डेमो लेक्चर को एंजॉय कीजिए। इस डेमो लेक्चर का जो ये वाला पार्ट है, इसमें हमने फर्स्ट पार्ट जो है और सेकंड पार्ट दोनों को मिलाकर के मर्ज किया है। और इस इस पार्ट के अंदर आप सिर्फ थ्योरी पढ़ेंगे। रीजन क्या है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो है वो हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। इस पार्ट में प्रैक्टिकल क्वेश्चंस नहीं होंगे क्योंकि अभी हमको जीएसटी क्या है क्या नहीं है वो सब चीजें यहाँ पे समझनी है, कुछ डेफिनेशन है वो समझना है। ओके, तो एंजॉय कीजिए आप हमारे इस डेमो के पार्ट को। मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। जय हिंद जय भारत। हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी यहाँ पे बहुत बढ़िया हूं ना। हमारा चैप्टर नंबर टू इंट्रोडक्शन हमने जीएसटी का ऑलरेडी कवर किया है। आज हम चैप्टर नंबर टू पढ़ना शुरू करेंगे। इस चैप्टर नंबर टू है हमारा सप्लाई अंडर जीएसटी। इसको कैसे पढ़ना, क्या पढ़ना, इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं उसका एक ओवरव्यू मैं आपको देता हूं। सबसे पहले ये अपनी सार बुक है, IDT सार। पढ़ने के लिए हम इसी बुक को यूज करेंगे ताकि एग्जाम के अंदर ये वाली जो बुक है आप एक दिन में पूरी रिवाइज कर सकते हैं, पूरी रिवाइज कर सकते हैं। ये बुक आपके अप्रोक्स 420 पेजेस की है, बराबर है। और आपका आईसीआई का मॉड्यूल जो है वो अप्रोक्स 1400 से 1500 पेजेस का है। ये उसी को जितना एग्जाम में लिखा जाता है उस हिसाब से बनाया गया है। जैसे कि आपने देखा होगा मॉड्यूल का पूरा एक पेज, पूरा एक पेज, बराबर है, वो आप पढ़ते तो पूरा एक पेज एग्जाम में नहीं लिखा जाता है। उस पूरे एक पेज में से काम की लाइन होती है कितनी, 5 से 6 लाइन जो एग्जाम में लिखी जाती है वही मैंने इस पर उतारी है, जिससे आपका मॉड्यूल भी पूरा कवर हो गया एक तरह से, और जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो इसमें कवर है कि आपको एग्जाम में लिखना कितना है। इससे ज्यादा शॉर्ट करने की कोशिश मत करना, एग्जाम में मार्क्स शॉर्ट हो जाएंगे आपके। तो जितना लिखना उतना तो हमको लिखना ही है और पढ़ना भी है। ओके, तो पढ़ने के लिए हम ये वाली बुक काम में लेंगे जो सार बुक है हमारी। इसके अलावा ये एग्जाम क्रैकर है। एग्जाम क्रैकर जो इसमें आपके पास्ट एग्जाम्स के क्वेश्चंस, पास्ट आरटीपीज के क्वेश्चंस, पास्ट जो आपके मॉक टेस्ट पेपर है उनके क्वेश्चंस, वो सारे क्वेश्चंस और कुछ एडिशनल क्वेश्चंस है वो हम यहाँ पे कवर करेंगे। इसमें आपके आईसीएआई के मॉड्यूल के क्वेश्चन भी कवर है। ओके ना, पढ़ने के लिए हम जो लेंगे वो पीपीटी के हेल्प लेंगे किसी भी चीज को समझने के लिए, बराबर है, ताकि डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन होती है तो चीजें जल्दी दिमाग में बैठ जाती है। ओके ना, तो अभी हम शुरू करते हैं chapter number 2, supply under GST. आओ इधर बेटा, सबसे पहली चीज है चैप्टर 2। ये चैप्टर बनाया क्यों गया, इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, ऐसी क्या चीजें जो हमारे यहाँ पे इसमें कवर होगी। सबसे पहली चीज, जब जीएसटी इंट्रोड्यूस कर दिया गया था तो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आया था कि जीएसटी किस पे चार्ज करें। जीएसटी सेल पे चार्ज करनी होगी, क्योंकि देखो पहले जीएसटी से पहले सेल पे वैल्यू एडेड टैक्स लगता था, बराबर है। तो जरा एक बार एक नजर मारें तो before GST, after GST. Before GST sale पे क्या लगता था? Value added tax. मैन्युफैक्चरिंग पे क्या लगता था बेटा? Excise duty. सर्विस पे क्या लगता था? Service tax. अब आफ्टर जीएसटी इन सब पे जीएसटी ही लगेगा, जीएसटी लगेगा, इन सब पे जीएसटी लगेगा। ओके नाउ अब क्वेश्चन ये है कि भाई इन सब की जगह पे जीएसटी को इंट्रोड्यूस कर दिया गया, इन सब की जगह पे जीएसटी आने वाला है, तो जीएसटी को अगर बोला जाए लगेगा किस पे, तो क्या उसकी डेफिनेशन ये करनी पड़ेगी कि जीएसटी जो है वो सेल पे लगेगा, जीएसटी सर्विस पे भी लगेगा, जीएसटी जो है मैन्युफैक्चरिंग पे भी लगेगा, ऐसा कुछ डेफिनेशन बनाना पड़ेगा। गवर्नमेंट कंफ्यूज थी कि डेफिनेशन कैसे फ्रेम करेगी, जीएसटी जो टैक्स है वो किस पर इंपोज होगा।
तो गवर्नमेंट ने सोचा कि एक ऐसा वर्ड निकाले जिसको हम ये डिफाइन कर सकें कि जीएसटी इस वर्ड जो है, जो ये डेफिनेशन है, जो ये प्रॉपर वर्ड हमने लिखा है, इसमें जो भी चीजें कवर होगी उस पर जीएसटी लगेगा। वो वर्ड मैन्युफैक्चरिंग रखें या सेल्स रखें या सर्विस रखें, क्या रखें, या तीनों का कॉम्बिनेशन रखें, बहुत बड़ा कंफ्यूजन था। तब जाकर के जब फर्स्ट ड्राफ्ट बन रहा था तब उन्होंने डिसाइड किया कि जीएसटी जो है हम चार्ज करेंगे सप्लाई पर। किस पे चार्ज करेंगे? सप्लाई पर, सप्लाई पे चार्ज करेंगे। अब क्वेश्चन है कि सप्लाई क्या होती है, सप्लाई बोला किसको गया है। तो ये जो पूरा चैप्टर है, इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, किन किन को सप्लाई माना गया है, किन को सप्लाई नहीं माना गया है, बराबर है, और सप्लाई का नेचर क्या होता है, उन्हीं सब चीजों की डिटेल डिस्कशन हम यहाँ पर करने वाले हैं इस चैप्टर में। ओके, कि भाई जो सप्लाई जिस पे जीएसटी लगने वाला वो होता क्या है। आओ जरा इधर बेटा, तो यहाँ पे देखना जीएसटी इज ए टैक्स, एक टैक्स है। अब क्वेश्चन है कौन सा टैक्स है? इनडायरेक्ट टैक्स है। अब फिर क्वेश्चन आता है ये इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, इनमें डिफरेंस क्या है। तो जरा एक एग्जांपल से समझते हैं यहाँ पर। इधर देखना बेटा, ये है मिस्टर बी, बराबर है, इनका अच्छा खासा बिजनेस है, बहुत बढ़िया बिजनेस चल रहा है। ये लैपटॉप क्या है, खरीदते और बेचते हैं, खरीदते और बेचते हैं, बराबर है। इन्होंने मान लेते हैं फाइनेंशियल ईयर, इनका फाइनेंशियल ईयर एक हम लेते हैं, इन्होंने फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में अच्छी खासी इनकम कमाई है। 22-23 में अच्छी खासी इनकम कमाई है इन्होंने। और इनकी इनकम, इनकी इनकम देखो, इन्होंने परचेज किया मान लेते हैं 10 लाख के, सेल किया 30 लाख का, 20 लाख इनका मान लो प्रॉफिट है। 20 लाख का प्रॉफिट किन्होंने कमाया? इन भाई साहब ने। अब गवर्नमेंट को टैक्स देना है, कौन पे करेगा? ये भाई साहब खुद पे करेंगे। ये डायरेक्टली इस पे इंपोज होगा, जिसने पैसा कमाया ना डायरेक्टली उस पे इंपोज करो। गवर्नमेंट इनको बोलेगी भाई टैक्स, तब ये, ये 20 लाख पे जो भी इनकम टैक्स बनेगा वो इनकम टैक्स पे करेंगे। इस 20 लाख पे ये क्या पे करेंगे? इनकम टैक्स पे करेंगे, जो डायरेक्टली इन पर इंपोज होता है, इसलिए इनकम टैक्स को बोलते हैं डायरेक्ट टैक्स। तो डायरेक्ट टैक्स एक ऐसा टैक्स होता है जो उस पर्सन पे डायरेक्टली इंपोज होता है, जिसको बेयर करना है डायरेक्टली। अब इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है? ये जो लैपटॉप इन्होंने परचेज किए हैं, खरीदे तो मुझसे ही है, खरीदे मुझसे ही है, ये मैं हूं, ये जो है ना, ये मान लो ये मैं हूं, मैंने इनको लैपटॉप बेचे दस लाख, दस लाख रुपए का लैपटॉप बेचा, भाई इन्होंने परचेज किए 10 लाख के, तो किसी ने तो बेचे होंगे, मैंने इनको ये 10 लाख के लैपटॉप सेल किए। तो इधर देखना, टेन लैक्स के मैंने इनको सेल किए, मैं इनसे जीएसटी चार्ज करता हूँ 1.8 लैक्स, 18% की रेट मान लो, 1.8 लैक्स चार्ज किया। ये जीएसटी इनकी पॉकेट से गया है, इनकी पॉकेट से मैंने लिया है और मैं लेकर के गवर्नमेंट को पे करता हूं। इन्होंने मुझे बोला महेश गौड़ मुझे आपसे लैपटॉप खरीदने, कितने के लैपटॉप पड़ जाएंगे? मैंने कहा जी कोई ज्यादा नहीं है, 11.8 लैक्स में आपको मैं लैपटॉप दे दूंगा जिसमें 1.8 लैक्स जीएसटी होगा। जीएसटी गया इनकी पॉकेट से, बराबर है, और जाएगा किसके पास? गवर्नमेंट के पास। इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली इन पे इंपोज हुआ, इनडायरेक्टली, इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। यहाँ इनकी पॉकेट से इन्होंने गवर्नमेंट को पे नहीं किया, पे इन्होंने किया है, गवर्नमेंट को महेश गौड़ ने पे किया है, तो ये पर्सन गवर्नमेंट को पे करता है, तो इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। अब इनडायरेक्ट टैक्स डायरेक्ट टैक्स में डिफरेंस क्या होता है वो ध्यान से सुनना। डायरेक्ट टैक्स हमेशा कोई भी इवेंट होता है उस टाइम पे या उसके बाद इंपोज होता है, बराबर है, उसके बाद इंपोज होता है, लाइबिलिटी वगैरह रेज हो जाती है। ओके, इनडायरेक्ट टैक्स जो होते हैं ना वो इवेंट होता है उस टाइम पे या उसके पहले इंपोज होते हैं। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल, इनकम आप पूरे साल कमा लो, पूरे साल इनकम कमा लो, बराबर है। इस भाई साहब ने 22 23 में पूरे साल इनकम कमा ली, मतलब जो इवेंट था वो तो हो चुका है, इवेंट जो है वो इवेंट तो हो चुका है, उसके बाद साल एंड हो गया, उसके बाद 3 महीने या 6 महीने के अंदर अंदर ये अपना टैक्स भरते हैं, बराबर। मतलब इनकम जब कमा रहे तब इनके ऊपर लाइबिलिटी नहीं होती है, इनकी लाइबिलिटी कब आती है? अगले साल, बराबर है। आराम से 3 महीना 6 महीने के अंदर ये पे करो, पूरे साल पैसा कमाया। अब आप बोलो सर एडवांस टैक्स भी तो होता है, बेटा वो एडवांस टैक्स भी आप क्वार्टरली हाफ ईयरली जब भी पे करते हो तो उस क्वार्टर में जो पैसा कमाया है उसके ऊपर पे करते हो आप, एक तरह से उसके ऊपर एक एस्टिमेटेड टैक्स कैलकुलेट करके उस हिसाब से आप पे करते हो, तो वो तो कमा चुके हो आप। ओके ओके ओके। अब इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है इधर देखना, जब मैं इनको प्रोडक्ट बेच रहा हूं, बेच रहा हूं, मैं उसी वक्त इनसे ले लूंगा, उसी वक्त इनसे ले लूंगा, बाद में नहीं लूंगा कि आप लेकर के जाओ बाद में हम हिसाब करते रहेंगे, नहीं, इवेंट के टाइम पे ही ले लूंगा मैं। कस्टम टैक्स, जब गुड्स इंपोर्ट करते हो आप, इंपोर्ट करते हो तो कस्टम डिपार्टमेंट आपको उसी वक्त बोलता है टैक्स भर, अभी का भी कस्टम ड्यूटी पे कर, अभी का भी ड्यूटी पे कर, आपको ड्यूटी पे करनी पड़ती है वहां पे, बराबर है, आपको ड्यूटी पे करनी पड़ती है वहां पर। समझ में आया? जब तक ड्यूटी पे नहीं करोगे तब तक आप वो गुड्स रिमूव नहीं कर सकते, समझा? तो उसी वक्त आपको देना पड़ता है। तो जिसकी पॉकेट से अल्टीमेट जिसकी पॉकेट से टैक्स निकलता है ना, तो हम बोल सकते हैं कि इनडायरेक्ट टैक्स में एक तो ड्यूटी होती है, ड्यूटी हमेशा इवेंट के टाइम या इवेंट से पहले ही लगती है, बराबर है। टैक्स जो होता है इवेंट के टाइम या इवेंट के बाद में लगता है। बट इनडायरेक्ट टैक्स जो होता है जिसकी पॉकेट से जाता है उसके साथ जब वो इवेंट होता है उसी वक्त चार्ज कर लिया जाता है। और डायरेक्ट टैक्स जब गवर्नमेंट लेती है तो आपका इवेंट होने दो, उसके बाद में आराम से वो लोग पे करते हैं। अब ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से किसी काम का नहीं, खाली एक डिफरेंस था जो मैंने आपको यहाँ पर बताया है। अब आ जाओ वापस अपन अपने जीएसटी टैक्स, कौन सा टैक्स? इनडायरेक्ट टैक्स। किस पे इंपोज्ड होगा? इंपोज्ड on supply, किसका supply? Of goods oblique services oblique both. GST एक ऐसा टैक्स है जो इंपोज्ड होगा इस पर सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ, बराबर है। इसका मतलब गुड्स की जब सप्लाई होगी तब इंपोज होगा, या सर्विस की सप्लाई होगी तब इंपोज होगा, या दोनों की एक साथ सप्लाई हो रही तब इंपोज होगा। सर ऐसा कैसे पॉसिबल है? बोथ वर्ड कैसे यूज कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकते बेटा, क्यों नहीं कर सकते? आप मेरे पास में आए, बोले मुझे लैपटॉप खरीदना है, आप गुड्स ले रहे हो। आप मेरे पास में आए, बोले कि सर आप हमको पढ़ा दोगे, मैं आपको सर्विस दे रहा हूं, तो सर्विस पे टैक्स लगेगा जीएसटी। लेकिन कई बार दोनों भी होती है। कैसे? रेस्टोरेंट में जाते हो, खाना ऑर्डर करते हो, तो खाना भी मिल रहा है वो गुड्स, साथ में वो सर्व भी कर रहे हैं सर्विस, दोनों का कॉम्बिनेशन। तो इसके लिए बहुत बड़ी यहाँ पे यूज किया है। अब ये जो है हम जो पढ़ रहे हैं इसमें कई चीजें निकल करके सामने आएगी जिनका ऑपरेशन हमारे को करना जरूरी है, और यहीं से आपका टॉपिक शुरू होता है। अब यहां से आपका चैप्टर शुरू होता है। सबसे पहला क्वेश्चन, सप्लाई का मतलब क्या होता है? दूसरा क्वेश्चन, गुड्स किसको बोला गया जीएसटी में? तीसरा क्वेश्चन, सर्विस किसको बोला गया जीएसटी में? ये तीनों चीजों का ऑपरेशन करना पड़ेगा और इन तीनों का जब ऑपरेशन करेंगे तो इनकी डेफिनेशंस को डिटेल में समझना होगा। सबसे पहले हम आते हैं सप्लाई की डेफिनेशन। सप्लाई क्या होता है, किसको बोला जाता है सप्लाई? जब सप्लाई की डेफिनेशन को बनाने का बात आई थी कि भाई सप्लाई किसको बोले, बराबर है, उस केस में पहले इन्होंने सेक्शन सेवन वन ए इसको इंट्रोड्यूस किया। सेवन वन ए बनाया, तो जब सेवन वन ए बन गया तो उनको रियलाइज हुआ यार इसमें कुछ कमियां हैं। उस कमियों को दूर करने के लिए उन्होंने एक सेवन वन बी और सेवन वन सी दो सेक्शन और बनाए, बराबर है। तीनों बनने के बाद में मतलब सेवन वन ए बन गया, फिर सेवन वन बी बन गया, उसके बाद सेवन वन सी भी बन गया सेक्शन। ये तीनों सेक्शन सप्लाई को डिफाइन करते हैं। तब इनको गवर्नमेंट को रियलाइज हुआ अरे इसमें तो और भी छोटी मोटी कमियां रह गई। तब उस कमी को दूर करने के लिए इन्होंने एक सेवन वन डबल ए भी बनाया। तो यूं करके चार सेक्शन आपके बने हैं सप्लाई के। हम सबसे पहले सेवन वन ए में आते हैं। सेवन वन ए क्या बोलता है, इधर आओ। सेवन वन ए बोलता है कोई भी कोई भी एक्टिविटी सप्लाई कब मानी जाएगी, जब आपको देखना है कि वो क्या तीन कंडीशन पूरी कर रही है क्या। कितनी कंडीशन? तीन कंडीशन। जो भी एक्टिविटी तीन कंडीशन पूरी करेगा वो सप्लाई मान लिया जाएगा सेवन वन ए के अकॉर्डिंग। सर वो तीन कंडीशन क्या है, इधर समझो।
सबसे पहले आपको क्वेश्चन में जो भी एक्टिविटी दी गई है आप देखो वो एक्टिविटी बेस्ट एलडीआर में कवर हो रही है क्या, best LDR ETC etcetera. Sir best LDR क्या होता है? बी का मतलब है बार्टर, बी का मतलब क्या है? बार्टर। ई का मतलब एक्सचेंज, एस का मतलब सेल। अब वर्ड सेल यूज किया एक्ट में, बट हमारे को यहां पे समझने के लिए क्या याद रखना, सेल ऑब्लिक सर्विसेज। एक्ट में सेल वर्ड यूज किया है, बट बाद में उन्होंने बोला यहाँ पे सेल को सर्विस समझ करके भी पढ़ा जाए। ओके, तो सेल ऑब्लिक सर्विसेज। टी का transfer of business assets, transfer, L का लीज और एल का लाइसेंस, डी का डिस्पोजल ऑफ बिजनेस असेट्स और आर का रेंट वगैरह। तो वापस आ जाऊं, बी बोले तो barter, exchange, sale oblique services, transfer, lease, licence, disposal of business assets, rent etcetera. इनको कवर किया गया बेस्ट एलडीआर। ओके, समझ में आया? मतलब कोई एक्टिविटी बेस्ट एलडीआर का पार्ट है क्या? अब ये क्या होती है इनको हम डिटेल में अभी समझेंगे। ओके, इनको हम अभी डिटेल में समझेंगे। अब बेस्ट एलडीआर का पार्ट होती है क्या, उसके बाद सेकंड कंडीशन आप क्या देखोगे कि फोर कंसिडरेशन है क्या। फोर कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है बेटा कि भाई ये एक्टिविटी जो आप कर रहे हो उसके बदले आपको कंसिडरेशन मिल रहा है क्या? कंसिडरेशन। अब कंसिडरेशन का मतलब ये नहीं कि हर बार पैसा मिले, हर बार पैसा मिले ये जरूरी नहीं है, मनी मिले ये जरूरी नहीं है, काइंड में भी हो सकता है कंसिडरेशन। कंसिडरेशन मतलब एनीथिंग इन रिटर्न, बदले में कुछ भी मिलाओ। इसका भी हम डिटेल ऑपरेशन आगे करेंगे। तीसरी कंडीशन, जो आदमी ये एक्टिविटी कर रहा है, जो सप्लायर है, जो सेल कर रहा है गुड्स को, जो सर्विस दे रहा है, उसकी वो बिजनेस एक्टिविटी है क्या, मतलब इन कोर्स और furtherance of business, in course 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 और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। ये तीन कंडीशन पूरी होनी चाहिए। अगर ये तीनों कंडीशन पूरी है तो ही सप्लाई माना जाएगा, तो ही जीएसटी इंपोज होगा, अदरवाइज नहीं होगा। ओके, तो जीएसटी इंपोज होगा नहीं होगा वो तो हम आगे देखेंगे, कई चैप्टर्स हम आगे पढ़ने वाले उनमें। हाल फिलहाल के लिए जो मैंने पढ़ाया वो सिर्फ इस चीज के लिए कि सप्लाई क्या होता है, क्योंकि सप्लाई पे ही टैक्स लगता है। जब तक कोई एक्टिविटी सप्लाई की डेफिनेशन में ही कवर नहीं होगी तब तक उस पर टैक्स इंपोज हो ही नहीं सकता है। तो कोई भी एक्टिविटी तीनों कंडीशन पूरी करनी जरूरी है। बेस्ट एलडीआर में से कहीं पे भी कवर हुई हो।
और कंसिडरेशन बदले में पैसा मिला हो, और जिस आदमी ने वो सप्लाई की है उसका वो बिजनेस होना चाहिए। In course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, बिजनेस का मतलब बिजनेस से जुड़ी हुई कोई भी एक्टिविटी, सिर्फ बिजनेस होना जरूरी नहीं है। जैसे एग्जांपल के लिए मेरा काम क्या है, मेरा बिजनेस क्या है, पढ़ाना। अब मैं आपको पढ़ा रहा हूं, बराबर है, और आपसे मैं फीस ले रहा हूं, तो इधर देखना मैं सर्विस दे रहा हूं, यहां पे कवर हो गया, आप मुझे पैसा दे रहे हो, फीस, कंसिडरेशन, और मेरा काम है पढ़ाना, तो तीनों कंडीशन पूरी, मैं आपसे जो फीस लूंगा उस पर जीएसटी चार्ज होगा। लेकिन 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 इधर देखना, आप आए मेरे पास में, आपने बोला सर ये आपका डिजिटल बोर्ड तो बड़ा प्यारा है, हमें दे दो। अब ये मेरी बिजनेस असेट्स है, ये मेरी बिजनेस असेट्स है। मैंने कहा ठीक है 2 लाख रुपया दे दो, मैं दे देता हूं। अब मेरा काम डिजिटल बोर्ड बेचना नहीं है, बेचना नहीं है। अब इधर देखना, आपने मुझे 2 लाख रुपया दिया, मैंने आपको डिजिटल बोर्ड सेल किया, क्या कर दिया, सेल कर दिया। तो यहां पर आप देखेंगे सेल में कवर हो गया, सेल में कवर हो गया। अब उसके बाद उसके बाद आपने 2 लाख रुपया दिया, कंसिडरेशन में भी कवर हो गया। सर ये इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं है, तो ये 2 लाख पे जीएसटी नहीं लगेगा। लगेगा, बिल्कुल लगेगा। क्यों सर? इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस थोड़ी है। इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस का मतलब क्या होता है कि वो आपकी बिजनेस एक्टिविटी होनी चाहिए, और आपकी बिजनेस एक्टिविटी तो IDT पढ़ाना है, आपकी बिजनेस एक्टिविटी डिजिटल बोर्ड बेचना नहीं है, तो फिर कैसे? मैंने अभी आपको क्या बोला, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस का मतलब क्या होता है? कोई भी बिजनेस से जुड़ी हुई एक्टिविटी होना चाहिए। ये बोर्ड तो मेरे बिजनेस का है, मेरे बिजनेस असेट्स है, अगर इसको भी मैं बेचता हूं ये भी मेरा बिजनेस मान लिया जाएगा। तो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, जब तक हम बिजनेस की डेफिनेशन नहीं पढ़ते हैं आपको यही ध्यान में रखना है, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस का मतलब क्या होता है, बिजनेस से जुड़ी हुई कोई भी एक्टिविटी, बराबर, चाहे वो काम मैं करता हूं और नहीं भी करता हूं बट वो मेरे बिजनेस से जुड़ा हुआ है, तब भी इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस मान लिया जाता है। ओके, इतना याद रखना, तीनों कंडीशन पूरी होनी चाहिए। तो अब एक काम करते हैं, इस डेफिनेशन का हम करते हैं पोस्टमार्टम। ओके, पोस्टमार्टम जिसमें ये सब चीजें पहले लेंगे हम, ये बार्टर क्या होता है, एक्सचेंज क्या होता है, वो सब, फिर कंसिडरेशन, फिर इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, इनको समझने की कोशिश करते हैं। ओके, आ जाओ ना।
सप्लाई के definition, section seven one A, seven one double A, seven one B, seven one C. सबसे पहले सेक्शन सेवन वन ए हम समझ रहे हैं। सेवन वन ए में हमने क्या देखा, तीन कंडीशन पूरी होनी चाहिए। तो जरा आ जाओ, सार में से पहले एक बार वो डेफिनेशन पढ़ा देता हूँ, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ऑपरेशन करते हैं। ये रहा सेक्शन सेवन वन, सार बुक हमारी, supply as per GST law, section seven one of CGST act. Supply क्या होता है, सेवन वन ए क्या बोलता है, सप्लाई हमने किसको माना है, all the forms of supply of goods और सर्विसेज। गुड्स और सर्विस की कोई भी फॉर्म हो इसकी सप्लाई होनी चाहिए, और both such as sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease और डिस्पोजल मेड और अग्रीड टू बी मेड। मतलब आपने ये सेल कर दिया, सेल करने को राजी हो गए, सर्विस दे दिया, सर्विस करने को राजी हो गए, बराबर, agree to be made for a consideration by a person in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। कंसिडरेशन के बदले, और वो आपका बिजनेस एक्टिविटी का पार्ट है। तो ये जो सेवन वन है इसी का हम ऑपरेशन अब करने जा रहे हैं। आओ इधर, एग्जाम्पल के लिए ये है मिस्टर ए, बराबर है, कौन है, मिस्टर ए। इन्होंने इनको एक प्रोडक्ट बेचा, मान लेते हैं लैपटॉप बेचा, जो हमारा एग्जाम्पल पहले भी हमने लिया था यहाँ पर, कितने का, एक लाख रुपए का। ये भाई साहब उसके बदले कंसिडरेशन देते हैं रुपीज वन लाख। क्वेश्चन है कि ये एक्टिविटी सप्लाई है या नहीं है। तो सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि इन भाई साहब का बिजनेस लैपटॉप बेचने का है या ये लैपटॉप इनके किसी बिजनेस एक्टिविटी से जुड़ा हुआ है, बराबर है, है तो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस माना जाएगा। तो मान लेते हैं इन भाई साहब की एक लैपटॉप की शॉप है, लैपटॉप की शॉप है, हम ये मानते हैं। ये भाई साहब का कोई बिजनेस नहीं है, ये एक स्कूल का स्टूडेंट है, स्टूडेंट है, पढ़ाई करता है, खाली पढ़ाई के लिए इसको लैपटॉप चाहिए, इसको IDT के लेक्चर देखने हैं, इसको लैपटॉप चाहिए, तो लैपटॉप चाहिए तो लैपटॉप खरीदने के लिए इन भाई साहब के पास पहुंचा और इनको बोला कि भाई मुझे लैपटॉप दे दे। इसने बोला एक लाख रुपया लगेगा। इन्होंने लैपटॉप दिया, इन्होंने एक लाख रुपया दिया। क्वेश्चन है कि क्या ये सप्लाई है, सप्लाई के डेफिनेशन में कवर होगा? यस होगा। क्यों? हमारी तीन कंडीशन क्या, बेस्ट एलडीआर, उनमें कहीं पे भी कवर हो, तो ये सेल में कवर हो गया, लैपटॉप दे रहा है, सेल, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या, बदले में इसको कंसिडरेशन मिलता हो, तो ये जो भाई साहब है इनको कंसिडरेशन मिल रहा है, ये कंसिडरेशन दे रहा है, कितना कंसिडरेशन, वन लाख। दूसरी कंडीशन भी पूरी। तीसरा है इनका बिजनेस होना चाहिए, सप्लायर का वो बिजनेस होना चाहिए, तो ये कंडीशन भी पूरी हो रही है, सप्लायर का ये बिजनेस है, ओके। तो third condition in course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, तीनों की तीनों पूरी हुई है तो इसका मतलब इसको सप्लाई माना जाएगा, ये सप्लाई में कवर होगा। ये जब बेचेंगे इस प्रोडक्ट को तो जीएसटी चार्ज करेंगे। अब हम यहां पर देखेंगे, अब हम यहां पर देखेंगे कि बेस्ट एलडीआर का मतलब क्या होता है, बार्टर किसको बोला और एक्सचेंज किसको बोला। बार्टर और एक्सचेंज में भी कई और स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको लगता है बार्टर और एक्सचेंज तो एक ही बात होती है सर, इसमें अलग अलग कहां से आ गया। लेट्स सी ना। अब आते हैं बार्टर क्या है, एक्सचेंज क्या है, उनको समझते हैं। इधर आ जाओ। सबसे पहले ऑपरेशन करते हैं बार्टर। इन्होंने बोला भाई पहली कंडीशन में बेस्ट एलडीआर होना चाहिए, जिसमें सबसे पहले बी का मतलब है बार्टर। बार्टर क्या होता है, बार्टर को समझने के लिए इधर देखना। ये एक भाई साहब की शॉप है, लैपटॉप शॉप, बराबर है। मान लेता हूं ये मैं हूं जी, मेरी एक लैपटॉप शॉप है, राइट। ये आप हो, आपकी है मोबाइल शॉप, ओके। तो आपका नाम मैं रख देता हूं मिस्टर ए। आपकी मोबाइल शॉप है, बराबर है, और ये लैपटॉप शॉप मेरी है। अब हुआ क्या, आपने मुझे एक मोबाइल दिया, मैंने आपसे एक मोबाइल खरीदा, एक लाख डेढ़ लाख जो भी कीमत का हो। आपने मुझे बोला कि सर पैसा, मैंने कहा मेरे पास पैसा नहीं है, तो आपने क्या बोला, सर पैसा मत दो, आप लैपटॉप दे दो बदले में, हमको लैपटॉप की जरूरत है। आपको लैपटॉप की जरूरत थी, मैंने लैपटॉप दे दिया आपको। मुझे मोबाइल की जरूरत थी, आपने मोबाइल दे दिया मुझे। मैंने यहां से ये लैपटॉप आपको दे दिया, या मिस्टर ए को। अब इधर देखना, इसको बोलते हैं बार्टर। ये क्या हो गया, बार्टर। अब ये सप्लाई माना जाएगा या नहीं माना जाएगा, जरा वो देखते हैं। जब कभी भी दो बिजनेसमैन आपस में इन्वॉल्व होते हैं तो सप्लाई दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखने का, दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखने का। सबसे पहले हम एमजी महेश गौड़ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि महेश गौड़ ने जो ये लैपटॉप दिया ये सप्लाई के डेफिनेशन में कवर हो रहा है या नहीं हो रहा है। सर वो कैसे देखेंगे, कैसे पता लगेगा हमारे को, इधर देखो। पहला, महेश गौड़ का केस किस में कवर हो रहा है, बेस्ट एलडीआर में कवर हो रहा है, यस। बार्टर में कवर हो रहा है, क्योंकि बार्टर में क्या होता है, प्रोडक्ट देना और बदले में वापस प्रोडक्ट लेना, ये होता है। तो ये वाला केस की पहली कंडीशन बार्टर सेटिस्फाई हो रही है। दूसरी कंडीशन है कि महेश गौड़ को बदले में कंसिडरेशन मिलना चाहिए। तो क्या महेश गौड़ को कोई कंसिडरेशन मिला? तो बदले में कंसिडरेशन का मतलब मैंने क्या बोला, जरूरी नहीं कि कैश मिले, एनीथिंग इन रिटर्न, बदले में कुछ भी मिलाओ, कुछ भी मिलाओ, मिला है मोबाइल फोन। तो यहां पे जो कंसिडरेशन है मेरे लिए, वो कंसिडरेशन क्या मान लिया जाएगा, मोबाइल फोन, मोबाइल फोन, ये कंसिडरेशन है, ओके। नाउ तीसरी कंडीशन, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, क्या मेरा वो बिजनेस एक्टिविटी है, थर्ड कंडीशन।
यस, मेरी वो बिजनेस एक्टिविटी, मेरा बिजनेस है लैपटॉप बेचने का, तो मेरी तीनों कंडीशन पूरी की। तो ये जो लैपटॉप मैं इनको दे रहा हूं, ये लैपटॉप सप्लाई की डेफिनेशन में आएगा, बाकायदा इस पे जीएसटी लगेगा और मुझे डिपार्टमेंट को पे करना पड़ेगा, क्योंकि डिपार्टमेंट मुझसे लेगा, मैं इनसे कलेक्ट करूंगा और डिपार्टमेंट को दूंगा। ओके, अब बारी आती है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से, आपने जो एक्टिविटी की वो सप्लाई के डेफिनेशन में कवर हो रही है क्या? क्या आप मुझसे जीएसटी चार्ज करके डिपार्टमेंट को दोगे क्या? तो जरा देखते हैं। पहला केस, आपने मुझे जो दिया केस, क्या दिया आपने मुझे? मोबाइल फोन। ये मोबाइल फोन किसमें कवर हो रहा है? बार्टर में कवर हो रहा है, तो इसके बदले मैंने आपको कोई प्रोडक्ट ही दिया है, बराबर है। दूसरी कंडीशन, क्या आपको कंसिडरेशन मिला मेरी तरफ से? यस मिला है। और यहाँ पे कंसिडरेशन किस फॉर्म में मिला? लैपटॉप की फॉर्म में। लैपटॉप की फॉर्म में मैंने आपको कंसिडरेशन दिया है। तीसरा, क्या आपका बिजनेस है ये? यस, मोबाइल की शॉप है आपकी ये, तो मोबाइल फोन बेचना आपका बिजनेस है, ये मोबाइल शॉप है, तो आपका मोबाइल फोन बेचना बिजनेस है, तो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस भी माना जाएगा, वो एक बिजनेस एक्टिविटी है आपकी। तीनों कंडीशन पूरी हुई, तो आपके लिए मोबाइल देना सप्लाई है, आप मुझसे बाकायदा मोबाइल पे जीएसटी कलेक्ट करोगे, डिपार्टमेंट को दोगे, और मेरे लिए आपका लैपटॉप देना सप्लाई है, मैंने आपको जो लैपटॉप दिया वो भी सप्लाई के डेफिनेशन में कवर होगा। समझ में आया बार्टर? अब बारी आती है एक्सचेंज। एक्सचेंज क्या होता है? आज हम यहाँ पे एक्सचेंज, एक्सचेंज के अंदर और बार्टर के अंदर हेयरलाइन डिफरेंस है, वो मॉनेटरी वैल्यू का, मनी का, सिर्फ मनी का डिफरेंस है। सर मनी का क्या डिफरेंस है मैं बताता हूं। मान लीजिए ये मिस्टर राम है, ये मिस्टर राम है, ये आए मेरी शॉप पर, बोले मिस्टर गौड़, मैंने कहा यस। बोले कि लैपटॉप खरीदना है, ये मेरी लैपटॉप शॉप है एमजी, बोले लैपटॉप खरीदना है। मैंने कहा सर हमारे यहाँ पे एक्सचेंज ऑफर चल रहा है। बोले एक्सचेंज ऑफर? मैंने कहा आप एक कोई पुराना लैपटॉप हमको दे दो, हम बदले में नया लैपटॉप देंगे। अब इतना बड़ा बेवकूफ तो हूं नहीं मैं कि नया लैपटॉप एक लाख रुपए का है और उनका पुराना लैपटॉप जो है मान लेते हैं थर्टी थाउजेंड का होगा, थर्टी थाउजेंड का होगा, तो इतना बड़ा बेवकूफ तो नहीं हूं कि मैं थर्टी थाउजेंड का पुराना लैपटॉप लेकर के नया लैपटॉप वन लाख का दे दूं। मैं इनको क्या बोलूंगा कि बाकी का जो डिफरेंस अमाउंट है वो आप कैश में पे कर देना हमारे को। इन्होंने बोला ठीक है डन। अब इधर देखना, मैंने इनको नया लैपटॉप दिया, बदले में ये मुझे एक पुराना लैपटॉप दे रहे हैं, साथ में पैसा भी दे रहे हैं। ये पैसा मान लेते हैं सेवेंटी थाउजेंड रुपीज है।
बराबर है। इसको बोलते हैं क्या आपके एक्सचेंज। एक्सचेंज में साथ में मनी भी होती है। बार्टर में तो मैंने इनको लैपटॉप दिया, इन्होंने मुझे मोबाइल दिया, बट एक्सचेंज के अंदर मॉनेटरी वैल्यू भी रहेगी। तो आप देख लो ना, एक्सचेंज ऑफर आते कहीं वैसा। अब इधर देखना, फर्स्ट मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू सप्लाई है या नहीं है। मेरा केस एक्सचेंज में कवर हो गया, बराबर है, तो पहली कंडीशन पूरी। दूसरा, मुझे कंसिडरेशन मिल रहा है क्या? यस, बिल्कुल मिल रहा है। कंसिडरेशन में मेरे को क्या मिल रहा है? एक तो ओल्ड लैपटॉप मिल रहा है, क्योंकि कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है, बदले में कुछ भी मिलो, और साथ में कैश भी मिल रहा है सेवेंटी थाउजेंड। ये मेरे लिए कंसिडरेशन हो गया। ओके, क्या मेरी ये बिजनेस एक्टिविटी है? यस, ये मेरी बिजनेस एक्टिविटी है। तीनों कंडीशन पूरी, इसको सप्लाई माना जाएगा। ये आपके सप्लाई के डेफिनेशन में कवर हो जाएगी। अब बारी आती है मिस्टर राम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। मिस्टर राम के पॉइंट ऑफ व्यू में पहला केस एक्सचेंज में कवर हो रहा है ये। दूसरा केस बदले में कंसिडरेशन मिल रहा है, यस मिल रहा है। क्या मिल रहा है? न्यू लैपटॉप, तो कंसिडरेशन हो गया। तीसरा केस, क्या in course of furtherance of business mister Ram का बिजनेस है, लैपटॉप का या किसी और का, या बिजनेस से जुड़ी हुई एक्टिविटी थी ये पुराने लैपटॉप बेचना? क्या पुराने लैपटॉप बेचना इनका काम है? नहीं। क्या ये पुराना लैपटॉप इनके बिजनेस से जुड़ा हुआ है? नहीं, ऐसा हमने कहीं पे भी देखा ही नहीं, ना पढ़ा है। तो इस केस के अंदर, इस केस के अंदर याद रखना, ये पुराना लैपटॉप जो है बिजनेस से जुड़ा हुआ नहीं। अगर बिजनेस से जुड़ा हुआ होता तो इनके लिए भी in course of furtherance of business माना जाता। बिजनेस से जुड़ा हुआ नहीं है तो हम क्या मानेंगे यहाँ पर कि not in course of furtherance of business, not in course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। तो ये वाली कंडीशन, थर्ड कंडीशन पूरी नहीं हुई है, इसके लिए सप्लाई नहीं होगा, बट एमजी के लिए यहाँ पे सप्लाई मान लिया जाए। ओके, कोई डाउट? बार्टर एक्सचेंज समझ में आया? अब बारी आती है आगे सेल एंड सर्विस की। ये मैं हूं, ये आप हो, आप मेरे पास में IDT पढ़ने आए तो मैं आपको क्या दे रहा हूं? सर्विस। क्या पढ़ा रहा हूं? IDT लेक्चर। बदले में आप मुझे फीस पे करोगे, वो हो गया कंसिडरेशन मेरे लिए, रुपीज टेन लैक्स मान लो, और मेरा काम है IDT पढ़ाना, तो ये सप्लाई के डेफिनेशन में कवर हो जाएगा। तो मैंने सर्विस दी, बदले में आपने कंसिडरेशन दिया, और मेरा काम है ये, मेरा बिजनेस है, मेरा प्रोफेशन है ये। गुड्स क्या होता है? आप एक शॉप पे गए, मोबाइल शॉप है ये, आपने एक मोबाइल खरीदा, शॉप वाले ने आपको मोबाइल दिया, ये गुड्स हो गया।
बदले में आपने इसको कंसिडरेशन दिया रुपीज वन लाख। तो ये गुड्स जो है इसका टाइटल अब आपके नाम पे ट्रांसफर कर दिया इसने। अब गुड्स के मालिक आप हो, तो जब गुड्स का टाइटल ट्रांसफर हो जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? सेल। तो ये आप ऑलरेडी कई सालों से पढ़ते आ रहे हैं बेटा, जब इलेवन ट्वेल्थ में एंट्री ली थी तब से हम ये सेल्स और ये सब पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट आता है ट्रांसफर। ट्रांसफर को लेकर के क्या हुआ था? ट्रांसफर को लेकर के ऐसा है कि मान लीजिए मेरी मुंबई में एक फैक्ट्री है, बराबर, मुंबई में एक फैक्ट्री। अब मैं सिर्फ ट्रांसफर की डेफिनेशन बता रहा हूँ, अब हम यहाँ पे सप्लाई के बारे में नहीं पढ़ रहे हैं, सिर्फ ट्रांसफर क्या होता है वही समझा रहा हूँ मैं आपको। मुंबई में मेरी एक फैक्ट्री है और दिल्ली में भी मेरी एक फैक्ट्री है। मेरी ये वाली जो फैक्ट्री है ना, ये टॉयज बनाती, मान लो क्या बनाती, खिलौने। और मेरी ये वाली जो फैक्ट्री है ये प्लास्टिक के जो होते हैं ना, प्लास्टिक प्लास्टिक बनाती है। क्या बनाती? प्लास्टिक मैन्युफैक्चरर है, प्लास्टिक मैन्युफैक्चरर। अब हुआ क्या, मैंने प्लास्टिक बनाया, बना करके सब कुछ रेडी कर दिया प्लास्टिक पूरा अच्छे से। अब वो जो प्लास्टिक मैंने बनाया था, मैन्युफैक्चर किया था यहाँ पर, वो प्लास्टिक मैं भेजता हूँ दिल्ली वाली फैक्ट्री में। मेरी ये फैक्ट्री कहाँ पर है? मुंबई में। दिल्ली में मेरी जो फैक्ट्री वो क्या बनाती? टॉयज बनाती, खिलौने बनाती, खिलौने। मैं यहां से मुंबई से अपनी दूसरी फैक्ट्री में, दूसरी फैक्ट्री में प्लास्टिक बना करके देता हूं ताकि उस प्लास्टिक से ये लोग टॉयज बना सके, खिलौने बना सके। ओके, तो मेरे यहां से, मेरे यहां से जब प्लास्टिक निकलेगा दिल्ली के लिए, गवर्नमेंट ने बोला हम उसको भी सप्लाई मानेंगे, उसको भी सप्लाई मानेंगे। समझ में आया? गवर्नमेंट क्या बोलती है? उसको भी सप्लाई मानेंगे। अब आपके दिमाग में एक थॉट आएगा, क्या थॉट आएगा? सर सप्लाई कैसे मानेंगे? जरा देखो सप्लाई की डेफिनेशन पूरी हो रही है क्या, बताओ तो जरा। चलो आते हैं सप्लाई की डेफिनेशन का पहला कंडीशन जो सेवन वन ए में हमने पढ़ा था। पहली कंडीशन क्या? बेस्ट एलडीआर में आना चाहिए। ये ट्रांसफर में कवर हो रही है कि भाई गुड्स यहां से वहां पर मेरी यूनिट को ट्रांसफर हो रहा है, तो पहली कंडीशन ट्रांसफर। तो यहां पर ट्रांसफर में पता है क्या बोला गया? आप अपने ही यूनिट को कुछ भेज रहे हो की बात हो रही है यहां पर, बराबर ट्रांसफर। सेकंड कंडीशन क्या है? कंसिडरेशन मिलना चाहिए। सेवन वन ए का, सेवन वन ए की सेकंड कंडीशन क्या है? कंसिडरेशन होना चाहिए। बट क्या मेरी ये फैक्ट्री मुझे कोई कंसिडरेशन दे रही है क्या?
बोलो, कंसिडरेशन दे रही है? नहीं दे रही है, कंसिडरेशन यहां पे नहीं है। तीसरा, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, तो है ये मेरी बिजनेस एक्टिविटी, मेरा बिजनेस है प्लास्टिक बना करके भेजने का, तो ये कंडीशन पूरी, ये कंडीशन पूरी, ये कंडीशन पूरी नहीं हो रही है। कौन सी कंसिडरेशन वाली? तो सर फिर इसको तो सप्लाई माना ही नहीं जाना चाहिए, ये तो सप्लाई हो ही नहीं सकता है। ऐसा नहीं है, ये फिर भी सप्लाई माना गया है। तो फिर तो ये गलत हो गया, आप गलत पढ़ा रहे हो हमारे को, हाँ ये हम नहीं मानते हैं, आपके डेफिनेशन के अकॉर्डिंग तो ये सप्लाई नहीं। I totally agree, seven one A के अकॉर्डिंग ये नो सप्लाई है, बट मैंने आपको एक डेफिनेशन और भी बताई थी सेवन वन सी, याद है सेवन वन सी मैंने क्या बोला था? सेवन वन सी, सेवन वन बी ये क्यों इंट्रोड्यूस हुई थी? सेवन वन ए में कुछ कमियां रह गई तो उन कमियों को दूर करने के लिए इंट्रोड्यूस हुई थी, तो यहां पर सेवन वन सी लग जाएगा। तो सर सेवन वन सी क्या होता है? सेवन वन सी पता है क्या है बेटा? सेवन वन सी ये बोलता है इसको लेकर के कि आपकी ये जो डेफिनेशन लिखी है ना आपने, ये सप्लाई की best LDR for consideration in course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, तीन ऐसी एक्टिविटीज है, तीन ऐसी एक्टिविटीज है, तीन ऐसे ट्रांजैक्शन है जो विदाउट कंसिडरेशन होंगे, विदाउट कंसिडरेशन, बट फिर भी उनको सप्लाई माना जाएगा। और ये जो ट्रांजैक्शन है ये सेवन वन सी में बताए गए हैं। मतलब हम बोल सकते हैं कि जो फोर कंसिडरेशन वर्ड डेफिनेशन में यूज किया था सेवन वन ए में, उसके एक्सेप्शन है तीन पॉइंट, तीन ऐसी एक्टिविटी जो उसका एक्सेप्शन है वो सेवन वन सी में बताया गया है। तो जब हम सेवन वन सी पढ़ेंगे ना, हम उन एक्टिविटीज के बारे में बात करेंगे वहां पर जो विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई मानी गई है, जिसमें से एक ट्रांसफर होता है, जिसमें से क्या होता है, ट्रांसफर। जब रिलेटेड पार्टी या डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में ट्रांसफर होता है ना, वो चीज कवर होती है। जो सेवन वन ए की कमी थी उस सेवन वन सी में पूरी हो रही है। ओके सर, और कौन सी तीन एक्टिविटीज होती है? कोई भी असेट्स अगर आप डिस्पोज करते हो, क्या करते हो, डिस्पोज करते हो या ट्रांसफर करते हो, या रिलेटेड पार्टी डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में सप्लाई होता है, या प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में सप्लाई होता है, प्रिंसिपल और एजेंट, ये तीन ऐसे केस होते हैं जिनको सेवन वन सी में कवर किया गया है। ओके, वो हम सेवन वन सी के टाइम पे डिटेल में पढ़ेंगे बेटा। तो अभी हाल फिलहाल के लिए आप सिर्फ इतना जानो, इसको सप्लाई माना जाएगा, ये सप्लाई होगा सेवन वन सी के हिसाब से यहाँ पर। ओके, अब ये सेवन वन सी वगैरह जब पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट आते हैं इसके बाद में लीज। लीज का मतलब कोई भी प्रॉपर्टी लीज पे देना। अब मोदी जी है, इन्होंने बोला मेरे प्यारे भाइयों बहनों, जैसा कि आप लोगों ने देखा है, हमारे देश का युवा बेरोजगार नहीं रहना चाहिए। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों बहनों, ये जो लड़का है इसका नाम महेश गौड़ है। तो हमने बोला कि देखो ये जमीन है, ये हमारी माँ है, तुम इस पे खेती करो, तुम इस पे फसल उगाओ, तुम इसको, हम तुमको ये लीज पे देते हैं। किस पे देते हैं? लीज पे देते हैं। तो मोदी जी ने मुझे ये जमीन लीज पे दी, बोले भाई घर बना, बेच, फसल उगा, तेरे को जो करना है, माइनिंग वगैरह का काम करना, जो कुछ करना करना, लीज पे दे दी जमीन। हम घोड़े का फार्म हाउस लगा ले यहाँ पर, एक स्टड फार्म बना ले इसको। मैंने कहा ओके, जमीन लीज पे दी, बदले में फ्री में तो देंगे नहीं, मुझसे लीज का पेमेंट लेंगे, लीज पेमेंट सप्लाई माना जाएगा। क्या माना जाएगा बेटा? सप्लाई माना जाएगा। ओके, कोई डाउट ना? नेक्स्ट आते हैं आपके लाइसेंस। लाइसेंस, लाइसेंस क्या होता है? मोदी जी ने मुझे लाइसेंस दिया, ये मेरी माइंस है, इन माइंस का। अब ये माइंस का लाइसेंस कैसे मिलता है, मैं आपको एक रियल एग्जांपल देता हूँ। राजस्थान में हमारी माइंस है, बराबर है, जमीन के अंदर से। अब देखो, हम किसान लोग ठहरे, खेती करने वाले लोग ठहरे, खेती करने के लिए एक ट्यूबवेल लगानी थी, और ट्यूबवेल जब लगानी थी तो हमने क्या किया, जमीन में गड्ढा खोदा, गड्ढा खोद करके एक पाइप डाला। तो जब गड्ढा खोदते हैं बराबर पाइप डालने के लिए ट्यूबवेल के लिए, तो जमीन की मिट्टी बाहर आती है। तो उसमें हमने देखा कि कुछ स्टोन आए हैं, तो लाइम स्टोन लग रहे थे। लेबोरेटरी में चेक करवाया, बोले ये तो लाइम स्टोन है, ये अच्छा पत्थर है, और ये जो टाइल्स वगैरह होती है ना, उन सबको बनाने के काम में आता है, उसका रॉ मटेरियल है। अब वो हमारी जमीन में है, बट हम निकाल नहीं सकते। क्यों? क्योंकि जमीन के अंदर जो भी प्रोडक्ट होता है उन सब पे राइट सरकार का होता है। हम गवर्नमेंट के पास गए, हमने बोला कि भाई हमारी जमीन जो है उसमें से माइंस निकली है, आप हमारे को अगर लाइसेंस देते हैं तो हम माइनिंग करना शुरू करें। तब गवर्नमेंट मुझे लाइसेंस देती है कि ठीक है महेश गौड़, हम तुमको लाइसेंस देते हैं, तुम हंड्रेड फीट तक की खुदाई करके जो भी प्रोडक्ट निकाल करके बेच सकते हो। अभी फ्री में तो देंगे नहीं लाइसेंस, गवर्नमेंट को मैं बाकायदा इसके बदले पेमेंट करूंगा, पांच करोड़ रुपया मान लो मैंने गवर्नमेंट को दिया लाइसेंस के बदले। लाइसेंस के बदले ये ब्राइब नहीं है, ये रिश्वत नहीं है, ये लाइसेंस की फी होती है, वो मैंने पे की। इसको सप्लाई माना जाएगा। इसको क्या माना जाएगा? सप्लाई माना जाएगा। सप्लायर कौन है यहाँ पे? गवर्नमेंट। तो सर गवर्नमेंट का काम है क्या? ये बिजनेस थोड़ी है, ये बिजनेस ही है गवर्नमेंट का। गवर्नमेंट ये प्रॉपर्टी वगैरह जो होती है, जमीनें होती है, वो लीज पे देती है, लाइसेंस पे देती है, वो सब उनका काम होता है, बाकायदा पैसा मिलता है। तो बिजनेस में तो कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो आप पैसा कमाने के लिए कर रहे हैं, सब कवर होती है। ओके।
अब बढ़ते आगे, डिस्पोजल ऑफ बिजनेस असेट्स क्या होता है ना, इधर देखो, Disposal of business assets, disposal of business assets का मतलब क्या होता है यहां पर समझो। कोई भी बिजनेस असेट्स जो आप बिजनेस के काम में लेते हैं, बराबर, कोई भी असेट्स आपने लैपटॉप खरीदा, मोबाइल फोन खरीदा, या एसी खरीदा, या कोई मशीन खरीदी जो बिजनेस के काम में आने वाली, वो बिजनेस असेट्स होती है, बराबर, जिसको आप बैलेंस शीट में लिख देते हो। ओके ना, इधर देखना, मुकेश अंबानी जी, इन्होंने तीन लैपटॉप खरीदे, बराबर है, वैल्यू थी थ्री लैक्स, जीएसटी पे किया एटीन परसेंट के रेट से फिफ्टी फोर थाउजेंड, और बाकायदा अपने बैलेंस शीट में ये तीनों लैपटॉप इन्होंने लिखे हैं तीन लाख रुपए की वैल्यू के। ओके, और ये जो है जीएसटी जो इन्होंने पे किया, इसका इन्होंने क्रेडिट भी ले लिया, इनपुट टैक्स क्रेडिट, मतलब सेट ऑफ ले लिया। ओके ना, अब हुआ क्या, मुकेश अंबानी जी को लगता है कि यार एक लैपटॉप काम का नहीं है, उसको एक काम करते बैलेंस शीट से हटा देते हैं, बैलेंस शीट से हटा देते हैं। वो क्या करते हैं, अपनी एक बिजनेस असेट्स, अब ये सब क्या है, ये बिजनेस असेट्स है, लैपटॉप बैलेंस शीट में लिख दी मतलब बिजनेस असेट्स है। अब इस बिजनेस असेट्स को बैलेंस शीट से हटा देते हैं क्योंकि हमारे काम की नहीं है। और इन्होंने क्या किया, तीन लैपटॉप में से दो लैपटॉप तो रखे, एक लैपटॉप जो है बेचा नहीं, बैलेंस शीट से हटा दिया, क्या भैया हमारे काम का नहीं है। और जब बैलेंस शीट से आप कोई भी असेट्स को हटाते हो उसको बोलते हैं क्या, डिस्पोजल या राइट ऑफ करना जनरली। तो यहाँ पे disposal of business asset, dispose कर दी बिजनेस असेट्स। ठीक, अब मान लेते हैं इन्होंने किसी को बेचा नहीं है, बैलेंस शीट से सिर्फ हटाया है, तो भी सप्लाई माना जाए। सर इसको क्यों सप्लाई मानेंगे, इसको क्यों सप्लाई मानेंगे सर? और यहाँ पे कौन सा कंसिडरेशन मिल रहा है? मुकेश अंबानी जी अगर उस बिजनेस एसेट्स को डिस्पोज करते हैं, बैलेंस शीट से हटाते हैं, तो इनको कौन सा कंसिडरेशन मिल रहा है? बेटा सेवन वन सी याद करो, मैंने क्या बोला, तीन ऐसी एक्टिविटी है जो विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई मानी जाएगी। डी आर पी उसका कीवर्ड है, जो हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे जब सेवन वन सी पढ़ेंगे। डी बोले तो डिस्पोजल या permanent transfer of business assets if ITC has been availed. अगर किसी का input tax credit business assets जब खरीदी, उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट आपने ले लिया, उसके बाद उसको डिस्पोज करते हो, उसके बाद उसको डिस्पोज करते हो अगर आप, बराबर है, तो इन्होंने साफ साफ बोल दिया कि भाई उसको हम सप्लाई मानेंगे। क्यों मानेंगे? क्योंकि आपने आईटीसी क्लेम कर लिया। रिलेटेड पार्टी डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में डील होती हो या प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में डील होती हो, ये तीनों केस विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई माने जाएंगे। अब क्वेश्चन ये है कि इसको सप्लाई क्यों माना गया, कारण क्या था भाई, डिस्पोज करना क्या कारण हो गया सप्लाई मानने का? रीजन मैं बताता हूं। गवर्नमेंट क्या बोलती है, मुकेश अंबानी जी का एग्जांपल लेता हूं मैं यहां पर, इधर देखना। मुकेश अंबानी जी को बोला कि मुकेश जी, बोले यस, बोला आपने क्रेडिट लिया।
बोले यस लिया मैंने क्रेडिट। बोले लैपटॉप कितने के खरीदे? बोले तीन लाख रुपए के। बोले फिफ्टी फोर थाउजेंड का आईटीसी ले लिया? बोले ले लिया। अब इधर देखना ध्यान से, ये ट्रांजैक्शन मान लेते हैं जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के। मुकेश जी ने जनवरी में किसी को कुछ प्रोडक्ट बेचा होगा, जो भी इनकी कंपनी बनाती है वो प्रोडक्ट बेचा होगा, जिसकी वैल्यू है पांच लाख, और जीएसटी चार्ज किया मुकेश जी ने नब्बे हजार, नाइन्टी थाउजेंड का जीएसटी चार्ज किया। अब ये जीएसटी मुकेश जी फेब मंथ में, फेब मंथ में गवर्नमेंट को पे करेंगे, बराबर। लॉजिक समझा रहा हूं कि क्यों उसको सप्लाई माना गया डिस्पोजल ऑफ बिजनेस असेट्स को पे करेंगे। मुकेश जी ने क्या किया, ये गवर्नमेंट है मान लो, इनको जीएसटी पे किया नाइन्टी थाउजेंड का जो कलेक्ट किया, और कितना काट करके फिफ्टी फोर थाउजेंड कट करके पे किया। आईटीसी सेट ऑफ लेंगे ना, सेट ऑफ, भाई कोई भी गुड्स अगर आपने खरीदा है उस पर जो जीएसटी पे किया उसका क्रेडिट भी तो मिलेगा, सेट ऑफ लेंगे। फिफ्टी फोर थाउजेंड का सेट ऑफ लिया इन्होंने, गवर्नमेंट को कितना पे किया, थर्टी सिक्स थाउजेंड, थर्टी सिक्स थाउजेंड पे किया। कितना पे किया, थर्टी सिक्स थाउजेंड पे किया गवर्नमेंट को, राइट। अब ये जो थर्टी सिक्स थाउजेंड गवर्नमेंट को पे किया किसने, मुकेश अंबानी जी ने गवर्नमेंट को पे किया थर्टी सिक्स थाउजेंड, बराबर है। ये पे करते वक्त ये सॉरी सेट ऑफ लेकर के पे किया था इन्होंने। अब गवर्नमेंट क्या बोलती है, मुकेश जी ये आपने क्यों लिया, इतना काट करके क्यों पे किया? मुकेश जी ने बोला भाई मेरी इनवर्ड सप्लाई है और इनवर्ड सप्लाई पे जो जीएसटी मैंने पे किया उसका सेट ऑफ तो मिलेगा। बोले वो कब मिलता है, जब उस असेट्स को बिजनेस के काम में लोगे। आप मार्च मंथ में मान लो, मार्च मंथ में मुकेश अंबानी जी इसको बैलेंस शीट से हटा देते हैं, एक लैपटॉप को बैलेंस शीट से हटा दिया। गवर्नमेंट ने बोला मुकेश जी, बोले यस, बोले उस एक लैपटॉप को आपने काम में लिया क्या बिजनेस के? बोले नहीं। बोले आगे काम में लेने वाले हो क्या? बोले नहीं, तभी तो बैलेंस शीट से हटा दिया, क्योंकि काम में नहीं लेंगे, हटा दिया। तो गवर्नमेंट ने बोला मुकेश जी जब वो लैपटॉप आपके बिजनेस के काम में नहीं आने वाला, उसका क्रेडिट आपने क्यों ले लिया यहां पर? उस एक लैपटॉप का जो टैक्स पे किया, एक लैपटॉप पे जो आपने टैक्स पे किया था जिसका आईटीसी आपने लिया एटीन थाउजेंड, एटीन थाउजेंड, वो एटीन थाउजेंड हमारे को वापस दो। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, इनसे वो लैपटॉप जो बिजनेस के काम में आएगा नहीं, जो डिस्पोज हो गया, उसका एटीन थाउजेंड इनसे वापस लेगी। और वापस लेने के लिए मुकेश जी ने क्या बोला, एटीन थाउजेंड मैं आपको तब पे करूंगा ना जब वो सप्लाई की डेफिनेशन में आएगा। वो एटीन थाउजेंड मुकेश जी से वापस लेने के लिए इसको सप्लाई की डेफिनेशन में डाला गया। ओके, तो आपको सिर्फ इतना याद रखना भी disposal of business assets, okay, इतना याद रखो। पूरा डिटेल सेवन वन सी के टाइम पर मैं बताऊंगा आपको। ओके, तो कोई भी बिजनेस असेट्स को अगर आप डिस्पोज करते हैं वो विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई मानी जा सकती है। ओके ना, डिस्पोज करना मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट से हटा देना। रेंट एटसेट्रा। एग्जाम्पल, अभी शॉप है, शॉप को रेंट पे दिया गया, बराबर, रेंट पे दिया गया ये शॉप, बराबर। शॉप के मालिक ये भाई साहब है, इन्होंने इनको रेंट पे दिया। ये कौन है? मान लो मैं हूं एमजी, ये आप हो मिस्टर श्याम, बराबर है। तो एमजी ने मिस्टर श्याम को शॉप अपनी रेंट पे दी, बदले में ये क्या दे रहे हैं? किराया, रेंट देंगे मुझे, बराबर है। तो यहाँ पे लिख देता हूँ रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, बदले में मुझे क्या मिल रहा है? रेंट। कितना? पचास हजार रुपया हर महीने। ये जो फिफ्टी थाउजेंड यहां से मुझे बदले में हर महीने पचास हजार जो मिल रहा है, ये क्या माना जाएगा? कंसिडरेशन मेरे लिए। तो मैं रेंट पे दे रहा हूं, बदले में कंसिडरेशन मिल रहा है, और मेरा काम है रेंट पे देना। सर मान लीजिए आपका काम नहीं है रेंट पे देना, आपका खुद का अलग एक ऑफिस है, आपका एक फ्लैट एक्स्ट्रा पड़ा था, आपने बोला चलो एक काम करते हैं रेंट पे दे दे, उसको भी बिजनेस माना जाता है। बिजनेस एक्टिविटी जो पैसे कमाने की नीयत से कोई भी एक्टिविटी की जाती है वो बिजनेस एक्टिविटी में कवर होती है। तो ये रेंट पे प्रॉपर्टी देता हूं तो ये ऑटोमेटिक फिर बिजनेस में कवर हो गया, ये माना जाएगा कि ये भी मेरा बिजनेस है, ये भी, क्योंकि इससे भी तो मुझे एडिशनल इनकम मिल रही है, इससे भी तो मुझे एडिशनल इनकम मिल रही है, तो ये मान लिया जाता है ये भी मेरा बिजनेस है। तो यहाँ पे आप ये नहीं बोल सकते हैं कि सर ये इसका बिजनेस थोड़ी रेंट पे देना, एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी पड़ी थी दे दी इसने रेंट पे, नहीं, वो भी बिजनेस माना जाएगा। तो सर ये हमको पता करना हो बिजनेस में क्या क्या चीजें कवर होगी, तो बेटा इसके लिए भी हम बिजनेस की डेफिनेशन पढ़ने वाले हैं आगे। ओके, चलो यहां तक किसी को कोई डाउट? बेस्ट एलडीआर समझा अच्छे से? तो एक काम करते हैं, जो भी हमने समझा एक एग्जांपल ले लेते हैं, चेक योर नॉलेज। आप मुझे बताना सप्लाई होगा या नहीं होगा। ये एक ज्वेलरी शॉप है, ये एक अम्मा जी है, अम्मा जी को अपनी बेटी की शादी करनी है, उसके लिए एक नेकलेस चाहिए, सोने का अच्छा सा नेकलेस, बट इनके पास में सोने का नेकलेस नहीं, सोने के कंगन है। ये जो अम्मा जी है ये ये सोने के कंगन लेकर के ज्वेलरी शॉप पे गई और ज्वेलरी वाले को बोला, भाई लाला, ओ लाला, ये दो कंगन रख ले, एक नेकलेस दे दे। लाला ने बोला ठीक है, ओके माँ जी। लाला ने ये दो कंगन रखे और इनको एक नेकलेस दे दिया ये। ओके ना, सबसे पहले ज्वेलरी शॉप के लिए आते हैं कि क्या इसको सप्लाई माना जाएगा, क्या ये पिक्चर सप्लाई में कवर होगी या नहीं होगी, ये जो मैंने केस समझा ये सप्लाई में आएगा या नहीं आएगा, तो इधर देखते हैं। सबसे पहली चीज बेस्ट एलडीआर में कवर होना चाहिए। तो ये वाला जो केस है, ये जो केस है इस ज्वेलरी शॉप के लिए बार्टर में कवर हो रहा है। कंगन आए और नेकलेस दिया, इसमें कवर हो रहा है बार्टर में।
दूसरा, दूसरा कंसिडरेशन क्या मिला भाई, नेकलेस दिया, कंसिडरेशन क्या मिला, बैंगल्स, तो कंसिडरेशन भी है। कंसिडरेशन क्या हो गया आपकी, bangles. Okay, in course of furtherance of business, jewellery shop का तो बिजनेस है ये, ज्वेलरी देना करना, तीनों कंडीशन पूरी हो रही है, यहां पर इसको सप्लाई माना जाएगा। तो ये नेकलेस जब दिया जाएगा इन माता जी को, अम्मा जी को, उस नेकलेस पे जीएसटी चार्ज हो सकता है, उसको सप्लाई माना जाएगा। तो नेकलेस जो गया ये सप्लाई के डेफिनेशन में कवर होगा। अब आते हैं अम्मा जी के पॉइंट ऑफ व्यू से। अम्मा जी जो है उनका केस बार्टर में कवर हो रहा है क्योंकि कंगन देकर के नेकलेस आ रहा है। दूसरा उनका केस कंसिडरेशन बिल्कुल है, कंगन दिए बदले में कंसिडरेशन में क्या मिला, नेकलेस, कंसिडरेशन, नेकलेस आ गया उनके लिए, बराबर है। अब नेकलेस आने के बाद में क्या in course of furtherance of business है ये, क्या अम्मा जी का बिजनेस है नेकलेस देना, सॉरी बैंगल देना? नहीं, इनके केस में ये सप्लाई नहीं माना जाएगा। तो जो बैंगल दिया गया है वो सप्लाई नहीं माना जाएगा, बट जो नेकलेस आया उसको सप्लाई माने ये हम यहाँ पे, ये सप्लाई में कवर। ओके, समझ में आया? तो कभी भी सेक्शन सेवन वन ए के अकॉर्डिंग आपको देखना है कि ये जो एक्टिविटी ये सप्लाई है या नहीं है, तो तीनों कंडीशन पूरी होनी चाहिए। ओके, बेस्ट एलडीआर में कवर हो और consideration in course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। हाँ, तीन ऐसी एक्टिविटी है जो विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई मानी गई है, जिसमें पहला आता है डी, दूसरा आर, तीसरा पी। डी बोले तो डिस्पोजल ऑफ बिजनेस असेट्स या permanent transfer of business assets if ITC has been availed. Next आता आर, रिलेटेड पार्टी या डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में कोई ट्रांजैक्शन हुआ हो। और नेक्स्ट आता पी, प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में अगर कोई ट्रांजैक्शन हुआ, प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में। ये सेवन वन सी के टाइम में समझेंगे। अभी सेवन वन ए जो है वो डेफिनेशन हमारी यहाँ पे कंप्लीट होती है। तो एक काम करते हैं, वापस एक बार आ जाओ। सेवन वन ए क्या बोलती है, all the form of supply of goods, मतलब ये जो सप्लाई ऑफ गुड्स है उसकी कोई सी भी फॉर्म हो या सर्विस की कोई सी भी फॉर्म हो। सर कोई सी भी फॉर्म का मतलब चाहे वो सेल हो, चाहे ट्रांसफर हो, बार्टर हो, एक्सचेंज हो, लाइसेंस हो, रेंटल हो, लीज हो या डिस्पोजल हो, बट ये जो आप कर रहे हो इसके बदले आपको कुछ मिलना चाहिए, बराबर। क्या? Consideration by a person in course of furtherance of business, और जो ये सप्लाई कर रहा है उसका ये बिजनेस होना चाहिए, उसका ये क्या होना चाहिए, बिजनेस होना चाहिए। ओके, समझ में आया ना? अब इधर आ जाओ बेटा, इसी के अंदर अगर मैं और ज्यादा डिटेल में जाऊं।
इसी के अंदर आते हैं। और ज्यादा अगर मैं डिटेल में जाता हूं इसके अंदर तो याद रखना agreed to be made word ये इन्होंने यूज किया है। क्या क्या? अग्रीड टू बी मेड। ये जो agreed to be made word use किया है इसका मतलब क्या है कि अगर आप सेल ट्रांसफर बार्टर एक्सचेंज दे नहीं रहे हो, देने के लिए राजी भी हो, तब भी सप्लाई मान सकते हैं। और ये जनरली सर्विस के लिए यूज होता है। किसके लिए यूज होता है? सर्विसेज के लिए। अभी तक देखना ये कैसे होता है। आप आज आते हो मेरे पास में, बोले सर जनवरी 2023 अभी आपने बोला सर मुझे आपका बैच ज्वाइन करना है। बैच मई में शुरू होगा, बट जनवरी में आपने फीस पे कर दी तो उस पर जीएसटी जनवरी में ही लग जाएगा। क्यों? क्योंकि भले मैंने अभी आपको सर्विस दी नहीं है, बट देने के लिए अग्री तो हो गया और उसका पैसा ले लिया मैंने आपसे, और देने के लिए अग्री हो गया, तब भी उसको सप्लाई माना जा सकता है, भले वो आप फ्यूचर में फ्यूचर में दोगे सर्विस। ओके, समझ में आया? कोई डाउट का? श्योर? ना। तो अभी हमने यहाँ पे सप्लाई में सेक्शन सेवन वन ए ये कंप्लीट किया है, बराबर। इसमें हमने क्या पढ़ा था कि तीन कंडीशन पूरी करनी होती है। आपको देखना है कि कोई भी केस, ये कुछ एग्जाम्पल्स मैंने बेस्ट एलडीआर के दिए थे, इनमें से कहीं पे भी कवर होता है। और दूसरा, सप्लायर को इसके बदले कंसिडरेशन मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। और तीसरा केस जो था वो है कि सप्लायर के लिए क्या होना चाहिए, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, उसका बिजनेस एक्टिविटी का पार्ट होना चाहिए, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। अब इधर आ जाओ बेटा, अब हम पढ़ने वाले हैं सेवन वन सी। सबसे पहले सेवन वन सी जो है, यहां पर मैं इतना ही बताऊंगा जितना आपको कॉन्सेप्ट समझाने के काम में आए। पूरा डिटेल में सेवन वन सी हम शेड्यूल फर्स्ट पढ़ने वाले हैं, वहां पर डिस्कस करेंगे। ओके, सेवन वन सी क्या बोलता है? कंसिडरेशन का एक्सेप्शन, कि कुछ ऐसी एक्टिविटीज है जो विदाउट कंसिडरेशन होगी, विदाउट कंसिडरेशन, बराबर है, बट उनको फिर भी सप्लाई माना जाएगा। तो हम यूं बोल सकते हैं ये जो पॉइंट है इसके एक्सेप्शंस, बराबर है, जिसको हम बोल सकते हैं supply as per section seven one C plus schedule first, read with schedule first. तो शेड्यूल फर्स्ट के टाइम पे ये वापस आने वाला है। शेड्यूल फर्स्ट हमारा जो है अगला टॉपिक होगा, मतलब इसी चैप्टर का पार्ट है, टॉपिक दूसरा होगा। ना यहां पर क्या बोला गया है कि तीन एक्टिविटीज ऐसी जो विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई मानी जाएगी, बट शर्त है इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो, वो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो। जैसे एग्जांपल के लिए, एग्जांपल के लिए कौन कौन सी एक्टिविटी आएगी? डी, दूसरी आर, तीसरी पी, डी आर पी।
डी बोले तो disposal of business assets. Condition क्या है? डिस्पोजल ऑफ बिजनेस असेट्स या permanent transfer of business assets भी इधर आएगा, permanent transfer of business assets भी आएगा यहां पर। तो डिस्पोजल या permanent transfer of business assets if input tax credit has been availed. ये पता कौन सा? मुकेश अंबानी जी वाला केस, मुकेश अंबानी जी वाला केस। उन्होंने लैपटॉप खरीदा था, डिस्पोज कर दिया था एक लैपटॉप, तो उन्होंने जो क्रेडिट अवेल कर लिया वो वापस पे करना था डिपार्टमेंट को, और पे करने के लिए उसको सप्लाई की डेफिनेशन में डालना जरूरी था। तो वहां पे विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई मानी गई, क्योंकि डिस्पोज करने पे मुकेश अंबानी जी कोई कंसिडरेशन तो ले नहीं रहे, या बिजनेस कोई कंसिडरेशन तो ले नहीं रहा, इसके लिए। Second case, transaction between transaction between related party oblique distinct person. Related party और डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में अगर कोई भी ट्रांजैक्शन होता है वो विदाउट कंसिडरेशन भी होगा तब भी सप्लाई माना जाएगा, बट शर्त क्या है? इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो। क्या हो? इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। इसका मतलब ये याद रखना, वो क्या होना चाहिए? इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो। क्या होना चाहिए वो? इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए। ओके नाउ तीसरा था पी, प्रिंसिपल एजेंट रिलेशनशिप, या transaction between principal and agent लिख देते हैं, Transaction between principal and agent. अब इधर देखना बेटा, ये तीन एक्टिविटीज हमने यहाँ पे बात की है। अब इसमें भी बहुत डिटेल ऑपरेशन होगा, जैसे रिलेटेड पार्टी में क्या कवर होता है, रिलेटेड पार्टी किसको बोला जाता है, डिस्टिंक्ट पर्सन का मीनिंग क्या होता है, ये कौन सा प्रिंसिपल है, यहाँ पे एजेंट किसको बोला गया है, प्रिंसिपल किसको बोला गया है, बराबर है। ये डिस्पोजल ऑफ बिजनेस असेट्स की बात करें, बिजनेस असेट्स क्या होता है, आईटीसी अवेल करने के बाद में जो है उसके बाद में डिस्पोज करते हैं तो ही इसको सप्लाई माना जाएगा, या बिना आईटीसी अवेल किए भी इसको सप्लाई माना जा सकता है। ये सब चीजों का हमको डिटेल में डिस्कशन करना, बट वो हम करेंगे शेड्यूल फर्स्ट के टाइम पर, क्योंकि मेन ये वहां पर है। तो सर यहां पर हमको क्या करना है, यहां पर सिर्फ आपको ये तीन चीजें याद रख लेनी है कि सेवन वन सी क्या बोलता है कि भाई तीन ऐसी एक्टिविटी है जो विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई मानेंगे। पहला डिस्पोजल ऑफ बिजनेस असेट्स या permanent transfer of business assets if ITC has been availed, अगर आईटीसी क्लेम कर लिया तो। दूसरा ट्रांजैक्शन बिटवीन रिलेटेड पार्टी या डिस्टिंक्ट पर्सन, उनके बीच में कोई ट्रांजैक्शन हो, बट शर्त यह कि वो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो। Okay, third transaction between principal and agent, principal और एजेंट के बीच में जो ट्रांजैक्शन हो रहा है। बस इतना अभी ये तीन चीजें याद रख लेना, याद रहेगी तीनों चीजें। वापस एक बार मेरे पीछे पीछे दोहराऊं। फर्स्ट केस क्या है, सेवन वन सी में सप्लाई तीन एक्टिविटी को माना जाता है जो विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई होगी। पहली एक्टिविटी क्या है बोलो बेटा, डिस्पोजल या permanent transfer of business assets if ITC has been availed. दूसरा क्या है, R transaction between related party, related party. और तीसरा P transaction between principal and agent. तो सर एक बात बताओ, रिलेटेड पार्टी में आपने लिखा इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए, इन दोनों में इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं होगा तब भी चलेगा बेटा, इंप्लाइड है ये इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस ही है। अगर मैं अपनी बिजनेस असेट्स को डिस्पोज कर रहा हूं तो, तो इंप्लाइड है, बिजनेस असेट्स है तो वो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस माना ही जाएगा, होगा ही होगा वहां पे। तो प्रिंसिपल एजेंट, प्रिंसिपल अपने एजेंट को कोई भी गुड्स भेजता है तो बिजनेस कर रहा है तभी तो भेज रहा है, वो भी इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है। तो ये जो दो केस है ना, इनमें इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना इंप्लाइड है, इंप्लाइड है। ओके, यहां पे इंप्लाइड नहीं, यहां पे हो भी सकता था नहीं भी हो सकता, तो अलग से मैंने लिख दिया इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए। ओके चलो, तो ये सेक्शन सेवन वन सी था जो शेड्यूल फर्स्ट के साथ में पूरा डिटेल डिस्कशन करेंगे। ओके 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 ठीक है। तो सर चलो सेवन वन सी क्यों बना वो हमें पता लग गया। पहले सेवन वन ए बनाया गवर्नमेंट ने, सेवन वन ए हमारे को समझ में आया, बट उसमें कुछ कमियां लगी कि तीन एक्टिविटी ऐसी जो विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई होगी, तो उसके लिए सेवन वन सी बनाया। सर मैं ये बताऊं सेवन वन बी क्यों बनाया, सेवन वन बी बनाने की जरूरत कहां थी, उसको क्यों बनाया गया यहां पर, उसको बनाया गया वो इसका एक्सेप्शन है बेटा, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस का एक्सेप्शन। सर इसका एक्सेप्शन यस सर वो क्या होता है समझते हैं यहां पर। सेवन वन भी बोलता है इंपोर्ट सर्विस के लिए, इंपोर्ट सर्विस का मतलब सप्लायर जो है वो नॉन टैक्सेबल टेरिटरी का है, मतलब आउटसाइड इंडिया का, आउटसाइड इंडिया का है सप्लायर, ओके। रिसिपिएंट इंडिया का है, रिसिपिएंट कहाँ का है? इंडिया का है, ओके। अब बाहर से अगर कोई सर्विस इंडिया में आ रही है, बाहर से आउटसाइड इंडिया से कोई सर्विस इंडिया में आ रही है, उसको बोलते हैं इंपोर्ट सर्विस। उसका केस हम यहाँ पे समझने वाले हैं। वो क्या बोलना चाहता है, वो सेवन वन बी है, तो सेवन वन बी सिर्फ इंपोर्ट सर्विस के लिए है और किसी के बारे में बात नहीं करेगा। इंपोर्ट ऑफ गुड्स के लिए भी नहीं है, इंपोर्ट ऑफ गुड्स के लिए भी नहीं है। इंपोर्ट ऑफ गुड्स के केस में तो कस्टम्स एक्ट एप्लीकेबल होगा बेटा, कस्टम्स एक्ट। जब गुड्स इंपोर्ट करते हैं कस्टम्स एक्ट लगता है। ये इंपोर्ट ऑफ सर्विस के लिए, खाली इंपोर्ट सर्विस के लिए, ओके ना। इधर आओ जरा देखते हैं क्या है ये, ध्यान से सुनना यहां पर एग्जाम्पल से बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। ये है जापान के मिस्टर है जो फेंगशुई की सर्विस देते हैं। फेंगशुई वास्तु होता है ना, वास्तु, जापानीज और चाइनीज वास्तु जो होते हैं, ये जापान के मिस्टर है जो फेंगशुई की सर्विस देते हैं। ये मान लेता हूं मैं हूं एमजी, ये मैं हूं एमजी, मिस्टर बी की जगह खुद का नाम लिख दिया मैंने एमजी। ये मेरा ऑफिस है, मेरा ऑफिस। और मैंने भी सोचा यार अपना ऑफिस मस्त होना चाहिए, बढ़िया होना चाहिए, एकदम झकास होना चाहिए। और ये सोच करके मैंने सोचा क्यों ना बढ़िया आर्किटेक्ट वगैरह का काम लिया जाए। आर्किटेक्चर को बुलाया, ऑफिस बनाया, सब कुछ बढ़िया था। और मैंने सोचा पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा आएगा। तो देखा कि बिजनेस में क्लाइंट ही नहीं आ रहे। खूब कोशिश की तो किसी ने बोला भाई तेरे ऑफिस का वास्तु सही नहीं है, इसका वास्तु सही करवा। मैंने मिस्टर ए जो जापान के थे उनसे मिला, मैंने इनको बोला मिस्टर ए मेरी मदद करो प्लीज, वास्तु सही करो मेरे इसका। मैं बोला ठीक है, ये वास्तु की सर्विस देते हैं मुझे। तो इन्होंने जो सर्विस दी वो क्या, वास्तु की। ये कहाँ के, नॉन टैक्सेबल टेरिटरी के। मैं कहाँ का हूँ, टैक्सेबल टेरिटरी का, मुंबई का। मेरा ऑफिस मुंबई में है। मैं कहाँ का हूँ, मुंबई का। अब ये मुझे वास्तु की सर्विस दे रहे हैं, ये सप्लायर है, मैं रिसिपिएंट हूं। ध्यान से सुनना यहां पर, क्या इसको सप्लाई माना जाएगा? तो सप्लाई की सेवन वन ए की पहली कंडीशन क्या होती है, फर्स्ट, कि भाई बेस्ट एलडीआर में से कोई भी एक केस होना चाहिए। तो ये सर्विस दे रहे हैं, वास्तु की सर्विस दे रहे हैं, तो पहली कंडीशन पूरी, सर्विसेज। दूसरा, बदले में कंसिडरेशन मिलना चाहिए। मैं इन भाई साहब को दस लाख रुपया दे रहा हूं, उसके बदले कितना दे रहा हूं, दस लाख रुपया। तो बदले में कंसिडरेशन भी है, दस लाख रुपया दे रहा हूं मैं इनको कंसिडरेशन।
कंसिडरेशन। तीसरा, तीसरा केस इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए, बराबर है। हाँ सर वो तो है ना, इनका तो काम ही बिजनेस है। इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस तो सर हम सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, तो हमारा जो सप्लायर है मिस्टर ए, तो इसका तो काम ही वास्तु की सर्विस देना है, तो सर तीसरी कंडीशन भी पूरी हो गई। नहीं, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस का मतलब मैंने आपको क्या समझाया कि भाई वो एक बिजनेस एक्टिविटी होनी चाहिए या बिजनेस से जुड़ी हुई कोई भी एक्टिविटी या बिजनेस से जुड़ा हुआ कोई भी प्रोडक्ट, जैसे बिजनेस के काम में आने वाला लैपटॉप वगैरह वो सब बताया मैंने ये चीज। तो बिजनेस से जुड़ी हुई कोई भी एक्टिविटी होनी चाहिए, तो वो किसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे, सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से या रिसिपिएंट के पॉइंट ऑफ व्यू से? तो मैंने आपको क्या बोला है, सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे हम कि सप्लायर के बिजनेस से जुड़ी हुई एक्टिविटी होनी चाहिए, तो वो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस माना जाएगा, राइट। बट यहां पर मैं आपको पता है क्या बोलने वाला हूं, इंपोर्ट सर्विस के केस में, वापस से ध्यान से सुनो, इंपोर्ट सर्विस के केस में, किसके केस में, सिर्फ इंपोर्ट सर्विस के केस में इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस तब माना जाएगा जब वो रिसिपिएंट की बिजनेस एक्टिविटी से रिलेटेड हो। रिसिपिएंट अगर उस सर्विस को अपने बिजनेस के काम में ले रहा है तो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस माना जाता है। सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखना है यहां। हर केस में इंपोर्ट ऑफ सर्विस के अलावा हर एक्टिविटी, हर केस में, हर केस में आपको इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है। लेकिन अगर इंपोर्ट सर्विस हो रही है, इंपोर्ट सर्विस, तो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस कब माना जाएगा उस सर्विस को, जब वो सर्विस रिसिपिएंट अपने बिजनेस के काम में ले रहा है। तो यहां पे रिसिपिएंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है। सर ऐसा क्यों, रिसिपिएंट के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों देखना है सर? लॉजिक सुनो, सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखते तो सप्लायर तो जापान का है, तो वो जापान से इंडिया टैक्स भरने आएगा क्या इसे 10 लाख रुपए के ऊपर? ये मान लो 10 लाख पे मुझसे जीएसटी ले ले, बोले गौड़ साहब मैं टैक्स भर दूंगा, मैंने कहा ओके, मैंने 10 लाख पे इनको जीएसटी पे कर दिया, तो क्या ये जापान से इंडिया आएंगे जीएसटी पे करने के लिए? नहीं। तो मोदी जी ने क्या बोला, भाई महेश गौड़ इस सर्विस पे तू टैक्स पे कर, मुझे बोला तू टैक्स पे कर, मैंने कहा मैं टैक्स पे करूंगा, बोले यस। तो यहां पर टैक्स पे जनरली एमजी को, महेश गौड़ को पे करना पड़ता है इसी सर्विसेज पर, और महेश गौड़ जब टैक्स पे करेगा तो फिर महेश गौड़ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाएगा। तो in course of furtherance of business recipient के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। तो अगर मैं अपने ऑफिस के काम में, ऑफिस के काम में, ऑफिस के काम में ले रहा हूं, किसके काम में, ऑफिस के काम में, बिजनेस के काम में ले रहा हूं ये सर्विस, तो इसका मतलब ये इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है। तो यहां पर ये in course of furtherance of business भी मानी जाएगी, और यहां पर ये सप्लाई डेफिनेशन में कवर हो गया।
सेवन वन बी लगाने की जरूरत नहीं, सेवन वन ए ही कवर कर गया। तीनों कंडीशन सेवन वन ए की कंप्लीट कवर हो गई यहाँ पर। तो सर फिर सेवन वन बी क्यों बनाया, क्या जरूरत थी उसको बनाने की? अब आ जाओ, जरूरत क्यों थी मैं समझाता हूं। यह है मेरा घर और यहां पर भी मैं लिख देता हूं एम जी, ये भी मैं ही हूं, ये मेरा घर है। और मैंने मिस्टर ए को बोला कि भाई मिस्टर ए, बोले यस, बोले मिस्टर ए यार एक काम कर, बोले क्या? मैंने कहा वास्तु की सर्विस मेरे घर के लिए भी दे दे यार, घर का वास्तु भी गड़बड़ है, रात को जो है भूतों के चलने के और पायल के बजने की आवाज आती है मेरे घर के अंदर। बोले भाई साहब आपकी बीवी चलती है रात के अंधेरे में नींद में? मैंने कहा भाई सुन लेगी ना तो तेरा भी जीना आराम कर देगी, शांति से बैठ और अच्छी से कोई एडवाइस दे सकता है तो बता। बोले ठीक है। बोले काम करता हूँ मैं वास्तु की सर्विस देता हूँ। अब ये वास्तु की सर्विस देता मुझे मेरे घर के लिए, मेरे घर के लिए, बदले में बदले में मैं इसको कंसिडरेशन देता हूँ। कंसिडरेशन कितना? पांच लाख रुपया, फाइव लैक्स, पांच लाख रुपया मैं बदले में कंसिडरेशन देता हूँ। अब यहाँ पे सिचुएशन देखना कि क्या ये सप्लाई माना जाएगा क्या। तो पहला सप्लाई की पहली कंडीशन, काम करता हूँ मैं इनको तब तक एक बार हटा देता हूँ, लिखने के लिए जगह हो मैंने ना। पहली कंडीशन सप्लाई की, सप्लाई की पहली कंडीशन क्या बोलती है कि भाई बेस्ट एलडीआर में से कोई हो तो सेवन वन ए वो हम देखते लगेगा क्या, उसके हिसाब से ये सर्विस में कवर हो रहा है, क्योंकि ये जो मुझे मिल रही है वास्तु की सर्विस वो सर्विस में कवर होगी, बराबर है। दूसरा, मैं पांच लाख रुपया दे रहा हूं बदले में, तो इसका मतलब कंसिडरेशन भी है, कंसिडरेशन भी है, कंसिडरेशन। तीसरा केस, तीसरा केस यहां पर, तीसरा केस यहां पे क्या बोला गया, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो। और मैंने क्या बोला, इंपोर्ट सर्विस के केस में हम क्या देखेंगे, रिसिपिएंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। रिसिपिएंट अगर उसको बिजनेस के काम में ले रहा है तो वो in course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है, और रिसिपिएंट अगर बिजनेस के काम में नहीं ले रहा है तो not in course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। तो यहां पे अगर देखा जाए तो ये not in course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है, क्योंकि मैं अपने घर के लिए वास्तु की सर्विस ले रहा हूं, ना कि बिजनेस के लिए। Not in course और furtherance of business, not in course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। अब यहां पर सेवन वन के अकॉर्डिंग ये सप्लाई नहीं है।
सेवन वन ए के अकॉर्डिंग ये सप्लाई नहीं है। अब जब सप्लाई नहीं है तो पांच लाख रुपया तो फॉरेन कंट्री में जा रहा है, जापान में जा रहा है। मोदी जी आए मेरे पास में, बोले गौड़ साहब, मैंने कहा यस। बोले वास्तु की सर्विस ली आपने? मैंने कहा यस। बोले किससे ली? मैंने कहा मिस्टर है जापान वाले, आपके दोस्त, उन्हीं को बुलाया था मैंने। बोले गौड़ साहब वो तो ठीक है, बट जीएसटी नहीं भरा आपने इस पे। मैंने कहा जीएसटी लगेगा ही नहीं। बोले क्यों नहीं लगेगा? मैंने कहा जी सेवन वन ए में कवर ही नहीं हो रहा है। सेवन वन ए के अकॉर्डिंग सर्विस होना चाहिए तो सर्विस है, कंसिडरेशन होना चाहिए तो कंसिडरेशन भी है, बट इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं है। बोले बट गौड़ साहब उनका तो बिजनेस है। मैंने कहा मोदी जी इंपोर्ट सर्विस के केस में रिसिपिएंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाता है, और मैं जो हूं अपने घर के लिए वो सर्विस ले रहा हूं, बिजनेस के लिए नहीं। बिजनेस के लिए लेता तो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस माना जाता है। मोदी जी बोले अच्छा ऐसा है क्या? मैंने कहा। तो बोले सेवन वन ए में कवर नहीं हो रहा। मैंने कहा नहीं। बोले सेवन वन बी में कवर हो रहा है क्या? मैंने सेवन वन बी क्या होता है? बोले तो पहले बच्चों को बताओ तो सही सेवन वन बी क्या होता है। मैंने रुको रुको देख लेते हैं। ये रहा सेवन वन बी। मैंने कहा ये रहा सेवन वन बी। बोले ये क्या है? बच्चों को समझाओ जरा, लैंग्वेज रीड करो इसकी क्या है। मैंने कहा ये बोलता है इंपोर्टेशन ऑफ सर्विस। अगर कोई सर्विस आप इंपोर्ट कर रहे हैं और एक कंसिडरेशन, जिसके बदले आप कंसिडरेशन देंगे, कंसिडरेशन देंगे, whether or not in course or furtherance of business, वो in course or furtherance of business है या नहीं है, फिर भी उसको सप्लाई मान लिया जाए। इसका मतलब, इसका मतलब अगर ये पॉइंट से हम चलें तो इस पॉइंट के हिसाब से ये जो केस है इसमें कंसिडरेशन तो जा रहा है ना, भले इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं है, ये पूरी की पूरी एक्टिविटी सेवन वन बी के अकॉर्डिंग सप्लाई मान ली जाएगी, सेवन वन बी के अकॉर्डिंग सप्लाई मान ली जाएगी। इसीलिए यहां पर मैंने आपको बोला कि in course of furtherance of business होना चाहिए, बट इस पॉइंट का भी एक एक्सेप्शन है। क्या? जब इंपोर्ट सर्विस का केस हो, बराबर है, उस केस में इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं भी होगा तब भी उसको सप्लाई मान लेंगे, बट शर्त यह है कि कंसिडरेशन होना चाहिए। क्या होना चाहिए? कंसिडरेशन होना चाहिए। ओके, तो इंपोर्ट सर्विस के केस में कंसिडरेशन है तो आंख बंद करके उसको सप्लाई मान लेना, फिर ये मत देखना कि वो आप अपने बिजनेस के काम में ले रहे हो या पर्सनल पर्पस के लिए यूज कर रहे हो। ओके, वापस एक और चीज, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हम किसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे? इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हम किसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे? सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से या रिसिपिएंट के पॉइंट ऑफ व्यू से? तो इधर देखना, इंपोर्ट ऑफ सर्विस के केस में सब रिसिपिएंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, इंपोर्ट ऑफ सर्विस के केस में रिसिपिएंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर वो अपने बिजनेस के काम में ले रहा है उस इंपोर्ट सर्विस को तो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है, और पर्सनल पर्पस के लिए यूज कर रहा है तो not in course or furtherance of business. Okay, लेकिन बाकी सब केस में सप्लायर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाएगा। सप्लायर अगर कोई ऐसी एक्टिविटी कर रहा है जो उसके बिजनेस से रिलेटेड है तो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है, अदरवाइज नहीं। ओके, अब एक और केस लेते हैं।
सेवन वन बी समझ लिया, सेवन वन ए समझ लिया, सेवन वन सी भी समझ लिया। सेवन वन डबल ए क्या होता है सर? ये डबल ए जो है ना, ये अभी मैं नहीं सिखाऊंगा, ये आपको मैं सिखाऊंगा शेड्यूल सेकंड के बाद में, सेकंड के बाद में शेड्यूल सेकंड जब हम पढ़ेंगे उसके पॉइंट से ये रिलेटेड है, तो वहां पे एक पॉइंट डिस्कस करूंगा, उसके बाद मैं यहाँ पे आऊंगा। अभी हाल फिलहाल के लिए आपने जो भी पढ़ा है वो क्या पढ़ा है, आ जाओ, वो आपने पढ़ा सप्लाई। ये सप्लाई किसको मानते हैं? सप्लाई के तीन सेक्शन आपने पढ़े हैं, सेवन वन ए जो तीन कंडीशन बताता है, सेवन वन बी जो इसकी कंडीशन इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है उसका एक्सेप्शन है, और ये सिर्फ इंपोर्ट सर्विस के केस में लगता है, और इंपोर्ट सर्विस के केस में और कंसिडरेशन है तो हमेशा उसको सप्लाई माना जाएगा, चाहे वो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो या ना हो। और एक है seven one C, seven one C without consideration भी सप्लाई माना जाएगा अगर वो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है तो, है तो ओके। और यहाँ पे तीन एक्टिविटी आती है, डी आर पी, ओके। यहाँ पे इंपोर्ट सर्विस ना, यहां तक आपको नेक्स्ट लेक्चर से पहले पढ़ करके रखना है बेटा। नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करेंगे, इसका कोई एक आधा क्वेश्चन, चलो एक आधा क्वेश्चन तो अभी पूछ लेता हूं मैं आपको, क्लिक होता है या नहीं होता मालूम चल जाएगा, ओके। उसके बाद में नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके आगे का पार्ट देखेंगे। सर इसके आगे के पार्ट में क्या देखेंगे बेटा, अभी हमको ये देखना गुड्स का मतलब क्या होता है, फिर हमको देखना सर्विस का मतलब क्या होता है, फिर कंसिडरेशन किसको बोला गया है, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में बिजनेस में क्या क्या कवर किया गया है। तो ये जो अभी हमने पढ़ा है ना, ये सब, ये ये जो सब पढ़ा है बराबर है, इन सब के जो अंदर के वर्ड है उनका ऑपरेशन करना अभी हमारे को। तो चार मेन डेफिनेशन हमको पढ़नी है। फिर हम शेड्यूल फर्स्ट पे जाएंगे, शेड्यूल फर्स्ट का डिटेल एनालिसिस करेंगे, शेड्यूल फर्स्ट के बाद शेड्यूल थर्ड का एनालिसिस करेंगे, फिर उसके बाद हम शेड्यूल सेकंड पे आएंगे, फिर उसके बाद हम कंपोजिट और मिक्स सप्लाई क्या होती है वो डिस्कस करेंगे, तब जाकर के ये चैप्टर कंप्लीट होगा। और इनके पास्ट एग्जाम्स आरटीपी एमटीपी के क्वेश्चंस भी हम साथ के साथ करते जाएंगे, ओके। चलो कुछ क्वेश्चन जो हम लास्ट में करेंगे और कुछ क्वेश्चन साथ के साथ करते जाएंगे। तो एक काम करता हूँ, एक क्वेश्चन मैं रीड पूछ लेता हूँ यहीं पे वर्बली, ध्यान से सुनना बेटा। मान लो मैंने एक, मैं एक टीचर हूं, मैं आपको IDT पढ़ाता हूं, और एक दिन मैंने सोचा कि चलो एक पार्टी रखते हैं। पार्टी रखने के लिए मैंने क्या किया, आप सब लोगों को इनवाइट किया, सारे स्टूडेंट्स को इनवाइट किया, आप लोग मेरे घर पे आए और मेरे घर पे एक एलईडी टीवी था। क्या था? एलईडी टीवी।
ये टीवी मैंने 10 लाख रुपए में खरीदा था, बराबर है, 10 लाख रुपए में ये टीवी मैंने खरीदा था अपने घर के लिए, घर के लिए खरीदा था, एलईडी टीवी था। इस पर मैंने बाकायदा जीएसटी भी पे किया था 1.2 लैक्स का, बट इसका मैं क्रेडिट नहीं ले सकता क्योंकि ये मेरे बिजनेस का नहीं है। बिजनेस के एसेट्स होती तो ही आप सेट ऑफ ले सकते हैं आईटीसी का, अदरवाइज नहीं ले सकते। तो मैंने इनपुट टैक्स क्रेडिट तो लिया ही नहीं इसका, ओके। और ये टीवी जो है मेरे घर पे है, आराम से सब कुछ बढ़िया था। आप पार्टी में आए और आपकी नज़र मेरे टीवी पे थी, एलईडी पे थी, आप बार बार एलईडी देख रहे थे। सर ये एलईडी तो आप मुझे दे दो सर, ये एलईडी तो आप मुझे दे दो सर। और मैंने कहा ये बोले नहीं सर, मैंने कहा ठीक है, मैंने 10 लाख में खरीदा था, तुम 9 लाख रुपया दे दो, तुमने मुझे 9 लाख रुपीज पे किया। तो क्वेश्चन है कि क्या यहां पर इसको सप्लाई माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। तो इधर देख, पॉइंट नंबर 1, 71A के अकॉर्डिंग आते हैं बेटा। 71A क्या बोलता है? 71A बोलता है कि भाई फर्स्ट है सेल या सर्विस कुछ हो रहा है बेस्ट एलडीआर में से, यस सेल कर रहा हूं मैं, पहली कंडीशन पूरी। दूसरा कंसिडरेशन मिल रहा है मुझे, यस 9 लाख रुपीज मेरा कंसिडरेशन है, दोनों कंडीशन पूरी। तीसरी कंडीशन है क्या in course of furtherance of business है? नहीं, एलईडी बेचना मेरा बिजनेस नहीं है, मेरा बिजनेस है teaching करवाना, और ये मेरे बिजनेस से जुड़ी हुई कोई असेट्स भी नहीं है। अगर ये एलईडी टीवी मेरे ऑफिस में लगा होता और इसका जीएसटी मैंने क्लेम कर लिया होता, जीएसटी का सेट ऑफ ले चुका होता, आईटीसी क्लेम कर चुका होता मैं इसका, तो फिर ये मेरी बिजनेस असेट्स होती, फिर मैं अपने बिजनेस असेट्स को बेचता तो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस आता। एलईडी टीवी मेरे घर पे लगी हुई थी, ये मेरे बिजनेस की एसेट्स है ही नहीं, तो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में कवर नहीं होगा। अब 71A तो नहीं लगा सर, 71C लगाए, सी तो विदाउट कंसिडरेशन होता बेटा, इसमें तो कंसिडरेशन भी है हमारे पास में। ओके तो सर 71B लगाते हैं बेटा, 71B इंपोर्ट सर्विस के लिए, तो इंपोर्ट सर्विस का तो क्वेश्चन ही रेज नहीं हो रहा है। तो ये जो केस है जो मैंने बताया आपको, ना 71A में आ रहा है, ना 71B में आ रहा है, ना ही 71C में आ रहा है, तो ये सप्लाई माना ही नहीं जाएगा और इस पे जीएसटी कभी लगेगा ही नहीं। ओके, तो मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट सेशन में इसके आगे की स्टडी के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जय हिंद, जय भारत। हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं सब लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी यहाँ पे बहुत बढ़िया हूं। ना हमारे लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि सप्लाई का मतलब क्या होता है, जिसमें हमने एक सेक्शन डिस्कस किया था, सेक्शन 71A। इस 71A में हमने क्या डिस्कस किया था कि सप्लाई किसको बोला जाता है। तो हमने देखा था कि कुछ एक्टिविटीज जिनको हमने नाम दिया था बेस्ट एलडीआर, ऐसी कुछ एक्टिविटीज हो जिसमें बी का मतलब barter, exchange, sale, service, transfer of business assets, lease, licence, disposal of business assets and rent, बराबर। इनमें से कुछ एक्टिविटीज हो इस टाइप की जिसके बदले कंसिडरेशन मिलता हो और वो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो, तो उसको हम सप्लाई बोलते हैं। और सप्लाई किस चीज की होगी, किसकी सप्लाई होगी तो जीएसटी अट्रैक्ट होता, तो हमने पढ़ा था सप्लाई गुड्स या सर्विसेज की होनी चाहिए तो जीएसटी अट्रैक्ट होगा। तो आज के लेक्चर में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज के लेक्चर में हम सबसे पहले यह डिस्कस करने वाले हैं कि कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है, बिजनेस का मतलब क्या होता है, गुड्स किसको बोला गया है और सर्विस किसको बोला गया है यहां पर। इसका मतलब अगर कोई ऐसी एक्टिविटी जो गुड्स की डेफिनेशन में कवर ही नहीं हो रही है, गुड्स की डेफिनेशन में कवर ही नहीं हो रही, उस पर जीएसटी अट्रैक्ट हो ही नहीं सकता है। या कोई ऐसी एक्टिविटी जो सर्विस की डेफिनेशन में कवर नहीं होती है, गुड्स और सर्विस इनकी डेफिनेशन में कवर नहीं होगी, उस एक्टिविटी पे जीएसटी अट्रैक्ट नहीं होगा। मान लीजिए कोई एक्टिविटी गुड्स और सर्विस की डेफिनेशन में कवर हो चुकी है, हो गई है, लेकिन वो विदाउट कंसिडरेशन है, विदाउट कंसिडरेशन, तो वो सप्लाई की डेफिनेशन में कवर नहीं होगी और उस पर जीएसटी अट्रैक्ट नहीं होगा। हालांकि इसके तीन एक्सेप्शन है जो सेक्शन सेवन वन सी में हम डिस्कस करेंगे या शेड्यूल फर्स्ट में हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर मान लो कंसिडरेशन भी हो गया, गुड्स के डेफिनेशन में कवर हो गई या सर्विस के डेफिनेशन में कवर हो गई और बाकायदा कंसिडरेशन भी मिल रहा है, तो सप्लाई के डेफिनेशन में कवर होने के चांस है। लेकिन अगर वो इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं है, मतलब बिजनेस के डेफिनेशन में कवर नहीं हो रही है, अब उस पर जीएसटी अट्रैक्ट नहीं हो सकता है। तो यही सब चीजें हमको अभी डिटेल में पढ़नी है कि गुड्स किसको बोलते हैं, सर्विस किसको बोलते हैं, कंसिडरेशन क्या है, बिजनेस क्या है। हाँ, नो डाउट इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस का भी एक एक्सेप्शन है, seven one B, importation of service. तो चलो हम शुरू करते हैं सबसे पहले गुड्स के बारे में। गुड्स क्या होता है ना, ये हमारा लास्ट लेक्चर का सेवन वन, सेवन वन बी हमने डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में। Seven one C, the activities specified in schedule first made or agreed to be made without consideration if in course or furtherance of business. Sir seven one double A बाकी है, मैंने क्या बोला वो सेकंड शेड्यूल के बाद डिस्कस करेंगे हम, ओके ना। सेवन वन सी जो है आपने लास्ट लेक्चर में जो डिस्कस किया, तो लास्ट लेक्चर में आपने सेवन वन सी जो डिस्कस किया उसका की था डीआरपी।
जिसमें परमानेंट ट्रांसफर या disposal of business assets where input tax credit has been availed, वो हमने डिस्कस किया। सेकंड, रिलेटेड पार्टी या डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में कोई ट्रांजैक्शन हो रहे हैं। Third, supply of goods between principal and agent. तो उनको हल्का फुल्का हमने डिस्कस किया है। अब आप ये वाली चीज पढ़ने की कोशिश अभी मत करना, ये आपको मैं तभी समझाऊंगा जब प्रिंसिपल एजेंट को हम डिटेल में शेड्यूल फर्स्ट में डिस्कस करेंगे। आ जाओ, अब हम पढ़ रहे हैं डेफिनेशंस। सबसे पहले आते हैं गुड्स एंड सर्विसेज। उसमें हम गुड्स को डिफाइन करते हैं। सेक्शन 2 सबसेक्शन 52 गुड्स का है ना। गुड्स के बारे में इन्होंने क्या बोला, every kind of movable property, every kind of movable property. अब इन्होंने जो वर्डिंग्स यूज की है उसका ऑपरेशन करते हैं। आओ इधर ना, शुरू करते हैं आज का लेक्चर। इनके डेफिनेशन के हिसाब से जो मूवेबल प्रॉपर्टी है या मूवेबल थिंग्स है वही गुड्स होगा। इसका मतलब अगर कोई इमूवेबल थिंग्स है या इमूवेबल प्रॉपर्टी है, क्या वो गुड्स होगी? इस डेफिनेशन के हिसाब से तो बिल्कुल भी नहीं होगी, बिल्कुल भी नहीं होगी। इसका मतलब अगर मैं सेल करता हूं एसी या कार, बराबर है, ये सब मूवेबल थिंग्स है, बराबर, ये गुड्स मानी जाएगी। बट अगर मैंने सेल किया, सेल ऑफ लैंड, ये मूवेबल है, ये मूवेबल है। सेल ऑफ बिल्डिंग इमूवेबल है, तो ये गुड्स की कैटेगरी में कवर नहीं हो सकता है। नाउ अब यहां पे एक सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो एक जगह पे आ गया। जब ये डेफिनेशन फ्रेम हुई थी तब वो चैलेंज किस चीज को लेकर के आया था, जरा समझो। हुआ क्या था, मेरी खुद की खेती थी, मैं खेती करता था। ये जो शुगर केन दिख रहा है ये गन्ने की खेती है, जो मैंने शुरू की है गन्ने की खेती। यहाँ पर ये गन्ने की खेती है जो मैंने शुरू की। अच्छी खासी मेरी फसल उग रही थी, अभी उगी नहीं है, शुरुआत हुई है, उगने वाली है। और एक दिन एक बिजनेसमैन, ये जिसका नाम है मिस्टर घनश्याम, ये मिस्टर घनश्याम मेरे पास में आते हैं और आकर के मुझे बोलते हैं, सर तो मुझे आपके ये शुगर केन पसंद आया और ये मैं खरीदना चाहता हूं। मैंने कहा भाई अभी तो उगे भी नहीं है, पहले थोड़ा उगने दे, बड़े होने दे, उसके बाद तुम ले लेना। बोले गौड़ साहब एक रिस्क है, क्योंकि ये जब बड़े होंगे, ये जब बड़े होंगे उसके बाद किसी और को बेच दिया तो आपने, किसी और को सेल कर दिया तो मैं कहां जाऊंगा। यार बात तो तेरी भी सही है यार। बोले एक काम करते हैं। मैंने कहा क्या? बोले हम अभी एक डील कर लेते हैं।
मैंने कहा कैसी डील? बोले ये शुगर केन तीन चार महीने में बड़े हो जाएंगे। मैंने कहा यस। बोले तीन चार महीने के बाद ये आप मुझे सेल करोगे, किसी और को नहीं दोगे, पैसा मैं अभी दे देता हूं। अब मेरे और इनके बीच में एक डील हो गई, हम दोनों के बीच में एक डील हुई। डील कितनी हुई? दस लाख रुपए की। इन्होंने मुझे दस लाख रुपया दे दिया और डील क्या हुई कि जब से ये शुगर केन बड़े होंगे मैं कट करके इनको सप्लाई करूं। अब जब ये दस लाख रुपया मुझे दिया तो एक क्वेश्चन आ गया कि क्या ये सप्लाई माना जाएगा? क्योंकि सप्लाई के लिए हमने क्या बोला भाई, सप्लाई गुड्स की या सर्विस की होनी चाहिए। अब गुड्स की डेफिनेशन अभी हमने क्या पढ़ी, जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है वो गुड्स हो ही नहीं सकता है, मूवेबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए। अब शुगर केन तो मूव ही नहीं हो रहा, तो मूव कैसे करेंगे हम? अब क्या इसको मूवेबल प्रॉपर्टी माना जाएगा? क्या इसको मूवेबल थिंग्स माना जाएगा? क्या इसको गुड्स की डेफिनेशन में कवर किया जाएगा? ये तो एक छोटा सा एग्जाम्पल है। एक और एग्जाम्पल, मैं मान लो खेती करता हूं, बराबर है, ये क्रॉप्स उगा रहा हूं मैं, क्रॉप्स पूरी जमीन से अटैच है, पूरी क्रॉप्स जमीन से अटैच है, और ये क्रॉप्स अभी निकली नहीं है, पूरी ग्रोइंग क्रॉप्स है, और मैं ये आपको बेच देता हूं, अभी तोड़ी नहीं है मैंने, जमीन में लगी हुई है, आपको सेल कर देता हूं कि भाई इन चार महीने की जो फसल है वो आपकी। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, ग्राउंड नट्स में मूंगफली उगा रहा हूं, मूंगफली के बीज वगैरह डाल दिए, मूंगफली का पौधा निकला है, ये पौधे निकला है मूंगफली के, ये सारे पौधे निकल आए। निकलने के बाद आप आते हो मेरे पास में और आपने आकर के मुझे बोला सर, मैंने कहा यस, बोला सर ये पूरा खेत हमें दे दो, जमीन नहीं बेच रहा हूं, खेत नहीं बेच रहा हूं, खेत की फसल बेच रहा हूं। मैंने कहा मतलब? आपने बोला सर इन चार महीने में ये जो मूंगफली की फसल उगेगी ये हमारी होगी, आज आप पैसा बोल दो हम पैसा दे देते हैं। मैंने कहा ओके। अब ये ग्रोइंग क्रॉप्स है जो मैंने आपको सेल कर दी है, सेल कर दी है, इसको क्या बोलेंगे? गुड्स माना जाएगा या नहीं माना जाएगा? अगर ये गुड्स नहीं है तो क्या इस पर जीएसटी लगेगा या नहीं लगेगा? ये इससे क्वेश्चन आ रहा है। तब गवर्नमेंट को भी रियलाइज हुआ, यार एक बात बताओ, बोले इसको गुड्स में डाल देते हैं बेटर रहेगा। तो गवर्नमेंट आए, मोदी जी आए मेरे पास में, बोले मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मैंने कहा जी मैं एक ही हूं। बोले कि गौड़ साहब ये जो फसल है इसको हम गुड्स मानेंगे। मैंने कहा क्यों, क्यों गुड्स मानोगे? मूवेबल है क्या ये, मूवेबल है क्या? बोले नहीं। तो मैंने कहा फिर क्यों? बोले कारण है, चार महीने बाद आप इसको बेचोगे वो फसल। मैंने कहा, बोले एक बार के लिए भूल जाओ कि आपके और इसके बीच में कोई अग्रीमेंट हुआ आज, भूल जाओ। मैंने कहा भूल गया। बोले अब ये मानो कि चार महीने पूरे हो गए। मैंने कहा मान लिया। बोले आप क्या करोगे? मैंने कहा मैं फसल कट करूंगा, फसल काट लूंगा मैं, काटने के बाद आप इसको बेचोगे? मैंने कहा हाँ। बोले तब ये मूवेबल है या नहीं है?
उनका तब तो है मूवेबल, तो इसका मतलब तब दस लाख रुपए में बेचोगे तब सप्लाई माना जाएगा, गुड्स माना जाएगा इसको। मैंने कहा तब तो गुड्स माना जाएगा इसको। बोले तो फिर अभी गुड्स क्यों नहीं मानते? तब उन्होंने गुड्स की डेफिनेशन में कुछ चीजें इंक्लूड की है, कुछ चीजें इंक्लूड की है। तो गुड्स की डेफिनेशन जब फ्रेम हो रही थी तो इतना ही था, any kind of movable things. उसके बाद उनको लगा कि ये कुछ चीजें जो मूवेबल अभी नहीं है बट बाद में फ्यूचर में कट करके किसी को दी जाएगी, तो बोले इनको भी डेफिनेशन में ऐड करो। तब जाकर के एक गुड्स की डेफिनेशन तैयार हुई। और गुड्स की डेफिनेशन क्या बनी, इधर आओ। गुड्स की डेफिनेशन कुछ इस तरह की आई, any kind of movable things includes, क्या क्या चीजें इंक्लूड की जा रही है इधर देखना। पहला एक्शनेबल क्लेम, इसमें एक्शनेबल क्लेम आएगा। एक्शनेबल क्लेम क्या है वो भी समझना है। सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में एक्शनेबल क्लेम को कवर नहीं किया गया है गुड्स के अंदर, बट यहां पर जीएसटी में गुड्स में एक्शनेबल क्लेम भी कवर हुआ है। ग्रोइंग क्रॉप्स या grass and things attached to a forming part of the land which are agreed to be served before supply or under a contract of supply. कोई ऐसी फसल, कोई ऐसी चीज जो जमीन से वॉल से अटैच है, जिसको अलग करके बाद में बेचा जाएगा, ऐसा कोई अग्रीमेंट है तो वो भी गुड्स की डेफिनेशन में कवर होगी। आपके घर में एसी लगा हुआ होगा या फैन लगा हुआ होगा, आप अभी देखोगे तो वो मूवेबल नहीं है, बट उसको डिटेच करके, डिसअसेंबल करके उसको किसी और को दे सकते हो, और वो आदमी जिसको आपने दिया है वो उसको वापस यूज भी कर सकता है उसी फॉर्म में, बराबर है। तो उसको क्या बोला जाता है, मूवेबल, वो भी मूवेबल होगी। ओके सर, ये तो समझा ग्रोइंग क्रॉप, ग्रास वाला भी आपने चलो समझा दिया, बट ये एक्शनेबल क्लेम क्या होता है, ये क्या है एक्शनेबल क्लेम, बोलते किसको है? हमने इंटर में भी इसको थोड़ा बहुत पढ़ा, फाउंडेशन में भी थोड़ा बहुत पढ़ा, बट अक्सर भेजे मैंने गुस्सा कि एक्शनेबल क्लेम बोलते किसको है, क्या ये एक्शनेबल क्लेम? एक्शनेबल क्लेम को अगर मैं सिंपल वे में समझाऊं तो मैं यूं बोल सकता हूं, एक्शनेबल क्लेम एक ऐसी सिचुएशन जिसमें पैसा जाना फिक्स है, रिकवर होना रिस्क है। एक ऐसी सिचुएशन जिसमें पैसा आपके पॉकेट से जाएगा ये फिक्स है, बट वो रिकवर होगा या नहीं होगा ये रिस्क है, उसी को एक्शनेबल क्लेम बोलते हैं। लेमन लैंग्वेज में समझा रहा हूं। एग्जाम्पल देखना, आप देखो मिडिल क्लास आदमी हूं मैं तो, बराबर है। मैंने भी सोचा कि यार रातों रात करोड़पति बन जाए कितना बढ़िया होगा। फिल्मों में देखते हैं एक गरीब आदमी जाता है, उसको सड़क पर एक लॉटरी का टिकट मिलता है, उसको लॉटरी लग जाती है, वो करोड़पति बन जाता है रातों रात। चलो हमारे को सड़क पर नहीं मिला, खरीद लेंगे। मैं गया लॉटरी वाले के पास, मैंने जाकर के बोला भाई साहब एक लॉटरी का टिकट। उन्होंने बोला गौड़ साहब पाँच सौ रुपया लगेगा। अब पाँच सौ रुपया मैंने लॉटरी के टिकट के लिए दे दिया उनको। ये पांच सौ रुपया जाना फिक्स है, ये पांच सौ रुपया जाना फिक्स है, बट ये मुझे रिकवर होगा या नहीं होगा ये रिस्क है, क्योंकि लॉटरी लगी तो रिकवर होगा, नहीं तो नहीं भी होगा। मतलब जुआ, समझ में आया, जुआ। तो ये लॉटरी का टिकट एक्शनेबल क्लेम है, लॉटरी। एक और एग्जांपल, हॉर्स रेसिंग हो रही थी, घोड़ों की दौड़, हॉर्स रेसिंग। जब हॉर्स रेसिंग हो रही थी तो उस केस में मैंने भी सोचा कि चलो रेस में पैसा लगा देते हैं। मैंने दस हजार रुपया घोड़े के एक घोड़े के ऊपर लगा दिया। ये दस हजार रुपया जाना फिक्स है, बट ये रिकवर होगा मुझे या नहीं होगा ये रिस्क है। घोड़ा जीता तो रिकवर होगा और शायद ज्यादा भी हो, नहीं जीता तो डूबेगा मेरा पैसा, नहीं जीता तो डूबेगा मेरा पैसा, तो रिस्क है। समझ में आया? एक और केस ले लेते हैं, जनरल इंश्योरेंस क्लेम। अब इधर देखना ये कैसे, मैंने अपनी गाड़ी का एक इंश्योरेंस करवा लिया, कार का। ये मेरी कार है, मैंने कहा भाई इंश्योरेंस करवा लेते हैं इसका। इसका मैंने एक इंश्योरेंस करवा लिया। इंश्योरेंस के लिए मैंने दस हजार रुपया दिया प्रीमियम, टेन थाउजेंड प्रीमियम पे किया। अब ये दस हजार रुपया जाना फिक्स है, बट रिकवर कब होगा? जब मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट होगा, उस टाइम पे रिकवरी होगी। और अगर मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट नहीं हुआ, बराबर ये एक साल का पॉलिसी था, साल भर में गाड़ी का एक्सीडेंट नहीं हुआ तो ये मेरा पैसा डूब गया, कुछ नहीं मिलेगा मुझे। जाना फिक्स है, रिकवर होना रिस्क है। ट्रांसफर ऑफ अनसिक्योर्ड डेट, एक और example, transfer of unsecured debt. Sir ये क्या होता है ट्रांसफर ऑफ अनसिक्योर्ड डेट? इधर देखना बेटा, मैं प्रोफेसर हूं, मैं आप लोगों को IDT पढ़ाता हूं। मेरे काफी सारे स्टूडेंट्स हैं जो मेरे डेटर हैं। कितने स्टूडेंट, मान लो हजार स्टूडेंट की फीस आनी अभी बाकी है, थाउजेंड स्टूडेंट्स की फीस आनी बाकी है।
मेरी फीस है मान लेते हैं दस हजार रुपये, टेन थाउजेंड, बराबर है। मतलब इन शॉर्ट देखा जाए तो एक करोड़ रुपया मेरा अभी मार्केट में फंसा हुआ है, जो मैं अपने स्टूडेंट से, आप लोगों से मांगता हूं, बराबर वन करोड़ रुपीस। आज मुझे पैसों की जरूरत पड़ गई और ये सब अनसिक्योर्ड डेट है मेरा। देखा जाए तो अनसिक्योर्ड देखा जाए तो आप जितने भी डेटर हो, कोई किसी की सिक्योरिटी नहीं है मेरे पास में। आप बोल भी सकते हो कि सर सॉरी सर पैसा नहीं है सर, अभी तो नहीं दे पाएंगे सर, सीए बनने के बाद में दे देंगे ना सर, आगे थोड़ी जा रहे हैं सर। तो अब उस केस के अंदर, उस केस के अंदर मैं क्या कर सकता हूँ? ना तो आपने कोई ज्वेलरी रखवाई मेरे पास में गिरवी, ना कोई आपने अग्रीमेंट साइन किया मेरे साथ में कि अगर नहीं तो मैं आपसे वसूल करूँ, कोर्ट वसूल करके देगा, कोई सिक्योरिटी वगैरह कुछ भी नहीं है, ना कोई गारंटी गारंटर है, ना कोई बैंक ने गारंटी दी कि महेश भाई अगर स्टूडेंट ने पैसा नहीं दिया तो हम देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है, पूरा अनसिक्योर्ड है। एक करोड़ रुपया। अब मुझे पैसों की सख्त जरूरत पड़ी, सख्त जरूरत पड़ी। मैं गया, मेरे दोस्त हैं मिस्टर सचिन, ये सचिन है, मैं इनके पास में गया। मैंने कहा यार सचिन, बोला, मैंने कहा मुझे पैसों की सख्त जरूरत है अभी, तो मुझे एट्टी लैक्स रुपीस दोगे क्या? एट्टी लैक्स रुपीस मैं तुमको अपने सारे डेटर दे देता हूं, सारे डेटर। अब इधर सचिन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से? सचिन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना। सचिन मुझे, ये मैं हूं एमजी, सचिन मुझे एट्टी लैक्स रुपीस दे रहा है, तो एट्टी लैक्स रुपीस सचिन की पॉकेट से जाना फिक्स है, फिक्स है। अब मैंने अपने डेटर सचिन को दे दिए सारे कि सचिन भाई दो महीने में ये स्टूडेंट सारे पैसे देंगे, आप ले लेना इनसे। सचिन को कितना मिलेगा? एक करोड़। बट इसकी क्या गारंटी है कि एक करोड़ मिलेगा? हो सकता है कई स्टूडेंट बोल दे पैसा ही नहीं है, कई स्टूडेंट बेड डेट हो जाए। तो सचिन की पॉकेट से एटी लैक्स जाना फिक्स है, बट ये एटी लैक्स रिकवर होना रिस्क है। तो ये अनसिक्योर्ड डेट को ट्रांसफर करना, unsecured debt, transfer of unsecured debt, ये भी अपने आप में एक एक्शनेबल क्लेम है, ये भी एक्शनेबल क्लेम है। समझ में आया? तो सर एक बात बताओ, बाकी सब तो ठीक है, इनको गुड्स क्यों माना गया है? गुड्स मानने की क्या जरूरत थी? कारण है, इनको अगर गुड्स नहीं माना जाता तो बहुत बड़ा ब्लंडर हो जाता। बहुत ही कम लोग इस चीज के लॉजिक को समझ पाए कि इसको गुड्स क्यों माना गया है। इधर देखना, इसको गुड्स मानने के पीछे का कारण। जब डेफिनेशन फ्रेम की गई थी ना बेटा, डेफिनेशन क्या थी कि जीएसटी क्या है? GST is a tax imposed on supply of goods oblique services oblique both.
बराबर है, फॉर कंसिडरेशन, यही था। जस्ट थिंक, मैं लॉटरी करता हूं, मैं गैम्बलिंग करता हूं, हॉर्स रेसिंग में पैसा लगाता हूं, सट्टा, सब चीजें हो रही है। अब हॉर्स रेसिंग तो लीगल है इंडिया में, हॉर्स रेसिंग लीगल है, वहां पे पैसा लगा सकते हो। क्रिकेट का सट्टा लीगल नहीं है, हॉर्स रेसिंग लीगल है, लॉटरी लीगल है इंडिया में, तो ये सब चीजें लीगल है। अब इन चीजों को गवर्नमेंट प्रमोट कर रही है, अगर इन पे जीएसटी नहीं लगता है तो, तो ये प्रमोट ही हो रही है ना, जीएसटी नहीं लगेगा तो। अब इन पे जीएसटी लगाने के लिए वो इस डेफिनेशन में कवर होना चाहिए। अब लॉटरी और एक्शनेबल क्लेम, ये जो है ना आपके एक्शनेबल क्लेम, ये actionable claim sales of goods act के अकॉर्डिंग गुड्स की डेफिनेशन में ही नहीं है। सेल्स ऑफ गुड्स में गुड्स की डेफिनेशन में ही कवर नहीं है। तो जब गुड्स की डेफिनेशन वहां से कॉपी की हम लोगों ने, तो हमको लगा कि यार इस डेफिनेशन में लॉटरी वगैरह तो कवर ही नहीं है, इसका मतलब लॉटरी पे तो कभी जीएसटी लगेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि लॉटरी गुड्स में कवर नहीं है, लॉटरी सर्विस में कवर नहीं है, इधर भी कवर नहीं है, और इन्हीं की सप्लाई होगी, गुड्स या सर्विस इन्हीं की सप्लाई होगी तो ही जीएसटी अट्रैक्ट होगा। तो इसका मतलब lottery, betting, gambling, horse racing, ये सब जो गलत आदतें हैं वो जीएसटी के दायरे से बाहर हो जाएगी। तब गवर्नमेंट ने डिसाइड किया नहीं, बाहर तो नहीं होने देंगे इनको। बोले तो फिर क्या करेंगे? बोले इनको एक काम करो, गुड्स की डेफिनेशन में डाल दो, गुड्स की डेफिनेशन में डाल दो, बोल दो कि भाई हमारे जीएसटी के हिसाब से इनको गुड्स माना जाएगा, तब जाकर के ये गुड्स की डेफिनेशन में आई। ओके, चलो वापस आ जाओ जरा, देखते हैं गुड्स में क्या क्या इंक्लूड है। Actionable claim, example transfer of unsecured debt, insurance debt, right to arrears of rent, growing crops, ये शुगर केन वाला एग्जाम्पल हमारा। ओके, चलो अब एक काम करते हैं, गुड्स की डेफिनेशन डेफिनेशन में से किन किन को एक्सक्लूड किया गया है, किन किन को एक्सक्लूड किया गया उनके बारे में देखते हैं। ओके, गुड्स की डेफिनेशन में एक्सक्लूड किया गया मनी को। मनी गुड्स की डेफिनेशन का पार्ट ही नहीं है, उसको गुड्स में कवर नहीं किया गया, इवन सर्विस भी नहीं माना गया मनी को। दूसरा सिक्योरिटीज, सिक्योरिटीज मतलब शेयर, डिबेंचर वगैरह ये सब। अब आते हैं हम इनका ऑपरेशन करते हैं, मनी को गुड्स क्यों नहीं माना गया ना। अब आते हैं सबसे पहले हम मनी के बारे में। मनी को क्यों जीएसटी के दायरे से बाहर किया गया है, क्यों उसको गुड्स नहीं माना गया है या सर्विस नहीं माना गया, उसके पीछे का कारण क्या है? वो कारण समझने से पहले आपको एक एग्जाम्पल समझना होगा, बराबर है। तो एग्जाम्पल हम एक काम करते हैं, ये वाला समझाता हूं मैं एक एग्जाम्पल।
इस एग्जाम्पल पे आते हैं, ध्यान से सुनना यहाँ पर। ये मोबाइल, ये सॉरी, ये एक लैपटॉप की शॉप है, एक मोबाइल की शॉप है, बराबर है। ये शॉप मान लो मेरी है, ये शॉप सचिन की है। ओके ना, सचिन मुझे एक मोबाइल फोन देता है, बदले में मैं उसको लैपटॉप देता हूँ। हमने क्या पढ़ा था जरा देखना, पहले मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं कि वो सप्लाई माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। तो सप्लाई की तीन कंडीशन हमने देखी थी, क्या बेस्ट एलडीआर में कवर होना चाहिए, तो मेरा केस जो है बार्टर में कवर हो रहा है, क्यों? क्योंकि मैं गुड्स दे रहा हूँ और बदले में गुड्स ले रहा हूँ, बराबर है, तो बार्टर में कवर हो गया केस। दूसरा कंसिडरेशन होना चाहिए, तो कंसिडरेशन मेरे यहाँ पे क्या हो गया, गुड्स, बदले में मुझे क्या मिल रहा है, मैं लैपटॉप दे रहा हूँ, बदले में मुझे मोबाइल फोन मिल रहा है, तो मोबाइल गुड्स है, ये गुड्स क्या हो गया, कंसिडरेशन। कौन सा गुड्स, मोबाइल। तीसरा, ये मेरा बिजनेस होना चाहिए, इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, सप्लाई मानी जाएगी, राइट ना। सचिन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, इसका केस भी बार्टर में कवर होगा। दूसरा, इसको भी कंसिडरेशन मिल रहा है। कंसिडरेशन क्या है, इसने मुझे सेलफोन दिया, बदले में इसको क्या मिला, लैपटॉप, लैपटॉप मिला, तो ये उसके लिए कंसिडरेशन है। कंसिडरेशन क्या किस फॉर्म में मिल रहा है, गुड्स की फॉर्म में, ओके, गुड्स की फॉर्म में ना, और ये इसका बिजनेस है। अब यहां पर मान लेते हैं एक पल के लिए, एक पल के लिए मोबाइल की बजाय मनी अगर मुझे मिल रही होती तो क्या होता। अब इधर देखना, पहले मोबाइल वाले केस में वापस से एक बार आ जाओ, एक चीज और बता देता हूं। मोबाइल वाले केस में दोनों के लिए सप्लाई हो रहा है। सचिन मुझसे मोबाइल पे जीएसटी कलेक्ट करता और मैं सचिन से लैपटॉप पे जीएसटी कलेक्ट करूंगा, तो मैं उसको लैपटॉप दे रहा हूं, बराबर है, मानते हो इस चीज को। मान लो अगर मोबाइल की जगह मनी होती है और मनी को गुड्स मान लिया जाता, मनी को क्या मान लिया जाता, गुड्स, तब कितना बड़ा ब्लंडर होता है। ये देखो कैसे होता था ब्लंडर, ये देखो, ये मैं हूं एमजी, ये आप हो सचिन, मैं आपको लैपटॉप दे रहा हूं, लैपटॉप क्या है, गुड्स, आप मुझे कैश दे रहे हो रुपीज वन लाख। अगर इसको गुड्स की डेफिनेशन में डाल देते, अगर एक्सक्लूड नहीं करते, तो ये क्या हो जाता, गुड्स। इसका मतलब ये बार्टर वाला केस जैसा हो जाता, मैं आपको गुड्स दे रहा हूं, आप मुझे गुड्स दे रहे हो। अब मैं लैपटॉप अगर आपको बेचता, मैं आपसे जीएसटी चार्ज करता, आप मुझे पैसा दे रहे हो और अगर ये पैसा गुड्स की डेफिनेशन में चला जाता तो आप भी मुझसे जीएसटी चार्ज करते, बराबर है। मतलब मैं आपको लैपटॉप दे रहा हूं और मैं आपको बोलता हूं जी लाओ एक लाख रुपया प्लस जीएसटी, और आप मुझे क्या बोलते हो, ओके ये लो एक लाख रुपया ये जीएसटी, अब देखो ये गुड्स है, तुम इस पे हमें जीएसटी पे करो। अच्छा, फिर मैं तुमको जीएसटी पे करता हूं उस पर, और मैं तुमको क्या बोलता, देखो जी मैं तुमको जीएसटी दे रहा हूं, पर जीएसटी तो मनी की फॉर्म में दे रहा हूं, और मनी क्या है, गुड्स है, लाओ इसके ऊपर तुम जीएसटी दो। फिर तुम वापस जीएसटी देते, तुम मुझे क्या बोलते, अरे देखो जी हम आपको जीएसटी दे रहे हैं बट ये तो गुड्स है, मनी की फॉर्म में ना, मनी तो गुड्स है, तो लाओ इसके ऊपर तुम जीएसटी दो। तो ये चक्र तो चलता ही रहता, तुम मुझे जीएसटी देते मैं तुम्हें देता, तुम मुझे देते मैं तुम्हें देता, तुम मुझे देते मैं तुम्हें देता, ये तो कभी खत्म ही नहीं होता। क्यों? क्योंकि मनी गुड्स है। तो गवर्नमेंट ने बोला यार मनी को गुड्स के डेफिनेशन से बाहर करो, ये प्रॉब्लम खड़ी करेगा, ये प्रॉब्लम खड़ी करेगा। तो मनी को गुड्स और सर्विस दोनों की डेफिनेशन से बाहर कर दिया, इसको गुड्स और सर्विस दोनों ही नहीं माने जाएंगे। अब यहां पर मनी के अंदर क्वेश्चन आया कि क्या माना जाएगा, मनी किसको बोलेंगे? तो मनी किसको बोला जाता है, जरा आ जाओ। जब मनी का केस आया बेटा, तब ये बोला गया कि भाई मनी के अंदर उस करेंसी को कवर किया जाएगा जो करंट में मार्केट में प्रचलित है या चलती है, बराबर, जो प्रचलित है मार्केट में, जिसमें डील होती है, जिसमें कैश हो सकता है, नोट वगैरह जो होते हैं वो, कॉइन्स हो सकते हैं जिनमें डील होती है, उसके अलावा चेक, प्रोमिसरी नोट, ये सब मनी का पार्ट माना जाएगा, ये सब मनी माने जाएंगे। ओके, अब मनी क्या नहीं माना जाएगा, कौन सी चीजों को मनी नहीं मानेंगे? बोले वो कॉइन्स या वो करेंसी जो अभी प्रचलन में नहीं है, जो अभी मार्केट में नहीं चलती है, लाइक हजार का नोट और 30 सितंबर के बाद में 2000 का नोट, बराबर है, वो फिर मनी नहीं माने जाएंगे। तो इधर देखो बेटा, एग्जाम्पल के लिए ये जो है ना, ये ये एक पैसा, दो पैसा, तीन पैसा, दस पैसा, पांच पैसा, ये पांच पैसा 1977 का बना हुआ है, दस पैसा, दस पैसा 1965, सॉरी हाँ 65 का, 1970 का 20 पैसा, ये 83 का 20 पैसा, ये अभी मार्केट में नहीं चलते हमारे। इनको हम बोलते हैं एंटिक कॉइन्स, एंटिक करेंसी। ये एंटिक कॉइन्स जो है या एंटिक आइटम्स जो है, ये गुड्स माने जाएंगे, इनको आप गुड्स बोलोगे। क्यों? क्योंकि ये मनी की डेफिनेशन में कवर नहीं होते। इसको बोलते हैं मनी जिसकी वैल्यू न्यूमिस्मेटिक वैल्यू है। न्यूमिस्मेटिक वैल्यू मतलब न्यून। अब वो बोला जाता है न्यून कि मतलब मनी के रूप में इसकी कोई वैल्यू नहीं है, बट ये बहुत कीमती होता है। आज लाखों रुपया मिलता है इनका, देखा जाए तो एंटिक कॉइन्स का। तो ये सब एंटिक कलेक्शन में चले गए हैं। ओके ना।
दूसरा, ये 500 का नोट मनी है, 100 का नोट मनी है, चेक मनी है, इन सबको मनी माना जाता है और ये गुड्स नहीं होंगे। नो गुड्स नो सर्विस। क्यों? क्योंकि ये मनी की डेफिनेशन में कवर हो रहा है, ये नो मनी। शेयर सर्टिफिकेट यहाँ पे सेबी के प्रोविजन एप्लीकेबल होते हैं, इसलिए इसको जीएसटी से बाहर ही रखा गया है। अब यहाँ पे क्या क्या कवर होते हैं आपके? Share, debenture, mutual fund, mutual fund जो होते हैं वो भी आएंगे, डेरिवेटिव्स, ये सब जो है आपके शेयर की कैटेगरी में आते हैं, शेयर एंड सिक्योरिटीज की कैटेगरी में, और इनको सबको बाहर रखा गया है इसके डेफिनेशन से, गुड्स और सर्विस के डेफिनेशन से। तो ये भी ना गुड्स है ना सर्विस है, no goods no services. Okay, समझ में आया? तो आओ जरा रीड कर लेते हैं। मनी, मनी एक्सक्लूड है गुड्स के डेफिनेशन से भी और सर्विस के डेफिनेशन में भी, but shall not include any currency that is held in numismatic value. कोई भी ऐसी करेंसी कवर नहीं होगी जो न्यूमिस्मेटिक वैल्यू की होती है। Securities, sale, purchase of shares, debenture, derivatives, bonds, scrips, mutual fund, rights और इंटरेस्ट इन सिक्योरिटीज, ये सब मनी के डेफिनेशन में, सॉरी ये सब गुड्स और सर्विस के डेफिनेशन में कवर नहीं होंगे। चलो, और ये सब आपने एसएफएम में पढ़ा भी होगा, एफएम एसएफएम जो आप पढ़ते हो उनमें भी ये चीजें हैं। अब बारी आती है सर्विस क्या होता है। सर्विस के डेफिनेशन सेक्शन 2 सब सेक्शन 102 में बताई गई है। आज आप जरा देखते हैं सर्विस के डेफिनेशन में क्या क्या चीजें कवर की गई है। सर्विस के डेफिनेशन इन्होंने क्या बोला, एनीथिंग अदर देन गुड्स। चलो आओ ऑपरेशन करते हैं इसका। सर्विसेज की डेफिनेशन क्या बनाई इन्होंने, एनीथिंग अदर देन गुड्स। अब इधर देखते हैं अगर, तो ध्यान से सुनना, AC, car, teaching, land.
बिल्डिंग। अब इधर देखना बेटा, मैं अगर एसी में डील करता हूं, एसी बेचता हूं, तो हम उसको क्या मानेंगे? गुड्स। मैं अगर कार बेचता हूं तो कार मूवेबल थिंग्स है, कार भी किस में चले जाएगी? गुड्स। मैं अगर teaching की सर्विस दे रहा हूं, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, बराबर है, तो ये क्या हो जाएगा? सर्विसेज। अब मैं आपको लैंड बेचता हूं, सेल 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 कर रहा हूं, अब ये क्या होगा सोचो। मैं आपको जमीन बेच रहा हूं, मेरा बिजनेस है, ये देखो ये जमीन है, मैंने ये जमीन खरीदी है। जमीन खरीदने के बाद मैंने इसमें छोटे छोटे प्लॉट कट किए हैं, ये छोटे छोटे प्लॉट कट किए मैंने 16 प्लॉट। इनमें से ये वाला पार्ट मैं बेच चुका हूं और ये अभी बेचने बाकी है, मेरा बिजनेस है ये। अब आप आए, आपको मैंने ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये पार्ट मैंने आपको सेल किया है 2 करोड़ रुपए में। कितने में? 2 करोड़ रुपीस में ये वाला पार्ट सेल किया। अब आप मुझे सिर्फ और सिर्फ इतना बताओ, आप मुझे सिर्फ और सिर्फ इतना बताओ कि 2 करोड़ में ये वाला पार्ट अगर मैंने आपको सेल किया है तो मैंने आपको क्या दिया? गुड्स दी या सर्विस दी है? सर लग तो यही रहा है कि आपने गुड्स दिया है, बट गुड्स कैसे हो सकता है बेटा? गुड्स की डेफिनेशन क्या है? Any kind of movable things. Land movable तो नहीं है, बराबर है, तो ये गुड्स तो नहीं हो सकती। तो सर क्या करेंगे, ये ऑटोमेटिक सर्विस की डेफिनेशन में चली गई है। अगर हम सर्विस की ये वाली डेफिनेशन देखते हैं तो सर्विस क्या बोलता है? Anything other than goods. Goods के अलावा हर चीज सर्विस है, गुड्स के अलावा हर एक चीज सर्विस है। इसका मतलब इस डेफिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जाते हैं तो बेटा ये तो सर्विस हो गई, उस हिसाब से तो बिल्डिंग बेचना भी सर्विसेज हो गया। बट अपने दिल पे हाथ रखो और बताओ कि क्या ये सर्विस है क्या? मैं अगर जमीन बेच रहा हूं, क्या ये सर्विस है क्या? नहीं। आपका दिल, आपका जमीर बोल देगा नहीं यार ये सर्विस तो नहीं है। बट करें क्या, इस डेफिनेशन की वजह से ऑटोमेटिक सर्विस की कैटेगरी में चली गई है, क्योंकि सर्विस की डेफिनेशन क्या है? Anything other than goods. तब गवर्नमेंट को अपनी गलती रियलाइज हुई, अरे यार ये क्या कर दिया हमने, तो घोर पाप हो गया। बोले इस पाप का प्रायश्चित कैसे करें? बोले गौड़ साहब को बुलाओ। मुझे बुलाया, मोदी जी अमित शाह वगैरह बैठे थे।
गंगा जल रखा हुआ था वहां पर। मैंने कहा ये किस लिए? बोले पापों से मुक्ति पाने के लिए, थोड़ा थोड़ा आप दो ब्राह्मण देवता हो, आप आपके हाथों से लेंगे तो मुक्ति प्राप्त हो जाएगी, हमारे पाप जो है वो धुल जाएंगे। मैंने कहा पाप क्या किया? बोले एक डेफिनेशन बना दी हमने सर्विस की, जिसमें लिख दिया एनीथिंग अदर देन गुड्स, जिसकी वजह से अगर कोई आदमी जमीन बेच रहा है, कोई आदमी बिल्डिंग बेच रहा है, वो भी सर्विस में कवर हो गया। तो मैंने कहा इसको गुड्स में डाल दो। बोले नहीं डाल सकते हैं। मैंने कहा क्यों? बोले गुड्स की तो डेफिनेशन है any kind of movable things, ये मूवेबल नहीं है। तो मैंने कहा एक काम करो, प्रायश्चित गंगा जल पीने के बाद में एक और तरीके से भी करना होगा। बोले क्या? मैंने कहा शेड्यूल थर्ड बनाओ एक। बोले ये क्या होती है? मैंने कहा ये नेगेटिव लिस्ट, इसमें कुछ ऐसी एक्टिविटीज डाल दो जो ना तो सर्विस मानी जाएगी ना ही गुड्स मानी जाएगी, मतलब neither supply of goods nor supply of service. बोले ओके। बोले ऐसी कौन कौन सी एक्टिविटीज है? मैंने कहा एट एक्टिविटीज डाल दो ऐसी आठ। बोले बट है कौन कौन सी? मैंने कहा वो शेड्यूल थर्ड पढ़ाते वक्त बताऊंगा मैं आप लोगों को, अभी नहीं, समझे? सिर्फ इतना याद रखो कि एक शेड्यूल थर्ड का जन्म हुआ है। क्यों? क्योंकि कुछ ऐसी एक्टिविटीज थी जो सप्लाई की डेफिनेशन में कवर हो रही थी, बट उनको सप्लाई नहीं माना जाएगा। क्यों नहीं माना जाएगा वो सब शेड्यूल थर्ड के टाइम पर डिस्कस करेंगे डिटेल में। उन्हीं में से लैंड और बिल्डिंग भी आ गई। तो लैंड और बिल्डिंग जो है वो सप्लाई मानी ही नहीं जाती है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं नो सप्लाई, नो सप्लाई। जब सप्लाई नहीं है तो सर्विस और गुड्स का टेंशन ही खत्म। ओके ओके, चलो सर ये बात तो समझ में आ गई कि भाई सर्विस क्या है, anything other than goods. Service में से एक्सक्लूड क्या होगा? मनी और सिक्योरिटीज। ओके, तो मनी बिल्कुल भी नहीं आएगी सर्विस में, बिल्कुल नहीं आएगी बेटा, मनी बिल्कुल भी नहीं आएगी। बट याद रखना यूज ऑफ मनी सर्विस माना जाएगा। क्या सर्विस माना जाएगा? Use of money. Sir ये यूज ऑफ मनी क्या होता है जिसको आप सर्विस मानने की बात कर रहे हो? ये होता क्या यूज ऑफ मनी? ये बैंक है, ये मैं हूं, मैं बैंक के पास में गया और मैंने जाकर के बैंक को बोला, बैंक, बोले यस, मैंने मुझे लोन चाहिए। बैंक ने बोला गौड़ साहब कितना? मैंने कहा दस लाख रुपया दे दो। बोले डन। बैंक ने मुझे दस लाख का लोन दिया। ये दस लाख रुपया किसका है, मेरा है या बैंक का है? बैंक का है। मुझे इसको यूज करने की परमिशन मिली है कि मैं बैंक का पैसा यूज कर रहा हूं, यूज ऑफ मनी।
इसके बदले मैं बैंक को क्या दूंगा? इंटरेस्ट। ये इंटरेस्ट मैंने पे किया रुपीज ट्वेंटी थाउजेंड। ये जो ट्वेंटी थाउजेंड है ना, ये ये इंटरेस्ट, ये सर्विस माना जाता है, ये सर्विसेज की सर्विस है कि बैंक ने अपना पैसा मुझे यूज करने को दिया, बदले में मैंने बीस हजार का कंसिडरेशन दिया बैंक को। क्या दिया? बीस हजार का कंसिडरेशन। ओके, अब इधर देखना ध्यान से वापस, ये है मिस्टर एम जी मैं, ये आप मिस्टर बी। आपने मुझे आकर के बोला दो लाख रुपए की जरूरत है, मैंने कहा ले जाओ। मैंने यहां से रुपीज टू लैक्स आपको दिए। कितना दिया? रुपीज टू लैख। दो लाख रुपया मैंने आपको दिया, बराबर है दो लाख रुपया। ये टू लैक्स रुपीज मैंने आपको दिए। अब एक महीने के लिए दिए थे, आफ्टर वन मंथ आप मुझे वापस लौटा रहे हो rupees two lakhs plus interest rupees ten thousand, दस हजार का ब्याज दे रहे हो। अब ये जो पूरी चीज है इसमें ये जो अमाउंट है ये तो ट्रांजैक्शन इन मनी है। क्या है? Transaction in money, T I M, transaction in money, money में ट्रांजैक्शन, जितना दिया उतना ही मिला, वो तो फिट्टूस हो गया क्योंकि मनी है। मनी जो होती है वो तो ना गुड्स होगी ना सर्विस होगी। तो ये जो दो लाख रुपया ना गुड्स ना सर्विस, बट ये जो कंसिडरेशन है, ये इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कंसिडरेशन, ये किस चीज के लिए मिला है? मेरा पैसा आपने यूज किया उसके लिए मिला है, यूज किया उसके लिए मिला है। सर एक बात बताऊं, ये सेक्शन सेवन वन ए की सारी कंडीशंस पूरी कर रहा है क्या? यस, पूरी कर रहा है। कैसे कर रहा है सर? पहला, मैं सर्विस दे रहा हूं, मेरा पैसा यूज करने को दे रहा हूं। दूसरा, बदले में मुझे कंसिडरेशन मिल रहा है दस हजार रुपया। और तीसरा, in course of furtherance of business. Sir जरूरी है क्या ये आपका बिजनेस हो? बेटा बिजनेस की डेफिनेशन पढ़ा दी क्या मैंने आपको अभी तक? नहीं पढ़ाई है ना, तो इतना याद रखो, पैसा कमाने वाली कोई भी एक्टिविटी बिजनेस है। तो यहां पर मैं पैसा कमाने के पॉइंट ऑफ व्यू से ये दे रहा हूं ताकि मुझे पैसा मिल सके, कमा सकूं, यह भी बिजनेस होता है। ओके सर, एक और एग्जांपल दे दो ना, थोड़ा कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाए। एक और एग्जांपल लो, ये है कल्याणी, नागपुर के रहने वाली, बराबर है। ये मैं एमजी। कल्याणी मेरे पास में आती है और बोलती है दो हजार का छुट्टा है क्या, चेंज टू थाउजेंड का, मालूम है ना थर्टी सितंबर के बाद में बंद हो जाएगा, तो एक काम करो अभी ले लो। बोले दो हजार का छुट्टा है क्या? मैंने कहा यस। इसने मुझे एक दो हजार का नोट दिया।
मैंने इसको बोला छुट्टा तो मैं दे दूंगा, कॉइन चाहिए इसको, कॉइन। मैंने कहा छुट्टा तो मैं दे दूंगा, एक एक कॉइन है मेरे पास में, बट कमीशन लूंगा। क्या लूंगा? कमीशन। कमीशन पचास रुपया। बोला डन। तो ये मैंने यूं करते करते वन नाइन फाइव जीरो पे किया कल्याणी को, वन नाइन फाइव जीरो। अब ये जो ट्रांजेक्शन हुआ दो हजार रुपये वाला, दो हजार के ट्रांजेक्शन में वन नाइन फाइव जीरो का अमाउंट तो वो है जो ट्रांजेक्शन इन मनी है, जितना कल्याणी ने मुझे दिया उतना ही उसको मिला। सेट ऑफ, फिट्टूस हो गया, फिट्टूस, लेना देना खत्म, उसको बोलते हैं ट्रांजेक्शन मनी। एक्स्ट्रा जो अमाउंट है पचास रुपया जो मुझे कमीशन के रूप में मैंने लिया है, कमीशन के रूप में मैंने लिया, इसको सर्विस माना जाएगा। क्यों माना जाएगा सर? क्योंकि कन्वर्जन ऑफ करेंसी की सर्विस दे रहा हूं मैं। करेंसी जो है नोट है उसको कन्वर्ट कर रहा हूं कॉइन्स में मैं यहाँ पर। ओके ओके, तो ये सर्विस है, यस। तो सर कन्वर्जन ऑफ करेंसी का कोई एक और एग्जांपल मिल सकता है क्या? बिल्कुल मिल सकता है। आओ इधर, ये ये कल्याणी, कल्लू भाई, कल्याणी जो है वो आती है बैंक में जाती है और बोलती है मेरे पास थाउजेंड डॉलर है, थाउजेंड सॉरी हाँ थाउजेंड डॉलर, मुझे इसको रुपीज में कन्वर्ट करवाना है। बैंक ने इसके बदले सत्तर हजार रुपया कल्याणी को दिया। कितना दिया? सेवेंटी थाउजेंड रुपीज कल्याणी को दिया। थाउजेंड डॉलर के बदले में सेवेंटी थाउजेंड रुपीज कल्याणी को दिया। अब मुझे सिर्फ और सिर्फ इतना बताओ, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इतना बताओ, क्या बैंक ये फ्री में करेगा क्या काम? कमीशन लेगा। बैंक ने इसके लिए कमीशन चार्ज किया कल्याणी से रुपीज फिफ्टीन हंड्रेड। तो ये जो कन्वर्जन किया ना बैंक ने, ये सर्विस की डेफिनेशन में कवर होगा, सर्विस के डेफिनेशन में। बट ये तो सर करेंसी है ना, करेंसी, ये तो सर करेंसी, करेंसी डॉलर हमारे लिए कहाँ करेंसी है बेटा? हमारे यहाँ पर बिजनेस डॉलर में थोड़ी होता है इंडिया में। तो ये माना जाएगा कि एक तरह से कल्याणी ने बैंक को डॉलर दिया, बदले में रुपीस लिया, और बैंक कन्वर्जन के लिए पांच सौ या पंद्रह सौ रुपए का कमीशन ले रहा है, ये बैंक सर्विस दे रहा है। तो कन्वर्जन ऑफ करेंसी सर्विस होता है, यूज ऑफ मनी सर्विस होता है। Even arranging security transaction in securities जो होते हैं वो भी सर्विस होते हैं। सर ये क्या होता है? ब्रोकर, ब्रोकर्स होते हैं ना। देखो एक एग्जांपल से समझो, मान लो ये भाई साहब है एक एमजी, मेरे पास में रिलायंस का एक शेयर है, जिसकी कीमत है दो हजार रुपया। ये एक ब्रोकर है, मीडिएटर, ये एक है मिस्टर जेड। मिस्टर जेड को वो शेयर खरीदना है, वो शेयर इनके थ्रू इनको सेल किया हमने, ये मीडिएटर है, इंटरमीडिएरी, ब्रोकर्स के थ्रू सेल सेल कर दिया और इन्होंने उसी के थ्रू हमको कंसिडरेशन भी दे दिया। अब इधर देखना, ये जो दो हज़ार का शेयर मैंने बेचा है, ये नो गुड्स नो सर्विस है, लेकिन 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 ये भाई साहब कमीशन तो लेंगे अपना, ट्रांजैक्शन हुआ तो इन्होंने कमीशन चार्ज किया मुझसे दस रुपया और पांच रुपया इनसे लिया जेड से, टोटल पंद्रह रुपए का कमीशन। ये कमीशन जो है ना, ये सर्विस माना जाएगा, ये सर्विस माना जाएगा कमीशन। समझ में आया? तो एक काम करो, आ जाओ जरा डेफिनेशन, सर्विस के definition, anything other than goods, goods के अलावा कोई भी चीज सर्विस मानी जाएगी। इंक्लूड्स, क्या क्या चीजें इंक्लूड्स है, आ जाओ। यूज ऑफ मनी, मनी को यूज करना मतलब इंटरेस्ट रिसीव्ड ऑन लोन, किसी को लोन वगैरह दिया, और जरूरी नहीं कि लोन देने वाला बैंक ही हो, आम आदमी, मैंने भी अगर आपको लोन दिया और आपसे इंटरेस्ट ले रहा हूं तो इसका मतलब मैं आपको सर्विस दे रहा हूं, आप मेरा पैसा यूज करोगे, बदले में मैं कंसिडरेशन ले रहा हूं इंटरेस्ट की फॉर्म में। Conversion of money by cash और any other mode for which a separate consideration is charged. Example, foreign currency converted into Indian rupees या vice versa. Note, services includes facilitating or arranging transaction in securities. Okay, service में क्या इंक्लूड होगा? जो भी सिक्योरिटीज वगैरह है उनके जो ट्रांजैक्शन होते हैं उनको अरेंज करने की जो एक्टिविटी आप करते हो, जो ब्रोकर्स वगैरह करते हैं, मीडिएटर करते हैं, वो सब सर्विस का पार्ट माना जाए। ओके, कोई डाउट ना? मनी में क्या क्या इंक्लूड होता है, आ जाओ। Money, transaction in commercial paper, certificate of deposit as they are in the nature of promissory note, मतलब प्रोमिसरी नोट वगैरह, draft, letter of credit, cash वगैरह, प्रोमिसरी नोट, वो सब मनी माने जाएंगे यहाँ पर। डेरिवेटिव्स, डेरिवेटिव्स की डेफिनेशन ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ी है। हाँ, डेरिवेटिव्स के अंदर एक चीज याद रखना, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ये आपने पढ़े होंगे डेरिवेटिव्स में, जिसमें आपको फ्यूचर में गुड्स जो है वो देना पड़ता है, बराबर है। तो याद रखना डेरिवेटिव्स में दो तरह के केस होते हैं, एक कि जिनमें एक्चुअली गुड्स में डील नहीं होती, खाली डिफरेंस अमाउंट का सेट ऑफ होता है। जहां पर डिफरेंस अमाउंट सेट ऑफ होता है वो डेरिवेटिव्स ना तो गुड्स है ना सर्विस है।
और एक डेरिवेटिव्स क्या होता है कि भाई आपने देखा होगा कि फ्यूचर में आपको जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जिसको हम बोलते हैं, गुड्स में सेटलमेंट करना पड़ता है, गुड्स की डिलीवरी देनी पड़ती है। तो फ्यूचर में जो गुड्स की डिलीवरी देनी पड़ेगी, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो उसको फिर सप्लाई माना जाता है, वो गुड्स की कैटेगरी में कवर हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए शुगर केन वाला एक आदमी आया मेरे पास में, मुझे 10 लाख रुपया आज दे दिया या आज डील कर ली, आज पैसा नहीं दिया, आज डील की कि महेश गौड़ सर 4 महीने बाद आपसे ये शुगर केन में 10 लाख रुपए में खरीदूंगा। अब 4 महीने बाद उस शुगर केन के भाव 20 लाख हो गए तब भी मुझे 10 लाख मिलेंगे, और 2 लाख हो गए तब भी मुझे 10 लाख मिलेंगे, बराबर है। अब फ्यूचर में अगर डिफरेंस अमाउंट का सेटलमेंट होता मान लो, तब तो ये डेरिवेटिव्स है और इसको ना गुड्स माना जाएगा ना सर्विस माना जाएगा। लेकिन फिजिकली मैं गुड्स डिलीवर कर रहा हूं, डिलीवर कर रहा हूं, तो फिर ये गुड्स की कैटेगरी में जाएगा। मतलब 4 महीने बाद बाकायदा मैं उनको शुगर केन दे रहा हूं, उनसे 10 लाख रुपया ले रहा हूं, तो ये गुड्स माना जाएगा, फिर ये गुड्स की कैटेगरी में आएगा। तो इतना याद रखो, ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, इतना याद रखो ये with delivery of goods, with delivery of goods यहां पे आएगा बेटा जीएसटी। गलत आ गया है तो सही करना बेटा, तो सही करना है, यही होगा with delivery of goods in the form of goods, in the form of goods GST लगेगा, और not in the form of goods तो जीएसटी नहीं लगेगा, ये इसका पार्ट होगा। और विदाउट डिलीवरी लिखा है ये, तो no goods no service, no goods no services. Okay, तो ये कर देना, चलो ये करेक्शन कर लेना बेटा आपके नोट्स में। चलो बेटा, तो यहां पर हमारे ये गुड्स और सर्विस के डेफिनेशन को हम यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। अब हम बढ़ते हैं कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है ना। कई बार स्टूडेंट्स जो होते हैं ना, उन्होंने आर्टिकलशिप की होती है, तो उनके दिमाग में एक थॉट आता है, सर हमारा एक क्लाइंट है, उसने बैंक से लोन लिया था, उसने बैंक को ब्याज भी दिया, बट सर उसके तो जीएसटी लगा ही नहीं, और आप तो मुझे कह रहे हो कि सर यहाँ पे यूज ऑफ मनी जो होती है उसको सर्विस मानते हैं, तो सर उसको जीएसटी क्यों नहीं लगा? का कारण है बेटा, चैप्टर नंबर 4 में आपको पढ़ाऊंगा एग्जम्पशन चैप्टर। कई ऐसे केस होते हैं जो सप्लाई की डेफिनेशन में कवर है, उनको सप्लाई माना जाएगा, वो गुड्स भी या सर्विस दोनों में से कोई एक है, बट गवर्नमेंट ने उसके ऊपर जीएसटी माफ कर रखा है, बट वो सप्लाई है, सप्लाई की डेफिनेशन में। तो यूज ऑफ मनी जो इंटरेस्ट है ना, ये इंटरेस्ट सप्लाई माना जाएगा, सप्लाई ऑफ सर्विस। क्या माना जाएगा? Supply of service. But entry number 27।
मैं पढ़ाऊंगा आपको एग्जम्पशन चैप्टर में, उसमें इसको एग्जेम्प्ट कर रखा है कि इसमें जीएसटी नहीं लगेगा खाली। तो याद रखना, हर सप्लाई का मतलब ये नहीं कि उस पर जीएसटी लगेगा ही लगेगा। कि ऐसी भी सप्लाई होती है जिन पे जीएसटी नहीं लगता, गवर्नमेंट कुछ टाइम के लिए, कुछ टाइम के लिए जीएसटी माफ कर देती है उसके ऊपर। वो हम एग्जम्पशन चैप्टर में पढ़ेंगे। जैसे आप डॉक्टर को दिखाने जाते हो, डॉक्टर को दिखाया आपने, डॉक्टर आपसे पैसा लेता है, उस पर जीएसटी नहीं लगता है, दे तो वो भी सर्विस रहा है, बदले में कंसिडरेशन भी मिल रहा है उसको, तो, तो काम ही यही है, फिर भी नहीं लगता। क्यों? गवर्नमेंट ने बोला कि भाई यहाँ पे जीएसटी नहीं लगेगा, माफ कर दिया हमने जीएसटी, बट सप्लाई माना जाएगा। तो अभी मैं आपको ये बता रहा हूँ कि सप्लाई में क्या कवर होगा, गुड्स में क्या कवर होगा और सर्विस में क्या कवर होगा। समझ में आया? ये नहीं बोल रहा हूं कि इस पे जीएसटी लगेगा, ये वर्ड मैंने यूज नहीं किया, वो यहां पे सिक्योरिटीज में जरूर मैंने यूज किया है। ओके, उसमें से भी कुछ गुड्स एग्जेम्प्ट होते हैं जो हम एग्जम्पशन चैप्टर में देखेंगे। चलो अब बारी आती है कंसिडरेशन की। कंसिडरेशन किसको बोला जाता है, कंसिडरेशन क्या होता है? ना इधर देखना बेटा, ध्यान से सुनना। मैं एक जीएसटी ट्रेनर हूं, ओके, मैं एक जीएसटी ट्रेनर हूं। ये भाई साहब है जिनको मैं जीएसटी की ट्रेनिंग देता हूं, मैं सप्लायर हूं, ये भाई साहब रिसिपिएंट है, ओके। ये ट्रेनिंग के लिए मुझे दस हजार रुपया देते हैं, ten thousand, ten thousand rupees ये मुझे पे करेंगे ट्रेनिंग के लिए, ओके। अब यहां पर देखो मैं सर्विस दे रहा हूं, बदले में कंसिडरेशन भी मिल रहा है, और मेरा तो काम ही यही है। तो ये जो है ना टेन थाउजेंड, इसको कंसिडरेशन बोलते हैं। तो कंसिडरेशन को अगर मैं लेमन लैंग्वेज में बोलूं कि कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है, तो मैं यूं बोल सकता हूं एनी थिंग इन रिटर्न, बदले में कुछ भी मिलना कंसिडरेशन है। जरूर नहीं कि वो कैश की फॉर्म में हो। ये भाई साहब मुझे दस हजार रुपया ना देकर के ये बोलते हैं सर आप मुझे जीएसटी की ट्रेनिंग दे दो, मैं बहुत ही अच्छा फोटोग्राफर हूं, फोटोग्राफर हूं, मैं आपके कुछ फोटोज क्लिक करूंगा, पोर्टफोलियो बना दूंगा, आपको साउथ फिल्मों में काम मिल जाए, शायद कटप्पा का रोल ही मिल जाए, बट मिल जाएगा, बराबर है। मैंने कहा क्या बात करते हो, मैंने कहा आजकल तो ट्रेनिंग में वही चल रही है, बॉलीवुड तो है भी नहीं ट्रेनिंग में। मैंने कहा चलेगा मुझे। अब ये बदले में मुझे क्या दे रहा है, सर्विस, और मैं इसको क्या दे रहा हूं, सर्विस। अब यहां पर ये जो मुझे सर्विस दे रहा है, मेरे लिए जो पोर्टफोलियो क्लिक करेगा, मेरे फोटोग्राफ्स क्लिक करेगा, वो भी कंसिडरेशन है, क्योंकि कंसिडरेशन में कैश जरूरी काइंड में भी हो सकता है कंसिडरेशन। तो एनीथिंग इन रिटर्न, बदले में कुछ भी मिला हो, चाहे वो कैश हो या काइंड हो। एक और चीज ध्यान में रखनी है, कंसिडरेशन का मतलब ये नहीं होता है कि जो रिसिपिएंट है वही पे करे, कोई थर्ड पर्सन भी अगर पे करता है तब भी चलता है। बेस्ट एग्जांपल देता हूं मैं, आपने एडमिशन लिया IDT पढ़ने के लिए, आपने फी पे की मुझे, आपको एक इनवॉइस मिला होगा, उस पर आपका नाम लिखा होगा, राइट। अब इधर ध्यान से सुनना, मैं सप्लायर, आप रिसिपिएंट। अब आपकी जगह अगर आपके पापा वो फीस हमको पे करेंगे, आपके पापा वो फीस हमको पे करेंगे, रिसिप्ट पे तो हम आप ही का नाम लिखेंगे, सप्लायर तो हम ही होंगे, रिसिपिएंट आप होंगे, बट कंसिडरेशन आपने नहीं दिया, थर्ड पर्सन ने दिया है, तब भी चलेगा। कंसिडरेशन जरूरी नहीं कि रिसिपिएंट ही दे, कंसिडरेशन थर्ड पर्सन भी दे सकता है on behalf of recipient, okay. लेकिन वो थर्ड पर्सन अगर गवर्नमेंट है, कौन सी गवर्नमेंट? इंडियन गवर्नमेंट, जिसमें central government, state government, union territory, और वो सब्सिडी दे रही है, क्या दे रही है? सब्सिडी दे रही है, क्या दे रही है? सब्सिडी दे रही है, उसको कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा, उस सब्सिडी को कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा, ये याद रखना। ओके सर, एक एग्जांपल से समझा दो ना। चलो आओ एग्जांपल लेते हैं। मान लो मैं जीएसटी की ट्रेनिंग देता हूं आप लोगों को, ये आप हो, गवर्नमेंट ने मुझे बोला महेश गौड़ इनको जीएसटी की ट्रेनिंग दो, ये आम पब्लिक है, आम जनता है, इनको ट्रेनिंग मिलनी चाहिए। मैंने कहा सर मैं देने को तैयार हूँ, बट मेरी फीस दस हजार है, ये अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। बोला आप उसकी चिंता मत करो, हम लोग बैठे हैं ना। मैंने कहा समझा नहीं मैं। बोले एक काम करो, इनसे तो आप सिर्फ दो हजार रुपया लोगे, कितना? टू थाउजेंड, ये मुझे टू थाउजेंड देंगे। मैंने कहा ओके। मैंने कहा बाकी का एट थाउजेंड। रतन टाटा जी आगे आए, बोले थ्री थाउजेंड की सब्सिडी मैं देता हूं, थ्री थाउजेंड की सब्सिडी मैं देता हूं। मैंने कहा ठीक है। Government, central government, state government आगे आई, इन्होंने बोला गौड़ साहब, मैंने कहा यस। बोले फोर थाउजेंड की सब्सिडी हम देते हैं। मैंने कहा ठीक है। जापान गवर्नमेंट ने बोला देखो गौड़ साहब, हमारा भी एक फंड होता है जो हम लोगों की भलाई के लिए यूज करते हैं। इंडिया के लोग अगर आम आदमी को अगर जीएसटी की ट्रेनिंग मिल रही है, हम भी उसमें कंट्रीब्यूशन देना चाहते हैं, एक हजार की सब्सिडी आपको हम देते हैं। मैंने कहा ओके। अब मुझे कितना मिल रहा है इधर देखो, Two thousand, three thousand, five, six और फोर, टेन थाउजेंड। मुझे दस हजार मिल रहा है, मैंने कहा डन, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब क्वेश्चन ये है कि मुझे ये जो दस हजार रुपया मिला इसमें से कंसिडरेशन कितना है, कंसिडरेशन कितना है। ओके, तो यहां पे बोला गया भाई कंसिडरेशन में जो इंडियन गवर्नमेंट जो सब्सिडी देती है उसको कवर नहीं करोगे बस, तो ये कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। जो government, central government, state government, जो इंडियन गवर्नमेंट दे रही है वो कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। हाँ, जापानीज गवर्नमेंट जो दे रही है वो कंसिडरेशन है, थर्ड पार्टी जो दे रहा है वो कंसिडरेशन है, और ये भाई साहब जो मुझे दे रहे हैं ये भी कंसिडरेशन है। और हम ये प्रिज्यूम कर रहे हैं कि ये सर्विस की वैल्यू है, इसमें जीएसटी इंक्लूड नहीं है। तो देखा जाए तो टोटल कंसिडरेशन मुझे कितना मिला, three four six, six thousand मेरा कंसिडरेशन माना जाएगा, सिक्स थाउजेंड कंसिडरेशन माना जाएगा। तो गवर्नमेंट जो सब्सिडी देती है ना उस पर कभी जीएसटी नहीं लगता है। अब मैं दस हजार में इनको, दस हजार में इनको सर्विस दे रहा हूं, बट जीएसटी सिर्फ छह हजार पे लगेगा, इस चार हजार पे जीएसटी नहीं लगता कभी भी। क्यों? क्योंकि ये फोर थाउजेंड कंसिडरेशन ही नहीं माना जाता है, कंसिडरेशन ही नहीं माना जाता है। सर ये कहां लिखा हुआ है? यहां पर। कंसिडरेशन क्या होता है? पेमेंट इन मनी, जो पैसे में पेमेंट मिला हो, और अदरवाइज फॉर सप्लाई। अदरवाइज का मतलब काइंड, अदरवाइज का मतलब क्या हो गया? काइंड। कौन पे करेगा ये? बाय रिसिपिएंट, रिसिपिएंट पे करेगा, और any other person on behalf of recipient. But any other person में excluding subsidy given by central government और स्टेट गवर्नमेंट, गवर्नमेंट जो सब्सिडी देगा वो कवर नहीं किया जाएगा। समझ में आया? वो कवर नहीं किया जाएगा। ओके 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 सर, एक तो ये monetary value of any act और forbearance for the supply क्या है, फिर एक सर ये नोट क्या लिखा हुआ है, deposit to be considered as payment only when the supplier applies such deposit as consideration for the said supply। ये क्या है ये सब? अब ये वाले जो पॉइंट है इनका ऑपरेशन करते हैं ना। अब सबसे पहले इसको हम सेकंड नंबर पे लेंगे। सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं। Note, deposit to be considered as payment only when the supplier applies such deposit as consideration for the said supply। ये क्या कहना चाहता है जरा देखते हैं, इधर आते हैं, ध्यान से सुनना। ये मान लेता हूं मैं हूं एमजी, ओके, ये है कल्लू भाई, कल्याणी नागपुर वाली। ओके, ये हमारा एक कैरेक्टर है कहानी में जो चलता रहेगा बेटा। ये जो कल्लू भाई है, इनको एक ऑफिस चाहिए था, इनको खुद का ऑफिस लगाना था, इनको एक एनिमेशन स्टूडियो लगाना था अपना। बोला सर मैं अपना खुद का एक स्टूडियो लगाना चाहती हूँ। मैंने कहा बहुत बढ़िया बात है। बोला सर उसके लिए ऑफिस चाहिए। मैंने कहा ये और भी अच्छी बात है। बोला सर मुझे आपका ये वाला ऑफिस चाहिए। मैंने कहा बिल्कुल, मैं तो रेंट पे देने को तैयार हूँ। बोले ठीक है सर। अब इधर देखना, कल्याणी मुझे डिपॉजिट देती है, ये कल्लू भाई है, ये मुझे डिपॉजिट देती है। कितना डिपॉजिट देती है? रुपीज ट्वेल्व लैक्स। ये डिपॉजिट रिफंडेबल है। बारह महीने बाद जब ये स्टूडियो खाली करेगी मैं ये डिपॉजिट इनको वापस लौटा दूंगा। ओके, इंटरेस्ट वगैरह कुछ भी नहीं दे रहा मैं। इंटरेस्ट अगर मैं दूंगा तो भाई बारह लाख रुपया आज जमा करा दो, बारह महीने बाद जब आप स्टूडियो खाली करोगे तो मैं बारह लाख रुपया आपको दे दूंगा, प्लस पचास हजार का इंटरेस्ट भी दूंगा। तो वो इंटरेस्ट फिर सप्लाई ऑफ सर्विस में चला जाएगा, इंटरेस्ट सप्लाई ऑफ सर्विस में चला जाएगा बेटा। बट हम ये मान करके चल रहे हैं इस एग्जाम्पल में, मैं इनको बिल्कुल भी इंटरेस्ट पे नहीं करने वाला। बारह लाख रुपया इन्होंने मुझे दिया है, जब ये खाली करके जाएंगे तो इनके बारह लाख में इनको वापस लौटा दूंगा। ओके, अब आगे आते हैं। ये हर महीने मुझे रेंट पे करेगी, जनवरी, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। जनवरी में इन्होंने मुझे एक लाख रुपए का रेंट दिया। ये एक लाख रुपया जो ये मुझे रेंट पे कर रही है, ये सर्विस है, ये सर्विस है, क्योंकि मैं रेंट पे प्रॉपर्टी दे रहा हूँ। बेस्ट एलडीआर में आर रेंट में कवर हो गया, बदले में कंसिडरेशन मिल रहा है मुझे, बराबर है क्या, एक लाख रुपया। तो मेरा काम है, बिजनेस है ये मेरा, क्योंकि रेंट पे कोई भी प्रॉपर्टी देना बिजनेस होता है, पैसा कमाने के लिए तो दे रहा हूं मैं। वन लाख रुपीज कंसिडरेशन माना जाएगा, ये कंसिडरेशन में कवर होगा वन लाख, ये वन लाख भी कंसिडरेशन माना जाएगा। अगले महीने फेब में भी दिया, मार्च में वन लाख दिया, वो भी कंसिडरेशन है, अप्रैल में वन लाख दिया, वो भी कंसिडरेशन है। लेकिन ये जो डिपॉजिट दिया है, जो मैं रिफंड करूंगा, जो मैं क्या करूंगा, रिफंड करूंगा बाद में इनको, रिफंडेड, रिफंडेबल डिपॉजिट, रिफंडेबल डिपॉजिट जो रिफंड करूंगा बाद में मैं, ये जो है ये कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा, नो कंसिडरेशन।
नो कंसिडरेशन। इतना समझ में आया? इतना समझ में आया? चलो तो सर हमने तो कुछ और पढ़ा था, हमने तो ये पढ़ा था सार के अंदर कि deposit to be considered as payment, deposit को पेमेंट माना जाएगा कब? Only when the supplier applies such deposit as consideration for the said supply. तो यहां पे तो ये बोला गया कि डिपॉजिट को कंसिडरेशन माना जाएगा, तो वो किस केस में माना जाएगा? इधर आप इसी एग्जांपल को वापस से लेता हूं मैं। कल्लू भाई आती है मेरे पास और आकर के बोलती है मिस्टर गौड़ मैं आपको डिपॉजिट दूंगी बारह लाख रुपया। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, और आप ये डिपॉजिट मुझे रिफंड मत करना, मैं आपको रेंट पे नहीं करूंगी। बारह लाख का डिपॉजिट दे रही हूं मैं बारह महीने के लिए, हर महीने में एक एक लाख रुपया इसी में से काटते रहना हर महीने। बारह महीने में पूरा बारह लाख खत्म हो जाएगा, आप मुझे एक फूटी कौड़ी भी मत देना, बारह महीने बाद मैं जगह छोड़ करके चली जाऊंगी। मैंने कहा ओके। अब ये जो डिपॉजिट है ये नॉन रिफंडेबल है, ये क्या होगा? एडजस्ट होगा, adjusted against rent, adjusted against rent, rent के अगेंस्ट एडजस्ट होगा ये डिपॉजिट। किसके अगेंस्ट एडजस्ट होगा बेटा? रेंट के अगेंस्ट एडजस्ट होगा ये deposit. Okay, adjusted against rent को बोलते हैं non refundable deposit, non refundable deposit. जनवरी में इस बारह लाख में से, बारह लाख में से जनवरी के अंदर हम वन लाख रुपीज एडजस्ट कर लेंगे, फेब में इसमें से एक लाख रुपया और एडजस्ट कर लेंगे, मार्च में एक लाख एडजस्ट करेंगे। जितना एडजस्ट करता जाऊंगा उसको होता है अप्लाई करना। डिपॉजिट को मैंने अप्लाई कर लिया अगेंस्ट रेंट, रेंट के अगेंस्ट अप्लाई किया मैंने, तो जितना अमाउंट मैं अप्लाई करता जाऊंगा तो जनवरी में इस ट्वेल्व लैक्स में से जनवरी में वन लाख कंसिडरेशन माना जाएगा, फेब में अनदर वन लाख और कंसिडरेशन मान लेंगे, मार्च में एक लाख और कंसिडरेशन मान लिया जाएगा। जितना जितना डिपॉजिट का अमाउंट रेंट के अगेंस्ट एडजस्ट होता जाएगा वो कंसिडरेशन मान लिया जाएगा, वो कंसिडरेशन माना जाएगा। तो इसका मतलब नॉन रिफंडेबल डिपॉजिट जो है रेंट के अगेंस्ट एडजस्ट होता है वो कंसिडरेशन होता है, और जो रिफंडेबल डिपॉजिट होता है उसको कंसिडरेशन नहीं मानते। ओके, आओ चलो वापस से, deposit to be considered as payment only when the supplier applies applies such deposit as consideration for the said supply. Example, non-refundable deposit or deposit adjusted against.
ओके चलो ठीक है सर, ये क्या है कंसिडरेशन में? Monetary value of any act, किसी भी एक्ट को, किसी भी एक्टिविटी की एक मॉनेटरी वैल्यू, और फॉरबेरेंस फॉर द सप्लाई, या किसी सप्लाई को करने से रोकना, रोकना, उसके लिए जो मॉनेटरी वैल्यू दी जाती है वो भी कंसिडरेशन होता है। सर नहीं समझे, बेस्ट एग्जांपल दूं, नॉन कॉम्पीट फी, फॉरबेरेंस का non compete fee, non compete fee best example. Okay sir एक दो एग्जांपल और दो ना कि किसी भी एक्टिविटी को करने से रोकने के लिए जो कंसिडरेशन दिया जाता है उसको सप्लाई माना जाता है। चलो एक काम करते हैं, सॉरी उसको कंसिडरेशन माना जाता है। एक काम करते हैं, इधर देखो, मान लीजिए मैंने एक सेलफोन खरीदा, मैंने ये सेलफोन खरीदा, सेलफोन मैंने आज लिया, लेने के बाद में मैंने देखा कि एक महीने में ही मेरा ये सेलफोन थोड़ा बिगड़ने लग गया। मैंने जो कस्टमर केयर होता है वहां पे कंप्लेन लिखवाई, पंद्रह दिन हो गए, मेरे इस सेलफोन पे कोई रिएक्शन उन्होंने नहीं दिया, ना मेरी कंप्लेन पे कोई रिएक्शन आया, ना कोई सेलफोन चेंज करने की बात की, कुछ भी नहीं। मैं बार बार मेल लिख करके थक चुका हूं, कस्टमर केयर पे कॉल कर करके थक चुका हूं। मैंने Twitter पे एक ट्वीट कर दिया कि ये एक्स वाई जेड कंपनी है जिसका सेलफोन मैंने खरीदा था, बहुत ही वाहियात और घटिया कंपनी है, इसका प्रोडक्ट बहुत ही घटिया है, इनकी सर्विस बहुत ही घटिया है, ये कोई कस्टमर को रिस्पॉन्स नहीं देते हैं। अब उस मेरे ट्वीट का इंपैक्ट ये हुआ कि उस कंपनी के प्रोडक्ट की सेल गिरने लग गई। कंपनी के मैनेजर ने मुझसे कांटेक्ट किया, बोले भाई साहब प्रॉब्लम क्या है? मैंने कहा मेरे सेलफोन में ये दिक्कत आई थी। बोले सर आप वो ट्वीट वहां से हटा लो, मतलब मुझे एक एक्टिविटी को करने से रोक रहे हैं, क्या वो चीज वहां से हटा लो, हटा लो। बदले में हम नया फोन आपको देते हैं और साथ में हेडफोन भी देते हैं। तो यहां पर एक एक्टिविटी जो मुझे करने से रोका जा रहा है, रोका जा रहा है, उसके बदले, उसके बदले, उसके बदले मुझे जो भी दिया जाएगा, क्या एडिशनल क्या दे रहे हैं, हेडफोन, पर वो हेडफोन कंसिडरेशन मान लिया जाएगा। यहाँ पे मैं सप्लायर हो गया क्योंकि मैं एक्टिविटी को रोक रहा हूं, मैं सप्लायर हूं, वो रिसिपिएंट है। कभी भी याद रखना, सप्लायर और रिसिपिएंट में अक्सर आप कंफ्यूज होंगे। तो जिसकी पॉकेट से पैसा जा रहा है वो रिसिपिएंट होता है, और जिसको पैसा मिल रहा है, ये याद रखो, जिसको पैसा मिल रहा है, जिसको पैसा मिल रहा है, जिसको कंसिडरेशन मिल रहा है, जिसको कंसिडरेशन मिल रहा है, वो सप्लायर होता है। यहां पर सेलफोन जब खरीदा गया था तो सप्लायर कौन थी? सेलफोन वाली कंपनी, क्योंकि मैंने उनको पैसा दिया सेलफोन का। अब यहां पर मैंने एक ट्वीट डाला, मुझे उस ट्वीट को हटाने के लिए बोला जा रहा, मतलब मुझे एक एक्टिविटी करने से रोका जा रहा है, रोका जा रहा है, रोका जा रहा है।
बराबर है, और बदले में मुझे क्या दे रहे हैं, हेडफोन। भाई सेलफोन तो एक्सचेंज करेंगे करेंगे क्योंकि वो खराब निकला तो नया तो देंगे ही है, बट मुझे रोका जा रहा उसके लिए लालच क्या दिया, एक हेडफोन दे रहे मुझे, हेडफोन। तो मुझे यहाँ पे हेडफोन मिल रहा है, मतलब वो कंसिडरेशन मुझे मिल रहा है, वो कंसिडरेशन मुझे मिल रहा है। ओके, एक इसको वाइस वर्सा भी देखा जा सकता है। वाइस वर्सा कैसे, यहाँ पे सप्लायर, यहाँ पे सप्लायर हम फोन वाली कंपनी को भी मान सकते हैं। कैसे सर, फोन वाली कंपनी मुझे हेडफोन दे रही है, हेडफोन दे रही है, फोन वाली कंपनी मुझे हेडफोन दे रही है, ठीक है सर, वो सप्लाई कर रही है, आप कंसिडरेशन क्या दे रहे हो, ये मैं कंसिडरेशन क्या दे रहा हूं उनको कि मैं वो जो पोस्ट ट्वीट की थी उस ट्वीट को डिलीट कर रहा हूं मैं, ये भी कंसिडरेशन है। तो यहां पर जो ये बोला गया फोरबेरेंस फॉर द सप्लाई, इसका मतलब होता है कोई ऐसी एक्टिविटी करना, कोई ऐसी एक्टिविटी करना, कोई ऐसी एक्टिविटी करना, बराबर है, जिसको करने से रोक रहा है सामने वाला, आपको रोक रहा है कि भाई मत करो, वो भी कंसिडरेशन हो जाएगा। तो यहां पर देखना, ध्यान से सुनो, ये है सेलफोन कंपनी, ये मैं, इन्होंने मुझे हेडफोन दिया, बदले में मैं क्या दे रहा हूं कि वो एक ट्वीट डिलीट कर रहा हूं। तो ये मेरा कंसिडरेशन है, मैं उनको कंसिडरेशन दे रहा हूं, दे रहा हूं। ये सप्लायर है, ओके। दूसरा, इसको मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो मेरे लिए कंसिडरेशन हेडफोन है और मैं क्या सप्लाई दे रहा हूं कि उनका वो ट्वीट डिलीट कर रहा हूं, बराबर है। इनका पॉइंट ऑफ व्यू से ये सप्लाई कर रहा है हेडफोन और इनका कंसिडरेशन क्या है कि मैंने वो ट्वीट डिलीट कर दिया। एक रियल एग्जांपल देता हूं मैं आपको उदयपुर का, इधर देखना, ये फोटो लिए मैंने, ये गाड़ी है एमजी हेक्टर, इसके आगे गधा लगाया हुआ है, गधा जोड़ा हुआ है, और यहां पर कुछ ये बैनर वगैरह चिपका रखे हैं इन्होंने और लिखा डोंकी व्हीकल। ये केस क्या था, केस और माजरा समझना। हुआ क्या था एग्जैक्ट, उदयपुर के अंदर एक आदमी ने एमजी हेक्टर गाड़ी खरीदी थी, उसके इंजन में या कहीं पे कुछ तो इशू हुआ था, कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी। वो इशू और वो प्रॉब्लम्स आने की वजह से, वो इशू जब आया, वो प्रॉब्लम जब आई, उसकी वजह से उसको लगा कि यार गाड़ी में कुछ गड़बड़ है इंजन में। वो गया एमजी हेक्टर के शोरूम में और जाकर के बोला भाई मेरी गाड़ी रिप्लेस करके दो या ये प्रॉब्लम दूर करो। शोरूम में उसको कोई अच्छा रिस्पॉन्स मिला ही नहीं, बोला नहीं नहीं इसमें हमारी कोई गलती नहीं है, ये तो ऐसा ही है, आप ही को देखना पड़ेगा। उस आदमी ने क्या किया, उस शोरूम के वहां पर गधे को बुलाया, एक गधे को लगाया गाड़ी के आगे, बैनर चिपका दिया कि डोंकी व्हीकल है, अगर कोई ये गाड़ी खरीदता है तो उसके साथ एक गधा भी खरीद ले।
एक गधा भी खरीद ले उसके साथ में, बराबर है। और उस गधे को खरीद करके उसी के सहारे गाड़ी चलेगी, इंजन तो काम करेगा नहीं इसका। अब हुआ क्या, पूरे उदयपुर में वो गधा घूम रहा है उस गाड़ी को लेकर के। इससे किसका नाम खराब हो रहा है? एमजी हेक्टर कंपनी का। वहां पे उसकी सेल गिरने लगी। कंपनी वाले आए कि हम आपको नई गाड़ी रिप्लेस करके दे देंगे, हो सकता है कुछ एडिशनल कंसिडरेशन भी दिया हो। मान लेते हैं एग्जाम्पल के लिए हम कि उन्होंने गाड़ी तो रिप्लेस की जो की, साथ में रुपीज फाइव लैक्स और दे दिए कि भाई ये सब एक्टिविटी बंद कर दे, ये एक्टिविटी बंद करने के लिए। या हो सकता है कि वो बोल दे कि भाई इस गाड़ी के साथ एक और एडिशनल आइटम हम आपको दे देते हैं, प्लीज आप ये एक्टिविटी बंद कर दो। तो उन्होंने ये एक्टिविटी बंद कर दी। तो ये एक्टिविटी बंद करना भी अपने आप में एक कंसिडरेशन हो गया, बराबर है। इस गाड़ी के मालिक ने जिसने ये गाड़ी खरीदी थी, बराबर है, उसने कंसिडरेशन दिया कि ये एक्टिविटी उसने बंद कर दी। इसको बोलते हैं फोरबेरेंस, रोकना, किसी एक्टिविटी को बंद कर देना। ओके, समझ में आया ना? तो आ जाओ वापस से एक बार। कंसिडरेशन क्या होता है? पेमेंट इन मनी और अदरवाइज फॉर सप्लाई, काइंड में पेमेंट करना, या monetary value of any act और फोरबेरेंस फॉर द सप्लाई, उसको भी कंसिडरेशन माना जाता है। किसी आदमी के लिए अगर आप कोई एक्टिविटी नहीं करते हैं तो एक तरह से आप उसको कंसिडरेशन दे रहे हो, क्योंकि उससे उसको फायदा मिलेगा, उससे उसको फायदा मिलेगा। ये जो कंसिडरेशन होता है ये रिसिपिएंट दे या कोई अदर पर्सन दे तब भी चलेगा, बट गवर्नमेंट नहीं होनी चाहिए, excluding subsidy given by the central government, state government, Indian government नहीं होनी चाहिए। Deposit to be considered as payment only when the supplier applies such deposit as a consideration for the said supply. Non-refundable deposit or deposit adjusted against rent. Okay, कोई doubt? Clear हुआ consideration? पक्का? Sure? That's good. Now एक और क्वेश्चन है जो आप लोगों के दिमाग में आ सकता है। सर एक सेल फोन वाली कंपनी है या एमजी हेक्टर वाला एग्जांपल ले लेते हैं, इधर आओ। ये एमजी हेक्टर कंपनी है और ये वो पर्सन है जो उस गाड़ी को घुमा रहा था। ओके, एमजी हेक्टर ने इसको कुछ प्रोडक्ट दिया, मान लो एडिशनल एक बाइक दे दी कि भाई आप वो जो गधा गाड़ी लेकर के घूम रहे हो, बराबर हमारी एमजी हेक्टर के आगे गधा लेकर के घूम रहे हो, उसको रोक दो, एक्टिविटी को रोक दो। इन्होंने वो एक्टिविटी रोक दी, स्टॉप, एक्टिविटी स्टॉप कर दी। अब क्वेश्चन ये है कि इसमें सप्लायर कौन, रिसिपिएंट कौन? तो मैंने आपको क्या बोला, बाइक के पॉइंट ऑफ व्यू से, एमजी हेक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से एमजी हेक्टर बाइक की सप्लाई कर रहा है, बाइक देना सप्लाई हो गया, बदले में कंसिडरेशन क्या हो गया इनके लिए, जो ये एक्टिविटी स्टॉप की उन्होंने फोरबेरेंस।
फॉरबेरेंस कंसिडरेशन हो गया, बराबर है। और in course of furtherance of business, और इनका तो काम ही है गाड़ियां सप्लाई करना, बाइक सप्लाई करना या कार सप्लाई करना, वो सब। एमजी, अब ये मत दिमाग लगाना सर एमजी हेक्टर बाइक भी सप्लाई करता है कि हमारे एग्जाम्पल में हम ले रहे हैं कि बाइक सप्लाई करता है साथ में, ओके। तो ये इसका बिजनेस भी है। तो एमजी हेक्टर के हिसाब से ये सप्लाई के डेफिनेशन में कवर होगा और ये कंसिडरेशन माना जाएगा। ये जो स्टॉप किया उन्होंने फॉरबेरेंस, ये कंसिडरेशन माना जाएगा। अब आते हैं, मान लेते हैं इस आदमी का नाम है मिस्टर कृष्णा। कृष्णा के पॉइंट ऑफ व्यू से सप्लाई है क्या? तो पहली चीज, कृष्णा ने एक एक्टिविटी की, उस एक्टिविटी को रोका उनके लिए, तो ये सर्विस है। तो कृष्णा का केस सर्विस में कवर हो रहा है, बदले में उसको कंसिडरेशन मिलना चाहिए, बाइक मिली है, बट ये कृष्णा का काम नहीं है, तो ये in course of furtherance of business नहीं माना जाएगा। तो कृष्णा के पॉइंट ऑफ व्यू से सप्लाई नहीं मानी जाएगी। कृष्णा जो इस बाइक पे कोई जीएसटी चार्ज नहीं करेगा इनसे, या ये जो फॉरबेरेंस एक्टिविटी इस पर कोई जीएसटी चार्ज नहीं करेगा, ओके। इनके पॉइंट ऑफ व्यू से सप्लाई है, इसके पॉइंट ऑफ व्यू से सप्लाई नहीं मानी जाएगी। खाली मुझे समझाना क्या था, ये कोई एक्टिविटी आप करने से आपको रोका जाता है या आप स्टॉप होते हो, जिससे सामने वाले को फायदा होता है, उसको भी कंसिडरेशन माना जाता है, ओके। समझ में आया? चलो अब आते हैं बिजनेस क्या होता है, बिजनेस की डेफिनेशन पे। बिजनेस यहाँ पे किसको बोला गया? तो बिजनेस में इन्होंने क्या बोला, एनी ट्रेड, ट्रेडिंग जिसका इंटेंशन ही प्रॉफिट कमाना होता है जनरली, कॉमर्स या मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी आप करते हो, या कोई profession, C A, C S, C M A, advocate वगैरह आप हो, डॉक्टर हो, जो भी हो, वोकेश वोकेशन, एडवेंचर, एडवेंचर को भी कवर किया गया है। वेजर, वेजर मतलब जहां पे सट्टा लगता है, महालक्ष्मी रेस कोर्स मुंबई में जहां पे घोड़ों की दौड़ होती है, बराबर, वहां पे टोटलिस्टर होता है, वहां पे आपको सट्टा लगाना पड़ता है, तो वो जगह भी बिजनेस ही है। या एनी अदर सिमिलर एक्टिविटी, इन सबको बिजनेस माना जाता है। अब क्वेश्चन ये है कि क्या अगर मैं कोई पर्सन हूं जिसका एक ट्रस्ट है और मैं सिर्फ चैरिटेबल एक्टिविटी करता हूं, चैरिटेबल एक्टिविटी, ओके, आप आए, मान लो मेरा एजुकेशनल ट्रस्ट है और जीएसटी की फीस जनरली बीस हजार रुपया होती है एक सब्जेक्ट की, मैं आपसे सिर्फ पांच हजार रुपया लेता हूं। क्यों? क्योंकि मेरा ट्रस्ट है और मेरा प्रॉफिट कमाना इंटेंशन ही है, मेरा जो छोटा मोटा खर्चा है वो निकल जाए, जो लोग यहाँ पे पढ़ा रहे हैं उनका खर्चा निकल जाए, या जो रेंट पे जगह ली उसका खर्चा निकल जाए, तो इसके लिए मैं एक नॉमिनल अमाउंट चार्ज करता हूँ। क्वेश्चन ये कि मेरा इंटेंशन प्रॉफिट कमाना नहीं है, मैं एक ट्रस्ट हूँ, तो मेरी ये जो एक्टिविटी है क्या ये भी बिजनेस मानी जाएगी? तो ध्यान रखना यस, याद रखना बिजनेस के लिए ये जरूरी नहीं है पैसा कमाना इंटेंशन होना चाहिए, प्रॉफिट कमाना इंटेंशन होना चाहिए। बिजनेस के लिए वो जरूरी नहीं है। यहाँ पे जीएसटी में, जीएसटी में उन्होंने क्या बोला, any trade, commerce, manufacturing, profession, vocation, adventure, wager या any other similar activity Whether or not it is a pecuniary benefit. Pecuniary benefit का मतलब क्या है कि इंटेंशन पैसा कमाना जो है वो जरूरी कि वही हो तो ही बिजनेस माना जाए। It means intention to earn the profit is not the criteria in determining the state of business. Business को डिसाइड करने के लिए, डिटरमाइन करने के लिए कि बिजनेस है या नहीं है, उसके लिए यह क्राइटेरिया नहीं है कि प्रॉफिट कमाने वाला इंटेंशन जो है वो इंटेंशन होगा तो ही उसको बिजनेस माना जाएगा। इसका मतलब जो ट्रस्ट हो गया, जो एनजीओ हो गया, वो जो एक्टिविटी करते हैं वो भी बिजनेस है, भले उनका इंटेंशन प्रॉफिट कमाना ना हो। उसके अलावा बिजनेस में क्या क्या कवर किया, इधर आओ। एनी एक्टिविटी और ट्रांजैक्शन इन कनेक्शन विद और इंसिडेंटल और एंसिलरी तो सब क्लोज है। जो ऊपर आपने एक्टिविटी पढ़ी है बराबर है, उनसे जुड़ी हुई कोई भी एंसिलरी एक्टिविटी वो भी उधर कवर होगी। बेस्ट एग्जांपल देता हूं, मैं एक टीचर हूं, पढ़ाने के लिए मैं एक स्मार्ट बोर्ड ये यूज कर रहा हूं, आप स्मार्ट बोर्ड यूज कर रहा हूं पढ़ाने के लिए। ये स्मार्ट बोर्ड दो साल पुराना है, मैं सोचता हूं कि एक नया स्मार्ट बोर्ड खरीद लेते हैं। मैंने ये स्मार्ट बोर्ड आपको बेच दिया, बेच दिया। ये स्मार्ट बोर्ड बेचना मेरा काम नहीं है, बट बेचा क्यों? ताकि कुछ एडिशनल पैसा मिल जाए जो मेरे बिजनेस के काम में आए। और ये मेरी बिजनेस असेट्स है, बिजनेस असेट्स। तो कोई भी बिजनेस असेट चाहे वो पुरानी हो, उसको अगर आप बेचते हो वो भी बिजनेस माना जाएगा। तो इधर देखो, सेल ऑफ ओल्ड असेट्स या स्क्रैप या capital goods by the trader, भले ये उसका एक्टिविटी नहीं है, भले ये उसका काम नहीं है, मेरा काम क्या है? जीएसटी पढ़ाना, ना कि स्मार्ट बोर्ड बेचना। बट ये मेरे बिजनेस के असेट्स है, इसको अगर मैंने बेचा जो मेरे बिजनेस के असेट्स है, तो ये भी, ये भी, ये भी, ये भी बिजनेस एक्टिविटी मानी जाएगी। तो इसीलिए मैंने डे वन से आपको बोला इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस का मतलब क्या होता है कि मेरे बिजनेस से जुड़ी हुई कोई भी एक्टिविटी बिजनेस में कवर हो। याद आ रहा है? एक और आते हैं, सी एनी एक्टिविटी और transaction whether or not there is volume, frequency, continuity of such transaction. ये क्या कहना चाहते हैं? मेरी एक मोबाइल शॉप है, मेरा काम है मोबाइल शॉप का, मैं मोबाइल बेचता हूं। एक दिन मेरा एक दोस्त आता है, बोलता है यार महेश तेरी मोबाइल शॉप तो बोरीवली में है, मैं एक अंधेरी में एक नई मोबाइल शॉप लगाना चाहता हूं। मैंने कहा अच्छी बात है। बोले बट मुझे उसके लिए कंसल्टेंसी चाहिए कि प्रोडक्ट कहां से खरीदूं, शॉप कैसी बनाऊं, किस तरह से इस बिजनेस को करना चाहिए, गाइडेंस चाहिए। मैंने कहा देख भाई मारवाड़ी आदमी हूं, फ्री फोकट में गाइडेंस नहीं देता, बीस हजार रुपया लूंगा। बोले डन। ये जो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज में ले रहा हूं, ये जो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज में ले रहा हूं, अपने ही दोस्त से ले रहा हूं कंसल्टेंसी देने के लिए। अब मेरा काम क्या है? मोबाइल बेचना। मेरी शॉप किसकी है? मोबाइल की। मैं मोबाइल बेचता हूं, कंसल्टेंसी देना मेरा काम नहीं है, बट फिर भी मैंने कंसल्टेंसी दी है और उसके बदले कंसल्टेशन लिया, वो भी बिजनेस माना जाएगा। वो बीस हजार रुपया भी बिजनेस का पार्ट है। तो एनी एक्टिविटी या transaction whether not there is volume, जरूर नहीं है कि कोई भी एक्टिविटी कंटिन्यूअसली आप करोगे तो ही बिजनेस मानी जाएगी। अभी देखो गर्मियों की छुट्टियां होती हैं तो समर कैंप लगते हैं कि वहां पे कुछ ट्रेनिंग वगैरह भी दी जाती है समर कैंप में। दस दिन का एक समर कैंप लगाया मैंने, मेरा इंटेंशन तो उस दस दिन में मैं पैसा कमाना ही है ना, वो भी बिजनेस है। भले मैं पूरे साल उस एक्टिविटी को नहीं करता, खाली पूरे साल में दस दिन करता हूं मैं वो एक्टिविटी, बट उस एक्टिविटी से मैं पैसा कमा रहा हूं, वो भी बिजनेस है, वो भी बिजनेस है। तो रेगुलर फ्रिक्वेंसी में होनी चाहिए, कंटिन्यूटी में होनी चाहिए, ये जरूरी नहीं होता बिजनेस के लिए। नेक्स्ट, एनी एक्टिविटी और transaction undertaken by central government, state government, local authority for public interest. मतलब गवर्नमेंट को भी नहीं छोड़ा, गवर्नमेंट भी कोई एक्टिविटी कर रही है वो भी बिजनेस है। बेस्ट एग्जांपल देता हूं मैं आप लोगों को, स्पीड पोस्ट करवाने गए हो आप, स्पीड पोस्ट करवाते हो तो स्पीड पोस्ट पे जीएसटी लगता है। क्यों? स्पीड पोस्ट तो गवर्नमेंट करती है ना, वो तो गवर्नमेंट का पार्ट है। तो गवर्नमेंट आपको सर्विस दे रही है, वो भी बिजनेस है, वो भी बिजनेस है। ट्रेन में ट्रेवल करते हो, एसी का टिकट बनाना कभी जीएसटी लगेगा एसी के टिकट पे। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट एक बिजनेस कर रही है। तो गवर्नमेंट आपको एसी का टिकट दे रही है। जैसे मुंबई से दिल्ली जाना है, मैंने पैसेंजर ट्रेन में एसी का एक टिकट खरीदा चार हजार रुपए का। वंदे भारत एक्सप्रेस ले लो, वंदे भारत एक्सप्रेस का मैंने टिकट खरीदा चार हजार रुपए का, मैंने जीएसटी पे किया। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट सप्लायर है, वो मुझे सर्विस दे रही है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर की, मैं बदले में कंसिडरेशन दे रहा हूं, और उनका ये बिजनेस है। गवर्नमेंट की एक्टिविटी को भी बिजनेस माना गया है यहाँ पर, इसके लिए वो मुझसे जीएसटी चार्ज करती है। सर हम भी ट्रेन से ट्रेवल करते हैं, हमने भी सेकंड स्लीपर का टिकट लिया था, हमारे केस में तो जीएसटी नहीं लगा। मैंने आपको क्या बोला, कुछ ऐसी सप्लाई है जिसपे गवर्नमेंट ने टैक्स माफ कर रखा है। चैप्टर नंबर फोर में बताऊंगा, एग्जाम्पशन चैप्टर में, वो सब में। वहां पे सेकंड स्लीपर हो गया, मेट्रो मोनोरेल हो गया, उस पर जीएसटी नहीं लगता है उनके टिकट पर, वहां पे एग्जेम्प्ट कर रखा है, इसके लिए नहीं लगता है। बट सप्लाई के डेफिनेशन में आएगा और बिजनेस के डेफिनेशन में आएगा वो। तो गवर्नमेंट जो एक्टिविटी कर रही है, बराबर है, पोस्ट ऑफिस वगैरह की या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर की, वो सब भी बिजनेस है। नेक्स्ट आते हैं आपके एनी एक्टिविटी और ट्रांजेक्शन सप्लाई और acquisition of goods including capital goods. कोई भी गुड्स खरीदना बेचना कॉमन सेंस की बात है। अब सीधी सी बात है, मान लो मैं मोबाइल फोन की शॉप है मेरी, तो मोबाइल खरीदना वो भी एक बिजनेस है। मैंने सौ मोबाइल खरीदे, एक बिजनेस एक्टिविटी है, वो भी वो भी बिजनेस है। Any activity for transaction related to admission, to admission word है ना, to admission, admission to admission का मतलब होता है बेटा एंट्री टिकट। इसकी बात हो रही है entry ticket for consideration of any premises. Movie देखने जाते हो आप, मूवी देखने जाते हो आप, जब मूवी देखने जाते हो तो एंट्री टिकट खरीदते हो, एक टिकट खरीदते हो आप मूवी का। तो आप मूवी देखने जा रहे हो उसका आपने एक टिकट खरीदा, आप मूवी देखने जा रहे हो उसका आपने एक टिकट खरीदा, एंट्री टिकट बोलते हो उसको, क्या बोलते हैं, एंट्री टिकट, बराबर।
वो भी बिजनेस है। मैं सर्कस दिखाता हूं, आप सर्कस देखने आते हो, टिकट खरीदते हो, वो भी बिजनेस है। प्लेनेटोरियम का टिकट खरीदते हो, बिजनेस है। जू जाते हो, टिकट खरीदते हो, तो जू जो है वो भी एक बिजनेस है। मैंने एक इमेजिका बना रखा है, एक वाटर किंगडम बना रखा है, आप वहां पे आते हो एंजॉय करने के लिए, आप टिकट खरीदते हो उसका, वो भी बिजनेस है, मेरा मेरा बिजनेस है। तो कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिसकी एंट्रेंस के लिए आपको एंट्री टिकट लगता है, वो भी बिजनेस एक्टिविटी है। क्रिकेट मैच देखने जाते हो आईपीएल का, बिजनेस है, आईपीएल बिजनेस है अपने आप में, एक टिकट लगता है वहां पर। Now next, any activity or transaction provided by club association to its member. मान लेते हैं हम चार लोग हैं, इधर आ जाओ, केस को समझना है यहाँ पर, mister A, mister B, mister C और ये मैं एम जी। हम चारों ने मिलकर के एक ट्रस्ट शुरू किया, हम चारों ने मिलकर के एक ट्रस्ट शुरू किया। ट्रस्ट का ट्रस्टी मैन मैं हूं, बराबर, या क्लब शुरू किया, ट्रस्ट या क्लब ले लो, आप सब लोग उसके मेंबर हो, मैं भी मेंबर हूं, बट मैं रिप्रेजेंटेटिव हूं क्लब का, मैं पूरा क्लब का सारा काम वाम काज मैं देखता हूं। अब ये स्पोर्ट्स क्लब है, स्पोर्ट्स क्लब है। अब आप लोग आते हैं वहां पर एंजॉय करने के लिए, टेनिस खेलने के लिए आते हैं, स्विमिंग पूल के लिए आते हैं, बराबर, एंजॉय करने के लिए। आप मेंबर हो, हर महीने मैं आपसे, मतलब मैं मतलब क्लब, मैं क्लब को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, हर महीने क्लब आपसे पाँच सौ रुपया लेता है। तो ये माना जाएगा क्लब एक अलग आदमी होता है, सेपरेट एंटिटी, और ये सारे मेंबर सेपरेट एंटिटी है। अगर कोई भी क्लब, एओपी, बीओआई, ये सब अपने ही मेंबर को अगर सर्विस दे रहे हैं और उसके बदले कंसिडरेशन लेते हैं, वो भी बिजनेस माना जाएगा, वो भी बिजनेस माना जाएगा। ओके ना, अब ये नहीं बोल सकते हैं कि भाई क्लब ये नहीं बोलेगा नहीं नहीं हमारा ये बिजनेस एक्टिविटी नहीं है, हम तो हमारे ही मेंबर को सर्विस दे रहे हैं, हम बाहर वाले को नहीं देते हैं, हम हमारे ही मेंबर को देते हैं, तब भी इसको बिजनेस माना जाएगा, बिजनेस की डेफिनेशन में कवर होगा। Any activity or transaction provided by race club by way of totalisator or license to book maker in such club. ये जो होता है ना आपके best example Mahalakshmi race course का, महालक्ष्मी रेस कोर्स में एक बड़ी सी स्क्रीन होती है जिसको टोटलिस्टर बोला जाता है, बराबर है। तो वहां पर जो भी एक्टिविटी होती है वो सब भी बिजनेस मानी जाती है। सट्टा वहीं पर लगता है, जुआ वहीं पर लगता है, उस स्क्रीन में अमाउंट चलता रहता है कि क्या भाव चल रहे हैं अभी, बराबर है ना। लास्ट इन्होंने बोला बिजनेस में और क्या कवर किया है, एनी एक्टिविटी और transaction service is supplied by a person is the holder of an office which has been accepted by him in the course or furtherance of his trade, profession or vocation. Best example देता हूं, एक दिन मुकेश अंबानी जी का फोन आया था मेरे पास, मैंने फोन काट दिया, एटीट्यूड, वापस कॉल आया, वापस काट दिया। नीता अंबानी नीता अंबानी जी का कॉल आया, फटाक से उठा लिया मैंने, बोला गौड़ साहब, मैंने कहा हाँ। मैंने कहा नीता जी आपने क्यों कॉल किया, मिस कॉल मार देती मैं कर देता। बोले गौड़ साहब हमारे तो जियो फ्री है ना, टेंशन नहीं है। मैंने कहा जी क्यों कॉल किया? बोले जी हमारी जो रिलायंस कंपनी है ना, हम चाहते हैं कि आप उसके डायरेक्टर बनो, सीएफओ बनो, सीईओ बनो। मैंने कहा ओके जी। अब मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ और वो मेरा एक बिजनेस का काम है, सीएफओ सीईओ बनना या डायरेक्टर बनना। मैंने कहा जी बिल्कुल मैं डायरेक्टर बनने को तैयार हूँ, ये भी एक बिजनेस एक्टिविटी है। अगर मैं कोई पोस्ट होल्ड करता हूँ किसी ऑर्गेनाइजेशन में तो भी बिजनेस माना गया है। मैं ये नहीं बोल सकता कि मैं रिलायंस में सीएफओ हूँ, हर महीने मुझे दस लाख रुपया मिलता है, उस पर जीएसटी नहीं लगना चाहिए। क्यों? क्योंकि मैं तो सीएफओ हूँ, वहां पर बिजनेस थोड़ी कर रहा हूं मैं, वो वो भी बिजनेस है। अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन का कोई पोस्ट होल्ड करते हो उसको भी बिजनेस माना गया है यहाँ पर। CA in practice provide CFO और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर सर्विस, ये वुड बी कवर्ड here. Okay, तो बेटा ये बिजनेस की डेफिनेशन थी जो हमने यहाँ पे कंप्लीट की। आज का जो हमारा सेशन है वो हम यहाँ पे कंप्लीट करते हैं, बराबर है। अब नेक्स्ट सेशन में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं वो देखो। नेक्स्ट सेशन में सबसे पहले हम शेड्यूल फर्स्ट पढ़ेंगे, फिर शेड्यूल थर्ड पे जाएंगे। हम शेड्यूल फर्स्ट में हम क्या पढ़ने वाले, डीआरपी, कि विदाउट कंसिडरेशन भी किस किस एक्टिविटी को सप्लाई माना गया, उसका डिटेल ऑपरेशन करेंगे। सर उसका क्या डिटेल ऑपरेशन करना, वो तो सिंपल है ना, आपने बता दिया डी बोले तो डिस्पोजल ऑफ बिजनेस असेट्स और permanent transfer of business assets if ITC has been availed, खत्म। दूसरा आपने बोला डिस्टिंक्ट पर्सन और रिलेटेड पार्टी के बीच का ट्रांजैक्शन, खत्म। तीसरा आपने बोला प्रिंसिपल और एजेंट के बीच का ट्रांजैक्शन, खत्म। तो बेटा वो खत्म है तो ये कौन बताएगा रिलेटेड पार्टी में क्या कवर होता है, डिस्टिंक्ट पर्सन किसको बोला गया है, बराबर है। अगर कोई इंपोर्ट सर्विस है और शेड्यूल फर्स्ट है, दोनों का कोई कॉम्बिनेशन में क्वेश्चन आ गया तो क्या करोगे? प्रिंसिपल एजेंट में एजेंट कौन सा होता है, यहाँ पर प्रिंसिपल किसको बोला गया है, इन सब का डिटेल एनालिसिस तो करना पड़ेगा ना, वो हम करेंगे हमारे नेक्स्ट सेशन में। तो मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।